तो लास्ट क्लास हम लोगों ने टू ए कोड पे थोड़ा सा डिस्कशन किया था कि बिड और आस्क को सिलेक्शन कैसे किया जाए। उससे पहले हम लोगों ने थोड़ा सा राउंडिंग ऑफ पिप की बात कर रहे थे। पिप क्या होता है? Smallest value of exchange rate. अगर फोर डिजिट में एक्सचेंज रेट है तो वन पिप का मतलब point zero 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 one, और टू डिजिट में अगर एक्सचेंज रेट है तो वन पिप का मतलब पॉइंट जीरो वन। मार्केट में जब भी एक्सचेंज रेट कोट किया जाता है वो कौन सी वाले होते हैं? अच्छा हाँ, एक चीज़ हम बात कर रहे थे कि रिस्क कैसे जनरेट होता है बिजनेस में, इस चीज़ों को हमने एनालाइज किया था। तो देखिए फॉरेन करेंसी का रिस्क जो जनरेट होता है वो एक ही कंडीशन में, जब आपका इनवॉइस करेंसी कौन सी करेंसी हो, फॉरेन करेंसी। तो हमेशा क्या याद रखना है कि जो हमारा इनवॉइस करेंसी होता है वो हमेशा फॉरेन करेंसी होगा। फिर कुछ लोगों के दिमाग में ये सवाल आता है कि फॉरेन करेंसी नहीं भी हो सकता है, वो हमारा होम करेंसी भी तो हो सकता है। हाँ, हो सकता है होम करेंसी, लेकिन होम करेंसी में जब इनवॉइस होते हैं तो रिस्क अराइज नहीं होता है, कोई आपको हेजिंग की टेक्निक की जरूरत नहीं है। यानी कि आप रिस्क को मिनिमाइज कर रहे हो, जब रिस्क है ही नहीं तो मिनिमाइज किस बात का, है ना। यानी कि इसका मतलब ये हो गया कि इनवॉइस जब फॉरेन करेंसी में होते हैं तभी रिस्क होता है। इसका मतलब क्या हो गया कि अगर इनवॉइस अगर रुपी है तो अदर देन इंडियन पार्टी जो होगा ना, इस वाले ट्रांजेक्शन को हेज करेगा, यानी कि अदर देन इंडियन। अब मुझे बताइए, अगर डॉलर में इनवॉइस हो तो कौन हेज करेगा? यूएस वाले हेज नहीं करेगा कभी भी नहीं। तो ये अदर देन कौन होगा बताइए? अदर देन यूएसए का पार्टी। अगर मान लीजिए इनवॉइस यूरो करेंसी में तो कौन हेज करेगा? यूरो जो होगा एक के लिए होम करेंसी होगा, लेकिन होम करेंसी वाले कभी भी हेज नहीं करेगा। इसका मतलब क्या हो गया कि अदर देन कौन बताइए, यूरोप के जो पार्टी होगी वो क्या करेगा, इसको हेज करेंगे। तो ये चीजों को ध्यान रखना है। ओके, उसके बाद हमने क्या चेक करा कि जब कोई करेंसी महंगा होता है या सस्ता होता है तो एक पार्टी के लिए वो बेनिफिशियल होता है तो अगले पार्टी के लिए वो नुकसानदायक होता है। तो हमें ये चेक करना है कि नुकसान कब होने वाला है, तभी जाके हम अपने रिस्क को क्या करते हैं, हेज करते हैं। ओके, और एक चीज और ध्यान दिया कि हमने कभी भी फॉरेन करेंसी को होल्ड नहीं कर सकते। जब भी फॉरेन करेंसी होगा तो हम यह अजम्पशन लेते हैं कि एक तो हमारे पास बैंक अकाउंट नहीं होगा, क्योंकि बैंक अकाउंट में होंगे तो हम डायरेक्टली पे कर सकते, फिर वहां पे भी हेज खत, रिस्क खत्म हो जाते। हमें हर पॉइंट में रिस्क जनरेट करवाना है। वैसे तो आप टू थाउजेंड डॉलर की इक्विवेलेंट होल्ड कर सकते हो, लेकिन इवन अगर करेंसी अगर एक्सचेंज रेट में सॉरी क्वेश्चन के अंदर हंड्रेड डॉलर का भी अमाउंट हो तब भी हम उसको हेज करेंगे, और यह अजम्पशन लेके चलेंगे कि बैंक अकाउंट हमारे पास नहीं है। ओके, चलिए तो एक काम करते हैं, टू वे कोट पे हम लोग थे तो टू वे कोट पे फिर दोबारा आते हैं कि मान लीजिए dollar one equal to N अगर कुछ लिख के दिया जा रहा है, आप लोग बता सकते हैं कितने के आसपास का रेट आएगा यहाँ पे? हाँ जी, एक चल रहा है एटी के आसपास, एक चल रहा है पॉइंट सिक्स के आसपास, तो ये आपका वीकर करेंसी है, ये आपका ग्रेटर देन वन आएंगे। मान लीजिए ये आपका कितना रेट चल रहा है, सपोज कीजिए वन थर्टी फाइव का रेट चल रहा है और ये है वन थर्टी एट का। एक बिड है, एक आस्क है, हमेशा याद रखना ये बिड है, ये आस्क है, कभी भी इसको हम आस्क नहीं बोलेंगे। कुछ लोग ये कहते हैं कि कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से हम आस्क बोलेंगे, वो गलत तरीका हो जाएगा, ऐसे नहीं बोलना है। ये बिड रेट ही होगा, रहेगा हमेशा, ये हमेशा आस्क रेट ही रहेगा, क्योंकि जो भी रेट कोट किया है एक पार्टी यानी कि वो जो बैंक है या फॉरेक्स डीलर है उन्होंने कोट किया है, तो अगर इस तरीके से है तो ये कभी भी आस्क रेट नहीं बन जाता है। हम क्या बोलने वाले हैं ये देखिए, ये हमेशा बिड रेट रहने वाला है, ये हमेशा आस्क रेट रहने वाला है। और एक और भी चीज याद रखना, आस्क रेट हमेशा बड़ा होता है किससे, बिड रेट से। कभी कभी अगर गलती से गलती से कभी ऐसे एक्सचेंज रेट मिल जाए 138 डिवाइडेड बाय 135, तो आपको लॉजिकली सोचना ये नहीं कि पहले बिड रेट लिखा जाता है तो बिड रेट ही होगा। उस केस में जिसने रेट कोट किया उसको नुकसान हो जाएगा। तो हमेशा आपको क्या ध्यान रखना है बताइए कि ये जो बड़ा रेट होता है वो हमारा आस्क रेट होता है, यानी कि बेचने का रेट होता है। ओके, और किसके लिए होता है वो, जिसने रेट कोट किया यानी कि बैंक के लिए। अब आप मुझे बताइए, आप अगर बाई करोगे तो इस रेट पे आप सॉरी ये सॉरी आप अपने कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहे हो तो कस्टमर इस पे बाई नहीं करता है। जब बैंक खरीद रहा होता है तो कस्टमर वहां पे बेच रहे होते। समझ में आ गया बात? तो ये बिड रेट पे कौन बाई करता है, कौन सेल करता है बताइए। बिड रेट पे बैंक जो होता है वो बाई करता है, सस्ता खरीदता है, ये सस्ता है 135, और कस्टमर क्या करता है बताइए, सेल करते हैं, यही है ना। आस्क रेट पे क्या करता है बैंक बताइए, आस्क रेट पे बैंक बेचता है, बैंक आपको क्या करेगा बताइए, सेल करेगा, और कस्टमर क्या करेगा, बाई करेगा। ओके, कस्टमर क्या करते हैं यहाँ पे, बाई करते। क्या मैं ये बोलूं, आप अगर महंगा खरीद रहे हो मतलब ज्यादा पे कर रहे हो, तो ऐसे सोचो आप, ये दो अमाउंट है, एक ज्यादा है एक कम है। बैंक हमेशा ज्यादा लेता है, कम देता है, क्योंकि उसको कमाना है, वो बिजनेसमैन है। कस्टमर के लिए क्या होगा, हमेशा ये नुकसानदायक होगा। तो क्या करेंगे हम लोग बताइए, ज्यादा अमाउंट हम लोग पे करेंगे, ज्यादा है नहीं ये, ये हमेशा आपको पे करना पड़ेगा, और हमेशा ये क्या करोगे बताइए, रिसीव करोगे। तो कस्टमर कम रिसीव करता है, ज्यादा पेमेंट करता है, जाके उससे क्या होगा, नुकसान होगा, क्योंकि ये बिजनेसमैन के लिए फायदेमंद है, हमारे लिए नुकसानदायक है। ओके, तो ज्यादा हम लोग क्या करेंगे बताइए, पेमेंट और कम रिसीट। तो देखो ना, कम रिसीट कैसे, आप क्या कर रहे हो, बेच रहे हो तो रिसीव करोगे ना कम। अच्छा, ये यहाँ पे क्या बेचा जा रहा है, ये ये करेंसी, क्योंकि कमोडिटी ये है हमारे लिए, ये खरीदने बेचने का ये प्राइस है। ओके, क्योंकि खरीदते हैं तो हम पेमेंट करते हैं, देख रहे हो आप, ये आप कह रहे हो कि खरीदूंगा मैं इस रेट पे, खरीदूंगा तो आप पेमेंट करोगे, आप क्या खरीदोगे, डॉलर, ये भूलना मत, क्योंकि जब भी हम कभी कहते हैं बाई करते हैं डॉलर, जो बेस करेंसी होते हैं उसके खरीदने बेचने का रेट होता है। तो बेस करेंसी खरीदते जब है, एप्पल खरीदने जाते हो तो जेब से निकलता रुपये, याद रखना आप। तो खरीदते टाइम आपका पेमेंट होता है, लेकिन पेमेंट होता है करेंसी, खरीदते हैं कमोडिटी।
ठीक है यहाँ तक। चलिए तो एक काम करते हैं, एग्जाम्पल से अब हम लोग समझते हैं। ट्राई किया होगा एग्जाम्पल आप लोगों ने, कर लिया, क्या समझ आ रहे थे, क्या बात है। तो एक काम करते हैं, अब हम जो आपने एग्जाम्पल कर लिया तो अच्छी बात है, क्योंकि ये जो एग्जाम्पल दिया हुआ था मैंने बताया था कि तीन चार एग्जाम्पल आपके क्लास नोट्स में है, आप उस तीन चार एग्जाम्पल को क्या कर सकते थे, प्रैक्टिस कर सकते थे। अगर कर लिया तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं भी किया तो वहाँ देख लीजिएगा, कोई मिस्टेक होगा तो आप बता दीजिएगा, क्योंकि वैसे तो 95% एक्यूरेसी होना चाहिए, लेकिन फिर भी फर्स्ट टाइम ये नोट्स बने थे तो उसमें थोड़ा बहुत मिस्टेक, प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकता है अभी भी। तो जो भी जहाँ पे भी नजर आए तो आप लोग इमेज, इमेज क्लिक करेंगे और ग्रुप पे डाल देंगे, मैं आपको उसको चेक कर लूंगा, अगर ऐसा होगा तो उसको मैं करेक्शन भी कर दूंगा, लेकिन आप लोग अपने हाथ से ही करेक्शन कर लेना। मैं दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ, चलिए आइएगा तो देखते हैं, फिर से थोड़ा सा प्रैक्टिस करते हैं, एटलीस्ट दो तीन एग्जाम्पल के लिए प्रैक्टिस करेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें मिस्टेक अगर एग्जाम में किया, कुछ लोगों को इसमें मिस्टेक की वन परसेंट चांस भी नहीं होना चाहिए। अगर ये बिड आस्क के सिलेक्शन में आप कहते हो सर नाइन्टी नाइन परसेंट में करेक्ट हो जाता हूँ, नाइन्टी नाइन एक्यूरेसी से काम नहीं चलने वाला है। कितने एक्यूरेसी चाहिए यहाँ पे? हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी, यानी कि एक भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये नाइन्टी नाइन परसेंट एक्यूरेसी जो होते हैं ना वो एक परसेंट की वजह से छह महीने का बोनस मिल सकता है। मान लीजिए हर बार आपने सही किया, एग्जाम में एक परसेंट टाइम पे गलत कर दिया तो हो गया, चेन में सारे कैलकुलेशन लास्ट तक जाएगा गलत, और क्या हो जाएगा बताइए, जीरो सीधा। क्योंकि एक अगर रेट सिलेक्शन में मिस्टेक हुई ना, तब जितना भी प्रोसेस सही करते जाओ हर स्टेप का अमाउंट क्या होता जाएगा, खराब, मतलब रॉन्ग होते जाएंगे, लास्ट तक आपको मार्क्स मिलने वाला है जीरो। चलिए तो हम देखते हैं फटाफट एक एग्जाम्पल अलग से ऐसे ही लेते हैं। मान लीजिए इसमें मिस्टर यूरोप के बीच में ट्रांजेक्शन होते हैं। मिस्टर यूरोप सपोज कीजिए एक्सपोर्ट किया है, exported a product costing, mister Europe ने एक्सपोर्ट किया है एक प्रोडक्ट कॉस्टिंग यूरो टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड यूरो के सामान को क्या किया उसने, एक्सपोर्ट किया है। पहले ही ज़्यादा वो नहीं दे देना है, ठीक है, इसको मैं अभी कंटिन्यू करूंगा, वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड, कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा बढ़ा दिया था उसमें। इधर आते दूसरे वाले लेते, उसको पहले वाले में बाद में कर दूंगा, ठीक है। एक मान लीजिए मिस्टर यूएसए इंपोर्ट करता है a product from China. Mister USA ने एक इंपोर्ट प्रोडक्ट, सॉरी एक प्रोडक्ट इंपोर्ट किया है, कहाँ से बताइए, फ्रॉम चाइना।
वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट कुछ भी ले लेते हैं। सपोज कीजिए अभी तो हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं C N Y Chinese yuan 20,000, ठीक है। मिस्टर यूएसए ने इंपोर्ट किया product from China, value of product is C N Y 20,000। Amount जो है अब इंपोर्ट किया है तो क्या होगा, पेएबल या रिसीवेबल? पेएबल होगा। Amount is payable at 3 months time. Rate जो है, आप पेमेंट जब करोगे तब क्या आपका रेट चाहिए होगा, तो rate at 3 month time is ले लीजिए कोई। अब यहाँ पे जो हमें रेट लेना है तो दो बैंक कहीं किसका भी कुछ भी हो सकता है, तो फिलहाल तो हम आपको अभी फर्स्ट एग्जाम्पल है तो मैं सीधा सीधा ही देता हूँ, ज़्यादा कुछ इधर उधर नहीं करते हैं, बहुत आराम से फिर उसी में बदल देंगे, एक और रेट डाल देंगे। तो पहले तो मैं ले रहा हूँ केस ए कि हमारा जो रेट चल रहा है one dollar is equal to C N Y. आप लोग एक बार फ्रेम करके एक मोटा मोटा आइडिया देंगे किसके आसपास मुझे लिख के देना चाहिए, क्योंकि इससे आपका जब प्रैक्टिस होगा ना तो कभी भी इक्विवेलेंट अमाउंट निकालने में मिस्टेक नहीं करोगे आप लोग, है ना। तो बताइए कितने के आसपास रखना चाहिए मुझे? मुझे रेट तो मुझे ही बनाना पड़ेगा ना। तो ऐसा देखो, रेट को इमेजिनरी नहीं लेना है, हम ऐसा रेट ले जो कि मार्केट में चल रहा होगा उसी के आसपास लेंगे। बताओ कितने के आसपास ले? 28। थोड़ा ध्यान से सोच लो, आपको रेट बनाना मैं बता चुका हूं आप लोगों को। हाँ जी, कितने के आसपास, कितने के आसपास? <laughs> फिर बताओ, रिवीजन नहीं चल रहा है, एक छोटी सी चीजों में अगर इतना टाइम लगाएंगे तो, तो फिर हो गया। हाँ जी, लाइव वाले सभी बताइए, अप्रोक्सीमेट चाहिए मुझे। हाँ जी, कितना? 8 और 10, कोई नहीं, ठीक है, 8 के अराउंड तो ठीक तो चल रहे, तो फिर इतना क्यों कंफ्यूज हो रहे? 8 के अराउंड परफेक्ट सही है। लाइव वाले सब थोड़ा सा कम्युनिकेट करेंगे, ग्रुप में ही लिखेंगे, क्योंकि मैंने लाइव चैट जो यहाँ पे बंद कर रखा है, क्योंकि उसके लिए मुझे एक स्क्रीन और ओपन करके रखना होता है। ग्रुप पे ही कर लिया करो चैट। हाँ जी, बिल्कुल सही। कैसे बताइए, एक जो रेट है ये चल रहा है कितने के अराउंड? 80 के अराउंड। चाइनीज युआन कितने के अराउंड है? 10 के अराउंड। तो मुझे बताइए 80 डिवाइडेड बाई 10 होगा या 10 डिवाइडेड बाई 80 होगा? तो 10 डिवाइडेड बाई 80 अगर किया तो ये हो जाएगा 0.80। तो 0.80 होने का मतलब क्या है बताइए? चाइनीज युआन आपका स्ट्रांग हो गया और डॉलर क्या है? वीकर। ऐसा तो है नहीं, डॉलर क्या है बताइए? स्ट्रॉन्गर है। तो डॉलर अगर स्ट्रॉन्गर है और डॉलर के साथ 1 रखा है तो चाइनीज युआन के साथ तो ग्रेटर देन 1 ही होना चाहिए। तो ग्रेटर देन 1 तो तब होगा जब 80 डिवाइड बाई क्या करेंगे बताइए? 10। तो 8 के आसपास का रेट होना चाहिए, 8 9 10 जो भी रखना है रख लो, उसमें क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि हमें मोटा मोटा आइडिया चाहिए। आप जाके अभी चेक भी करोगे तो कितने के आसपास मिलेगा, ऐसा थोड़ा नहीं कि हमने जो यहाँ पे किया है कुछ भी यहाँ पे दिख जाएंगे। ये देखिए, आप जाओ क्या लिखो बताइए, यूएसडी किसके रेट देख रहे थे? सीएनवाई, चाइनीज युआन। ये देखो क्या आ रहा है, ऊपर में ही दे रहा था, देखो सेवन के अराउंड चाइनीज युआन चल रहा है, हमने एट बोला तो कौन सी बड़ी बात, ठीक है, क्योंकि वो रेट तो फ्लक्चुएट होते रहते, हमें मोटा मोटा चाहिए और कुछ ज्यादा नहीं चाहिए इसमें, ठीक है। तो मुझे बताइए, हमने यहाँ पे लिख लिया एट और मुझे तो टू वे कोड देना है, ठीक है, one eight point zero zero, और चलो मैं एक रेट बदल देता हूँ, ज्यादा स्प्रेड रख दिया, घर से क्या जाता है अभी, है ना। हाँ जी, मुझे बताइए इक्विवेलेंट अमाउंट कितना होने वाला है यहाँ पे। आपको क्या करना है, रेट रेट इतना, कैलकुलेट इक्विवेलेंट अमाउंट, थोड़ा जल्दी करेंगे, कैलकुलेट इक्विवेलेंट अमाउंट। जहाँ पे कॉन्सेप्ट की बात आती है, लॉजिक की बात आती है, कभी कोई कंजूसी नहीं, आराम से तसल्ली से कीजिए। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो क्वेश्चन आराम से बनते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने से ज़्यादा नहीं बनते, कॉन्सेप्ट क्लियर करने से क्वेश्चन बनते हैं। ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करने से दस क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो, अगर इलेवेंथ क्वेश्चन अलग रह गया ना नया, तो नहीं सॉल्व कर पाओगे। और अगर आपका लॉजिकली स्ट्रांग हो तो पांच ही क्वेश्चन क्यों ना सॉल्व करो, आप छठे नए क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर सकते हो। आप लोग के पास वन मिनट का टाइम है, फटाफट बताएंगे कितना अमाउंट आएगा। बिल्कुल सही बोले थे लाइव वाले सब, एट का रेट था। अब आप इक्विवेलेंट अमाउंट भी बता दो फटाफट सब लोग। चलो, कुछ लाइव वाले का अमाउंट आ रहा है two thousand, sorry two thousand five hundred amount आ रहे हैं। ओके, क्या मैं ये अज्यूम करके चलूँ कि ये अगर सी एन वाई है तो ये डॉलर ही होगा? हाँ जी, डॉलर होगा। चलो एक आंसर और भी बताइए कुछ लोग लाइव वाले में, और उधर से भी आ रहे, लाइव से भी कुछ एक आ रहा है two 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 point two two, आपका भी यही आ रहा है? हाँ जी, और सब लोग बताइए फटाफट। Twenty five hundred, twenty five hundred, twenty five hundred, twenty five hundred, यानी कि ज़्यादा लोग, अच्छा इधर ज़्यादा लोग ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में आ रहे, लाइव में ज़्यादा लोग इस वाले में जा रहे हैं। तो ऐसे क्या हो रहा है, मैं <coughs> क्लासरूम वाले को अलग पढ़ा रहा हूँ और लाइव वाले को अलग पढ़ा रहा हूँ। कम से कम मिक्स होना चाहिए ना, दोनों तरफ मिक्स होते। फिर वहां पे एक ने बोला पच्चीस सौ, बाकी सब बोले जा रहे ये, ठीक है, यहाँ पे एक ने बोला ये और बाकी सब बोले जा रहे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो ऐसे मिक्सचर तो नहीं होना चाहिए। ये तो बहुत आसान वाले दिया है मैंने, आप लोगों ने तब की घर पे प्रैक्टिस भी कर लिया। चलो कोई बात नहीं, आते ही देखते हैं। तीन चार एग्जाम्पल के बाद हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी हो जाना चाहिए। अभी मैंने एक भी एग्जाम्पल लिया नहीं लिया था, अब यहाँ मिस्टेक करे तो चलेगा, कोई बात नहीं। आइए देखते हैं। चलो अब उधर भी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आने लग गए, देखते हैं क्या सिचुएशन बनता है। आइए सबसे पहली बात, इनवॉइस करेंसी कौन सी? Chinese yuan. रिस्क किसके पास?
यूएस के पास। नो, अगर इनवॉइस चाइनीज युआन है तो उसको क्यों कन्वर्ट कराना है? मिस्टर चाइना को क्यों कन्वर्ट कराना है बताइए? कन्वर्ट कराने की मतलब ही नहीं है, तो उनको रिस्क होने की मतलब ही नहीं है। यानी कि कन्वर्जन हमेशा कौन कराएगा? Other party. और आपको बोला भी था, याद करिए, लॉस गेन हमेशा किस करेंसी में आता है? होम करेंसी में। यानी कि जो कन्वर्ट होके जो अमाउंट आते हैं हमेशा होम करेंसी, ये भूलना मत कभी। इसका मतलब अगर ये अमाउंट कन्वर्ट होंगे तो किसमें कन्वर्ट होके जाएगा? डॉलर में। डॉलर किसके लिए होम करेंसी है बताइए? मिस्टर यूएसए के लिए। और पहले भी बोला था invoice currency is always foreign currency, foreign currency is for US person. It means mister USA has to take corrective action to minimise the risk. Clear यहाँ तक? तो अब मुझे बताइए ये जो ट्वेंटी थाउजेंड इसको डॉलर में कन्वर्ट करना है। चलो एक तो सबसे बड़ी अच्छी बात क्या है कि सब लोगों ने अमाउंट जो है क्वांटिटी कम किया है, तो ट्वेंटी थाउजेंड से तो कम अमाउंट आएगा कम से कम, इतना तो क्या है यहाँ पे क्लियर है, इसमें किसी ने मिस्टेक नहीं किया, सबने टू थाउजेंड के अराउंड की वैल्यू दिया है, मतलब ये तो कैलकुलेशन जो किया आप लोगों ने वो सही किया है। अब यहाँ पे क्या है कि एक ने आठ के रेट यूज किया होगा, वो एक ने नाइन के रेट यूज किया होगा, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है यहाँ पे मिस्टेक हो रहा है। आइए चलिए सोचते हैं मिस्टर इंडिया को यहाँ पे क्या करना है बताइए। सॉरी मिस्टर इंडिया ने मिस्टर यूएसए को क्या करना है बताइए। चाइनीज युआन क्योंकि इंपोर्टर है तो इंपोर्टर को उसको क्या करना होगा, देखो स्टार्टिंग में आप लोग क्या करो, एक छोटा सा डायग्राम बनाइए, एरो लगाइए कि ये जो मिस्टर यूएसए है ना इसको रिसीव होने वाला नहीं पेमेंट होने वाला है। ऐसे जरूर आप स्टार्टिंग में क्या करिए एरो लगाइए कुछ दिन तक, जब आपको आदत हो जाएंगे, जब मिस्टेक करना बंद कर लोगे तो आप चाहो तो इस डायग्राम को क्या कर सकते हो, स्किप कर सकते हो। मिस्टर यूएसए को पेमेंट करना है, क्या बताइए, सीएनवाई, अमाउंट पुट करने की जरूरत नहीं है, सीएनवाई पेमेंट करना इतना क्लियर है क्योंकि इंपोर्ट किया है उसने, क्लियर है यहाँ तक। तो आप मुझे बताइए वो बैंक में जाएगा, बैंक में जाके क्या करेंगे जल्दी बताएंगे, इससे सीएनवाई लेंगे क्योंकि पेमेंट करना है ना, और इनको क्या देंगे बताइए, डॉलर देंगे। अब बस एक सिंपल सी काम करना है, बड़ा और छोटा है, पेमेंट रिसीट से सोचो, अगर बाई सेल से दिक्कत होती है पेमेंट रिसीट से सोचो, कोई इशू नहीं है। एक एट अमाउंट है, एक नाइन अमाउंट है, आप मुझे बताइए यहाँ पे एट जाएगा या नाइन जाएगा, ये आपको पुट करना है। समझ में आ गया बात? आप मुझे बताइए आप सी एन वाई क्या कर रहे हो, रिसीव कर रहे हो पेमेंट कर रहे हो? रिसीव कर रहे हो। आप मुझे बताइए एट रिसीव करोगे नाइन रिसीव करोगे? क्यों? कस्टमर कब से ज्यादा रिसीव करने लग गया है? कस्टमर को हमेशा नुकसान होता है, कस्टमर को हमेशा नुकसान होता है। समझ में आ गया बात? तो आप मुझे बताइए एट रिसीव करेगा कस्टमर या नाइन रिसीव करेगा? एट, क्योंकि कस्टमर हमेशा कम रिसीव करता है, ज्यादा पेमेंट करता है। कस्टमर रिसीव कर रहा है, ये कस्टमर है, कस्टमर सी एन वाई क्या कर रहे हैं बताइए, रिसीव कर रहे हैं, रिसीव क्या करेगा इसमें से छोटा अमाउंट करेगा ना, तो एट रुपीज रिसीव करेगा, तो रेट कौन सी अप्लाई होगा बताइए, एट का रेट अप्लाई होगा। वेरी सिंपल, समझ में आ गया बात? एक डॉलर के बदले जो है ना, ये देखो ना एक डॉलर का रेट दिया है ना मैंने यहाँ पे आपको, तो वन डॉलर के रेट, तो वन डॉलर के साथ सी एन वाई एट जाएगा आपका, ठीक है यहाँ तक। तो एट के रेट से कन्वर्जन करना है आपको, ओके। तो आप मुझे बताइए यहाँ पे जो रेट जाएगा आपको, रेट जाएगा dollar one equal to C N Y कितना बताइए, एट का। तो अब आपके पास अमाउंट कितना था बताइए, C N Y eight is equal to dollar one. तो सी एन वाई अगर हमारे पास सी एन वाई अगर वन करूं तो डॉलर कितना जाएगा बताइए, वन डिवाइडेड बाई एट। और अगर हम लोगों ने सी एन वाई यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड रखा तो मुझे बताओ डॉलर कितना जाएगा, one divided by eight multiply by twenty thousand कितना है बताइए, पच्चीस सौ। तो इसका मतलब मैं ये समझूं सामने आके पढ़ते तो ज़्यादा समझ आता है और लाइव में थोड़ा कम समझ आता है, क्योंकि यहाँ पे एक को छोड़ के बाकी सब किधर थे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में, तो यहाँ पे सब सही हो गए। और बाकी लाइव में दो को छोड़ के कितने लोग थे, हाँ दो, दो, दो लोग, दो थे पच्चीस पे, बाकी सब थे किस पे, ट्वेंटी टू हंड्रेड पे। हद है, यानी कि उनको थोड़ा कम समझ आता है। समझो समझो थोड़ा सा क्या करो, एनालिसिस बढ़ाओ। हाँ जी आगे बढ़े हम लोग, चलिए कोई दिक्कत इसमें पूछिए।
मेरे पास यूएस डॉलर है।
आपके पास यूएस डॉलर है, हाँ ठीक है, आपके पास बिल्कुल सही है, ये रहा आपके पास यूएस डॉलर है।
मैं बैंक में गया, मैंने
आप बैंक में गए, ठीक है, सी एन वाई बाई करने गए, वही कहना चाह रहे हो, बिल्कुल सही है।
चाहिए। बैंक ने सेल किया ना।
बैंक ने सेल किया है, हाँ क्या सेल किया है, क्या सेल किया है, सी एन वाई। ये बैंक कहता है कि मैं सी एन वाई नहीं खरीदता बेचता हूँ। देखो कमोडिटी क्या है यहाँ पे, ध्यान से, कमोडिटी क्या है, आप बिल्कुल सही बोल रहे हो कि आप सी एन वाई खरीद रहे हो, खरीदोगे किस पे, खरीदते हो आप किस पे, आप खरीदते हो आस्क पे, क्योंकि महंगे खरीदते हो आप। तो आप बिल्कुल सही बोल रहे थे कि आस्क होना चाहिए, मैं मना नहीं, मना नहीं कर रहा, लेकिन आपने गलती क्या कर ली, कमोडिटी को सिलेक्शन में गलती कर ली। आप क्या खरीदने की बात कर रहे हो, सी एन वाई। दिखाना सी एन वाई खरीदने का रेट है क्या यहाँ पे, देखो सर्कल क्या किया हुआ है, किसको खरीदा बेचा जा रहा है, डॉलर को। यहीं पे दिक्कत हो गई, यहीं पे धोखा खा गए आप लोग। समझ में आ गया बात, यानी कि आपको खरीदना था सी एन वाई, तो सी एन वाई खरीदना था तो मिस्टर यूएसए को खरीदना था। आप मुझे बताइए मिस्टर यूएसए को हमेशा प्राइस किस करेंसी में मिलता है बताइए। मैंने क्या बोला था, यूएस में हमेशा प्राइस डॉलर में मिलता है। तो अगर मैं सीधा सीधा रेट दिए होते तो आपको सबको सही हो जाते। सीधा रेट क्या होता है देखो यूएस वाले के लिए, ये मिस्टर यूएसए अगर है तो मिस्टर यूएसए कौन सी बैंक में गया होगा, यूएस बैंक में। और यूएस बैंक वहां पे जो रेट कोट किए, किए, कोट किए होंगे ना, C N Y one is equal to dollar one divided by something जो भी करेगा, वन डिवाइडेड बाई एट की अगर मैं बात कर लूं तो ये रेट जो जाएगा ना मोटा मोटा point zero one two five something something के अराउंड जाएगा। जो भी है, मुझे एग्जैक्ट रेट नहीं चाहिए मुझे, क्योंकि दो बैंक में रेट अलग मिल सकता है आपको। हाँ, ये अगर रेट कोट किया होता तब देखो क्या होता। फिर यहाँ पे चलो एक काम करते, दो रेट लिख देते, चलो दो रेट लिख ही दिया मैंने, पॉइंट जीरो वन चलो थ्री जीरो कर दिया। अब देखो यहाँ से, अब अगर सी एन वाई अगर कमोडिटी होता फिर आप सही थे, कैसे बताइए। फिर ये सी एन वाई बेच रहे हैं बैंक, तो बैंक बेचता किस पे बताइए, आस्क पे। और आप, आप खरीद रहे थे, आप खरीदते किस पे? आस्क पे, क्योंकि महंगा खरीदते हो तो यहाँ पे आस्क रेट अप्लाई होता, आप सही थे। लेकिन आस्क रेट कब होता? जब रेट किसका होता बताइए? सीएनवाई का। सीएनवाई का तो रेट है ही नहीं, ये चीज ध्यान रखना है। हम कह रहे हैं कि हमें जो खरीदना है वो देना पड़ेगा ना बैंक को। इसका मतलब क्या हुआ है पता है? ये जो मैंने रेट दिया था ना, वो यूएस के बैंक का नहीं दिया था, वो मैंने चाइनीज मार्केट का दे दिया था। तो आप मुझे बताइए, मेरे पास तो फ्री है ना, मैं कहीं भी जा सकता हूँ। क्या मिस्टर यूएस से चाइना के मार्केट में नहीं जा सकते? आप मुझे बताइए, हमारे इंडिया के मार्केट में यूएस वाले नहीं आता है? तो जब हमारे इंडिया के मार्केट में यूएस वाले जब आता है तो यहाँ किसको ट्रेड करता है बताओ? डॉलर को। जब यूएस वाले आते हैं ना डॉलर लेके, हमारे इंडिया में डॉलर वन का रुपी एटी का रेट चल रहा है, तो लेके आता है डॉलर, और तब भी उसको खरीदना चाहिए था रूपी मिस्टर यूएसए वाले को, लेकिन वो खरीदता बेचता क्या है बताइए? डॉलर। क्योंकि इंडिया के मार्केट में आएगा तो डॉलर खरीदा बेचा जाएगा। तो आपको ध्यान किसको रखना होता है हमेशा? रेट किस करेंसी का है। समझ में आ गई बात? होप लाइव वाले सबको भी क्लियर है। एक बार कंफर्म करेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे। चलो कोई नहीं, एक और एग्जांपल देते हैं, आइएगा। चलिए अब अगले वाले एग्जांपल में चलते हैं। हमने क्या लिया देखिए कि mister Europe exported a product costing ten thousand euro. Okay, amount, अब मुझे बताइए एक्सपोर्ट किया है तो रिसीवेबल होगा आपका, हाँ या ना? ठीक है, अमाउंट रिसीवेबल एट सिक्स मंथ। चलो सिक्स मंथ बाद क्या होने वाला है, यहाँ पे रिसीव होने वाला है। Exchange rate at six month time is, exchange rate at six month time is euro one equal to, euro one equal to C H F. मुझे बताएंगे कोई ज्यादा लिखना चाहिए, मुझे कम लिखना चाहिए, मतलब ए वन से ज्यादा लिखना चाहिए, वन से कम लिखना चाहिए, और किसके आसपास लिखना चाहिए, एक बार बताइए। रेट आपने लोग भी कन्वर्ट करना सीखो थोड़ा सा, कोई इशू नहीं है। वन से कम लिखना चाहिए। हाँ जी, बाकी सब ये जो सी एच एफ की जो क्वांटिटी लिखूं मैं, वन से कम, वन से ज्यादा, वन से कम क्यों? क्योंकि सी एच एफ जो है यूरो से स्ट्रॉन्गर है करंट स्ट्रेंथ के टर्म में, याद रखना। अभी के स्ट्रेंथ, पहले की सिचुएशन कुछ और था, कोई बात नहीं, पास्ट का हम देख लेंगे, जब आगे बढ़ेंगे ना तो मैं बताऊंगा उसको कैसे एडजस्ट करना है। फिलहाल अभी के करंट स्ट्रेंथ के मुताबिक सी एच एफ जो है यूरो से भी स्ट्रॉन्गर, यानी कि सेकंड नंबर पे आ रही है पाउंड के बाद का सेकंड नंबर करेंसी आपके लिए, ठीक है, सी एच एफ स्विस फ्रैंक। तो इसका मतलब ये स्ट्रॉन्गर है तो यूरो से तो क्वांटिटी कम होना चाहिए, क्योंकि स्ट्रॉन्गर की क्वांटिटी क्या होता है, कम। और एक का रेट चल रहा है एटी, है ना। इसका सॉरी एटी नहीं, गलत बोला मैंने, यूरो चल रहा है 90 और सी एच एफ चल रहा है 95 के आसपास, तो 95 डिवाइडेड बाय 90 करना पड़ेगा या 90 डिवाइडेड बाय 95 करना पड़ेगा। मुझे लेस देन 1 करना है तो बड़े अमाउंट से डिवाइड करके लेना पड़ेगा, है ना। तो मुझे बताइए 90 डिवाइडेड बाय 95 कितने के आसपास होगा? वही 0.95 के अराउंड, यही है ना। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ, ऐसे ले लेता हूँ रेट, एक रेट ले लेता हूँ 0.90 और एक रेट ले लेता हूँ 0.98, ठीक है। टू ही डिजिट में भी एक्सचेंज रेट रखते हैं, कोई इशू नहीं है। चलिए, तो ये हमने एक्सचेंज रेट दे दिया। तो आपको क्या करना है, आप मुझे बताइए, जब भी कभी कैलकुलेट इक्विवेलेंट अमाउंट, मैं सिंपल यहाँ पे लिखता हूँ कैलकुलेट इक्विवेलेंट अमाउंट, किस करेंसी में आएगा इक्विवेलेंट अमाउंट बताइए? नहीं, <laughs> यूरो के तो ऑलरेडी अमाउंट मालूम है, ठीक है। Calculate equivalent amount in CHF. चलिए निकाल के बताएंगे फटाफट, और लाइटली नहीं लेंगे। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, मैं जानबूझ के ऐसे ऐसे एग्जाम्पल फ्रेम कर रहा हूं जो फंसोगे अभी, हर एग्जाम्पल में फंसोगे 50% स्टूडेंट, मैं लिख के दे रहा हूं आपको अभी, थोड़ा तसल्ली से करना, ज्यादा लाइटली मत लेना। आपके पास 1 मिनट का टाइम है और लिख के करेंगे, सोचने से कुछ नहीं होता है, सोचते हुए लिखते हुए सोचो। चलिए एक आंसर आ गए थे, हाँ जी, कितना बता रहे हैं आप बताइए? सी एच एफ 9000 बताए एक आंसर, और बताएंगे सी एच एफ कितना बताइए? 9800। तीसरा तो कुछ हो ही नहीं सकता ना, अब तीसरा हो गया तो कैलकुलेशन ही मिस्टेक है इसका मतलब। ओके चलो लाइव वाले सब शुरू हो जाओ, दिखाओ क्या कह रहे हो आप। सी एच एफ, कुछ लोग तो यूरो बता रहे हैं, कृष्णा जी, कृष्ण, कृष्ण लिखा हुआ है। कृष्ण यूरो कैसे आएगा? यूरो तो ऑलरेडी हमें पता है 10,000, हमें तो सी एच एफ में अमाउंट आना चाहिए। ओके यूरो नहीं आएगा, सी एच एफ आएगा। अब कुछ लोग कह रहे हैं 9800, कुछ लोग कह रहे हैं 9000, यानी कि अब यहाँ पे क्या हो रहा है ओपिनियन, <clears throat> यहाँ पे कितने लोग हैं 9000 में? 9000 में हैंडेज करो, हैंडेज करो फटाफट। 9800 में ज्यादा वोटिंग आ रही है 9800 में, इधर की वोटिंग ज्यादा किसमें जा रही है, 50-50 चल रही है उधर, ठीक है, 9000, 9800। बताओ, घर से तो पढ़ के आए थे, मैंने बोला था, कुछ लोगों ने बोला कि पढ़ के भी आए, मिस्टेक तो नहीं होना चाहिए था। चलो कोई बात नहीं, देखते हैं। अभी 3-4 एग्जाम्पल में फंसोगे क्योंकि मैं जानबूझ के फंसा ही रहा हूं आपको, समझ में आ गया बात। अभी ध्यान से रखना, अभी मैंने रेट सही सलामत दिया है, जो आप इधर सोचोगे ना कि इधर जैसे कर लिया था फटाफट, अब वो जो गलती किया था वो गलती नहीं करे, अब वो गलती दिया ही नहीं मैंने वहां पे, समझ में आ गया बात। यहाँ पे क्या गलती था देखो, आपको सी एन वाई को कन्वर्ट करना था, रेट मैंने किसका दिया था, डॉलर का। अब मैंने सीधा सीधा दे दिया आपको कि देखो यूरो कन्वर्ट करनी है, ले लो यूरो में रेट, क्योंकि जो खरीदने बेचने उसी का रेट दे दिया, तो वो मिस्टेक तो अब यहाँ नहीं करोगे। लेकिन यहाँ पे मैंने कुछ दूसरा ट्विस्ट किया जो आपने नोटिस ही नहीं किया। नोटिस ये नहीं किया कि आप लोग तो सीधा पहुंच गए किसके, किसको हेज कराने, मिस्टर यूरोप को, भूल गए मिस्टर यूरोप के लिए ये जो है ये होम करेंसी है, उसको हेज नहीं करना है। बात समझ में आ गई कुछ? हेज किसको करना है? स्विस फ्रैंक वाले मिस्टर स्विस को। समझ में आ गई बात? तो देखिए आप लोगों ने कहाँ मिस्टेक की हो, यानी कि ये हेजिंग किसको करना है, स्विस फ्रैंक वाले पर्सन को करना है, ठीक है। मिस्टर स्विस लिख दिया मैंने, स्विट्जरलैंड का, मिस्टर स्विट्जरलैंड को हेज करना है यहाँ पे। बोलोगे सर ऐसे थोड़ा ना होता है क्वेश्चन, होता है। अब चलो मैं दिखा दूंगा क्वेश्चन आपको अभी, उसके अंदर पार्टी को इस तरीके से घुमा के लिख देते हैं ना, आपको पता ही नहीं चलता है कि हेज किसको करना है, और वहां पे जाके हम क्या कर लेते हैं, मिस्टेक कर लेते हैं। तो आपकी जो कंसंट्रेशन लेवल चाहिए, यहाँ पे मैं बार बार क्या कह रहा हूँ, 500% चाहिए। 100% कंसंट्रेशन से फॉरेक्स नहीं चलते हैं। फॉरेक्स के क्वेश्चन के अंदर जब लैंग्वेज में कॉम्प्लिकेशन आते हैं ना तो बाउंस हो जाते हैं ऊपर से, आप गलत कर लेते हो, इंटरप्रिटेशन ही क्या कर लेते हो वहां पे, गलत कर लेते हो। हर चीजों को ध्यान रखना है, यानी कि मिस्टर स्विट्जरलैंड को क्या करना है बताइए, हेज करना है। आप मुझे बताइए मिस्टर स्विट्जरलैंड ने इंपोर्ट किया है, एक्सपोर्ट किया है? इंपोर्ट किया है। मिस्टर यूरोप ने एक्सपोर्ट किया है। समझ में आ गया? फंसे रहा, बिल्कुल कोई बात नहीं, एक बार जब फंसते तब अगले बार सही करते हैं ना हम लोग। अब बोलोगे सर यहाँ तो साइलेंट कर दिया, दूसरा पार्टी लिखा नहीं, कोई बात नहीं, एक्सचेंज रेट में लिख के नहीं दिया दूसरा पार्टी कौन सी है। आप मुझे बताइए अगर यहाँ पे यूरो एंड सीएचएफ के अगर ट्रांजेक्शन है, मतलब अदर पार्टी कौन सी है बताइए। आप चलिए क्वेश्चन के अंदर दिखाता हूँ, हमेशा एक पार्टी का नाम दिया रहेगा, दूसरा पार्टी तो साइलेंट ही रहते क्वेश्चन के अंदर। जब क्रॉस रेट के अंदर जाओगे तो सेकंड पार्टी तो कभी मिलता ही नहीं है, आपको खुद डिसाइड करना होता है सेकंड पार्टी कौन है। स्टार्टिंग के क्वेश्चन में तो मिल भी जाएगा। क्रॉस रेट क्या होता है, दो रेट को क्रॉस करके हम एक रिजल्टेंट रेट निकालते हैं, उसमें तो जो काउंटर पार्टी होते हैं ना हमेशा साइलेंट होता है, आपको खुद डिसाइड करना होता है रेट देख के कि काउंटर पार्टी कहाँ का होगा। इसका मतलब मैंने अगर यहाँ पे एग्जाम्पल के अंदर मैंने अगर साइलेंट कर दिया तो कौन सी गलती किया है, यही सब चीज तो आगे नहीं झेल पाते हो आप लोग, सिंपल सी बात है। यानी कि यहाँ पे जो हेज करना है किसको बताइए, मिस्टर स्विट्जरलैंड को। तो आप मुझे बताइए यहाँ पे जो मिस्टर स्विट्जरलैंड को पेमेंट करना होगा, रिसीव होगा, यहाँ पे रिसीव होगा क्योंकि एक्सपोर्टर है ये।
नहीं नहीं इंपोर्टर है, सॉरी सॉरी मैंने यहाँ पे मिस्टेक किया, हाँ जी ये इंपोर्टर है, क्योंकि ये एक्सपोर्ट किया है तो इसने इंपोर्ट किया होगा, तो इंपोर्टर को क्या करना होता है बताइए, पेमेंट, क्योंकि वो हमेशा फॉरेन करेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है आपको। तो इसके लिए देखिए क्या गया बताइए, यूरो टेन थाउजेंड का पेमेंट हो गई। अब मुझे बताइए बैंक में गया, भाई कोई भी बैंक में जा सकता है, कोई जरूरी नहीं इसको स्विट्जरलैंड बैंक ही मिलेगा आपको। वैसे फिलहाल तो स्विट्जरलैंड का ही बैंक मिला है, क्योंकि स्विट्जरलैंड के बैंक में ही कौन सी मिलेगा बताइए, यूरोप की रेट मिलेगा, यानी कि यूरो का रेट मिलेगा। ये गया बैंक में। अब मुझे बताइए बैंक में क्या करता है, यहाँ से यूरो लेगा और इसको क्या देगा बताइए, सी एच एफ। खरीदने बेचना छोड़ो, इस बैच में मैं सोच रहा हूँ कि खरीदने बेचने भी दिमाग ही नहीं लगाना है, रिसीट पेमेंट का दिमाग लगाते, क्योंकि हर बार मैं बच्चे को देखता हूँ रिसीट पेमेंट में वो ज्यादा कंफर्टेबल रहते और बाई सेल में कंफ्यूज हो जाता है। क्यों? क्योंकि बाई करता है ये, बाई करता है ये और अमाउंट जाता है इसमें, सेल करता है ये, अमाउंट जाता है इसमें, तो बार बार मिस्टेक करते रहते हैं। मैंने इस बार सोचा कि छोड़ो बाई सेल, एक ही तो बात है, पेमेंट रिसीट। आप मुझे बताइए दो अमाउंट है इसमें से, इन दोनों में से एक सिलेक्शन करनी है, ये दोनों अमाउंट किसका है बताइए, सी एच एफ का। इस पे क्वांटिटी पुट करना है आपको, सिंपल, इस पे क्वांटिटी पुट करना है। आप मुझे बताइए सी एच एफ मिस्टर स्विट्जरलैंड दे रहा है या ले रहा है? दे रहा है। देगा ज्यादा या कम? देता ज्यादा है, नुकसान करेगा, कस्टमर हमेशा देता ज्यादा है। कौन सी रेट अप्लाई होगा बताइए, पॉइंट नाइन एट। आप मुझे बताइए ये पॉइंट नाइन एट ये रेट सिलेक्शन होगी, यानी कि यूरो वन इक्वल टू क्या होगा बताइए, सी एच एफ पॉइंट नाइन एट। चलो अच्छी बात है कि ज़्यादा वोटिंग जो आया था नाइन्टी एट हंड्रेड में वो सही हो, ज़्यादा वोटिंग अभी यहाँ पे इसमें आए थे, ठीक है। तो एटलीस्ट ज़्यादा लोग क्या हुए थे, सही हुए थे, कम लोग जो है ना यहाँ पे मिस्टेक किए थे। उधर भी ज़्यादा लोग, अच्छा इस बार लाइव वाले जीत गए, क्योंकि लाइव वाले के इस बार ज़्यादा से ज़्यादा कौन से आ रहे थे, नाइन्टी एट हंड्रेड। चलो इस बार उन लोगों ने ज़्यादा अच्छा से पढ़ लिया, हाँ जी ध्यान रखना। तो इसमें नाइन्टी एट आ गए, तो अब चलो इधर चलते हैं। यूरो वन का कितना होगा बताइए, याद रखना जहां पे सावधानी हटी दुर्घटना घटी, यही है टू वे कोट। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे सर हमेशा हम ऐसे करते हैं ना, जिसका रेट होगा उसके उसका रेट बना लेते हैं, यहाँ पे तो उसी का रेट था, यहाँ पे तो मैंने बदला भी नहीं था, जो खरीदना बेचना था रेट उसी का था, लेकिन किया क्या होगा बिना सोचे समझे, एक्सपोर्ट है, रिसीट होगी, क्या रिसीट होगी बताइए, यूरो रिसीव होगा, तो रिसीव होंगे तो क्या करेंगे हम, पेमेंट करने जाएंगे, पेमेंट हम क्या करते हैं बताइए, सॉरी ये एक्सपोर्ट किया है तो रिसीव करेगा ना, हाँ तो रिसीट में यूरो रिसीट हो रही है ना, हाँ तो यूरो रिसीट हो तो यूरो आप क्या करोगे, बेचोगे, तो बेचने जाओगे किस पे, बिड रेट पे, क्योंकि हम जब कोई चीज़ पेमेंट करेंगे तो इसकी क्वांटिटी तो फिक्स है ना, क्वांटिटी किस में से सिलेक्शन करना था आपको, सी एच एफ में से, तो सी एच एफ तुम्हारे जेब में क्या आएगा बताइए, कम, क्योंकि हम अगर यूरो बेचते तो कम आता ना, तो इसलिए ninety eight, ninety point nine zero को सिलेक्शन करके नाइन थाउजेंड बता दिया, मिस्टेक हो गया आपका, ठीक है। यहाँ तक जो चीज़ ला रहे हो वो बेचोगे, बेचते किस पे हैं, बिड पे, बेचते बिड पे, खरीदते आस पे, ठीक है। लेते कम है, देते ज्यादा है। दो तरीका है, आपको जिसमें कंफर्टेबल है उसमें करो, मुझे कोई इसमें कोई इशू नहीं है। जिसको लगता है बाई सेल में थोड़ा सा दिक्कत लगता है, पेमेंट रिसीट से सोचो, लेकिन याद रखना पेमेंट रिसीट किसका देखना पड़ेगा? सीएचएफ का। बाई सेल किसका देखना पड़ेगा? यूरो का। यही चीज है यहाँ पे। बाई सेल करते, जैसे आप देखो सब्जी खरीदने जाते हो तो सब्जी खरीदोगे तो सब्जी खरीदने की बात करना, और पेमेंट रिसीट की बात करोगे तो रुपी में बात करना, दोनों में डिफरेंस है। खरीदते सब्जी है, पेमेंट रिसीट रुपी करते, तो जब आप रिसीट पेमेंट की बात करोगे तो सीएचएफ से करोगे, और खरीदने बेचने की बात करोगे तो यूरो से करोगे। आप जिसमें कंफर्टेबल उसमें करो, कोई इशू नहीं है। आप एक रूल को पकड़ लेना अपने हिसाब से, दो चॉइस दे दिया मैंने आपको, आप अपने हिसाब से एक रूल को पकड़ लेना कि मुझे पेमेंट रिसीट से चलना है या मुझे बाई सेल से चलना है। बाई सेल करना है तो ये करेंसी बाई सेल करना है, और पेमेंट रिसीट से जाना है तो इसके क्वांटिटी से जाना है। वेरी सिंपल। हाँ जी,
सर इसमें हम ऐसे भी सोच सकते हैं ना कि बैंक मतलब बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से कि बैंक सीएचएफ रिसीव कर रहा है तो वो रिसीव ज़्यादा करता है तो इसलिए हम मतलब पॉइंट नाइन।
हाँ बिल्कुल, बैंक लेता ज्यादा है, 98.98 लेगा, हम पेमेंट ज्यादा करते पॉइंट नाइन एट आएगा। कुछ भी सोचो, कुछ भी सोचो, मंजिल सेम रहेगा, रास्ते बदलने से मंजिल नहीं बदलते, बस इतना याद रखना है। हाँ, लेकिन रास्ता क्या होना चाहिए हमारा? सही होना चाहिए। अब वो होता तो हम बदलेंगे ना और लेते नहीं एक और एग्जाम्पल, क्यों टेंशन ले रहे हो आप? एक और एग्जाम्पल लेते, जल्दी क्या है यहाँ पे, क्योंकि जो चीजों में प्रॉब्लम है उसमें हम कोई जल्दी नहीं करते, ठीक है। आइए एग्जाम्पल नंबर चलते हैं हम लोग अब तीसरा में। अब इसके बाद अगर मिस्टेक होगा तो कोई बात नहीं, जब क्वेश्चन में जाएंगे फिर देखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन के बाद मिस्टेक नहीं होना चाहिए, पहले क्वेश्चन के बाद वहां तक सही हो जाओगे, आप टेंशन मत लीजिए। चलिए एक और एग्जाम्पल,
इम्पोर्ट के रिकॉर्ड में पूछ रहे हैं।
कैसे पता चलेगा? Invoice currency, invoice currency is always foreign currency, invoice currency is always foreign currency. आप मुझे बताइए इनवॉइस करेंसी कौन सी है? यूरो। यूरो कौन कन्वर्ट कराएगा? मिस्टर यूरोप कभी कन्वर्ट नहीं कराएगा। याद करो कल की क्लास, रिस्क एनालिसिस, इतने सारे एंट्री डाल के क्यों दिखाया था? इसीलिए ना कि इनवॉइस अगर यूरो करेंसी है तो जिसके जेब में यूरो है उसको क्या करना है? कन्वर्जन कराना है क्या? चलिए एक काम करते हैं, सोच के देखते हैं। आइए यहाँ पे डालते हैं सामने वाले पार्टी को। अगर ये मिस्टर यूरोप होता तो मुझे बताइए एक्सपोर्ट किया था, इनके जेब में क्या आएगा बताओ? यूरो। इनके जेब में यूरो आ गया, क्यों जाएगा कन्वर्जन कराने बताना मुझे आप? इसको पागल कुत्ते ने तो काट नहीं रखा है। जब यूरो रख सकते हो जेब में और यूरो जेब में आए हैं तो क्यों कन्वर्जन कराने जाएगा? आज तक किसी मिस्टर इंडिया को देखा कि जेब में रुपी आए हैं कहीं से तो जो रुपी गया के गए कन्वर्ट कराने? मान लीजिए आप, मैं आपको रुपी देता हूं अभी, आपको, आप कन्वर्ट कराने गए आज तक कभी? क्यों नहीं गए? जाना चाहिए था ना, जरूरत नहीं पड़ा तो मिस्टर यूरोप को क्यों जरूरत पड़ेगी? नहीं पड़ेगा। ये चीज ध्यान रखना है। तो इसलिए मैंने कल जो लिखवाया था ना, मैंने बोला था देखिए होता क्या है, जब एक दो बार आप मिस्टेक करते हो ना तो इन सारे चीजों की अहमियत पता चलता है। यहां लिखा हुआ सब कुछ है, हमारे एक माइंड जो होते हैं ना, हम आप हम मेंटल कहाँ गए कहाँ गए, रिस्क एनालिसिस यही था। देखो मुझे पता है कि हमारे जो माइंड सेट है ना, हमारे दिमाग कैसे काम करता है, इसीलिए मुझे मालूम है मैंने लिख दिया है, लेकिन ये आपके दिमाग में तब तक सेट नहीं होगा जब तक आप फंसोगे नहीं। जब तक मिस्टेक नहीं करोगे ना तब तक ये दिमाग में सेट नहीं होगा। देखो पहला लाइन क्या लिखा है, do not get confuse to identify foreign currency and home currency. ठीक है, आइडेंटिफाई इनवॉइस करेंसी। हमारे केस इनवॉइस करेंसी कौन सी है बताइए? यूरो। ओके, सेटलमेंट करेंसी मतलब इनवॉइस करेंसी में ही सेटलमेंट होता है। And conclude that it is foreign currency. Euro हमारे लिए क्या है बताइए? Foreign currency. After that identify the party for whom it is foreign currency. अब पार्टी को आइडेंटिफाई करो, यूरो किसके लिए फॉरेन करेंसी बताइए? स्विट्जरलैंड वाले पार्टी के लिए। इसका मतलब स्विट्जरलैंड वाले पार्टी के लिए क्या है बताइए? Foreign currency. अब क्या करना है? Take corrective action for that party, यानी कि स्विट्जरलैंड वाले पार्टी के लिए। लिखा हुआ तो है लेकिन ये दिमाग में सेट नहीं होता है, तो इसीलिए मैं क्या करता हूं, मैं कोई चीज लिखा उसको ऐसे एग्जाम्पल फ्रेम करूंगा कि आप उसमें मिस्टेक करोगे और जब एक बार फंसोगे फिर ये याद हो जाएगा आपको। इसलिए बार बार कहते कि जब आप पढ़ाने लगते हो ना किसी को, मान लीजिए आपको नहीं समझ आता है कुछ, कुछ चीज़ मतलब डिफिकल्ट होने लग गया, आपने दोस्तों को पकड़ के बिठा लो सामने और ज़बरदस्ती उठ को पढ़ाओ पढ़ाओ, सामने वाले को समझ आए ना आए, आपको समझ आ जाएगा, लिख के देता हूँ मैं आपको। क्योंकि जब आप पढ़ा रहे होते हो ना तो आप अपने आप को 500% कंसंट्रेशन में रख के 500% डिलीवर करते हो। जब 500% पढ़ोगे ना तब जाके आप 50% डिलीवर कर पाओगे। तो हमेशा पढ़ाते हुए टाइम जो होते हैं ना, आपको पढ़ाने वाले को जल्दी समझ आता है, पढ़ने वाले को समझ आया ना आए। ये ये टेक्निक हमने मतलब मजबूरी में किया था कभी। होते क्या थे, मेरे पी वन में, हम मैं पी वन से आया हूँ, जो फाउंडेशन अभी है ना, पहले होते थे फाउंडेशन, फिर आया था पी वन में, फिर आया था सीपीटी में, और फिर सीपीटी से फिर दोबारा कहाँ चले गए, अभी फाउंडेशन में। तो मैं पी वन से पढ़ा हुआ हूँ। हमारे क्लास में जो होते थे ना, मैथ्स और स्टार्ट जो थे फिफ्टी फिफ्टी का होते थे। मैथ्स वाले ही टीचर स्टार्ट भी पढ़ाते थे, लेकिन उनका मैथ्स बहुत स्ट्रांग था, लेकिन स्टार्ट बहुत वीक था। तो बट एक ही टीचर पढ़ाते थे। मेरा स्टार्ट स्ट्रांग था क्योंकि मेरा बीएससी में स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स हुआ करते थे, ठीक है। तो मेरे को जब ये टीचर और लास्ट क्लास होते थे, मतलब स्टैटिस्टिक्स के बाद आज की क्लास खत्म, अब कल दोबारा आना है, और चार बजे हमारा क्लास ओवर हो जाता था। ऐसा भी नहीं है कि क्लासरूम बंद करना है चलो जल्दी निकलो, ऐसा नहीं है। सात बजे तक ऑफिस खुला रहता, क्लासरूम खुला रहते थे, टीचर कहते थे बैठ के आप लोग पढ़ो। तो जैसे लास्ट क्लास स्टैटिस्टिक्स होके चले गए तो आठ दस बच्चे होते थे ना, उनको चेहरे पे लगता था, मैं बोलता कि चलो मैं पढ़ाता हूँ, समझ में आ गया। तो मैं स्टैटिस्टिक्स उसको पढ़ाते थे आधे घंटे उन लोगों को, उसी दिन का जो सर ने पढ़ाया।
आपको बताऊं, वो पढ़ाते पढ़ाते मेरा स्टैटिस्टिक्स इतना स्ट्रांग हो गए कि मेरे एग्जाम में 50 में से 50 आए थे। समझ में आ गया? और जबकि मैं बता दूं, मैं स्टैटिस्टिक्स जिस दिन था एग्जाम मेरा सेकंड पेपर थे, मैं पढ़ के भी नहीं गया। पढ़ के इसलिए नहीं गया क्योंकि मेरा अकाउंट्स खराब हो गया था। पहला पेपर होते थे पी वन में अकाउंट्स, और मैं ज़्यादा स्मार्ट बनने गया क्योंकि क्लासरूम में टेस्ट हुआ करते थे, तो टेस्ट में अच्छा मार्क्स आ जाया करते थे। ठीक है, कभी 90 नीचे गया ही नहीं, सौ सौ मार्क्स के पेपर में कभी 90 नीचे नहीं गया। और देखा कि हमारे जो सीनियर वगैरह थे वो पूरे क्लासरूम में से 3-4 सीनियर ऐसे होते जो 90 प्लस ले ही आते थे। तो एक होप भी आ गया कि हमारे सीनियर सबका 90 प्लस आया है और मैं भी टेस्ट में लाता हूँ तो शायद मेरा भी आ जाएगा। ओवर कॉन्फिडेंट एग्जाम में गए, बड़े क्वेश्चन को मिस्टेक कर लिया, 20 मार्क्स के पेपर क्वेश्चन थे, अरे हमसे ज़्यादा कौन जानता है। और इसी वजह से क्या हो गया, वो ओवर कॉन्फिडेंट की वजह से मेथड बदल दिए। क्या होता है, पहले जर्नल एंट्री डाल के क्या डिजोल्यूशन का क्वेश्चन था, और वहाँ पे जाके क्या करें, नॉर्मली क्या करते, एडजस्टमेंट को पहले एंट्री डाल के लेजर में पोस्टिंग करते हैं। वो क्या हुआ था, मिसेस सक्सेना का क्वेश्चन जो सबसे लास्ट हमारे बुक के सबसे लास्ट एग्जाम्पल थे, वो पढ़ के गया था एग्जाम से जस्ट पहले। ला रे खुश हो गए, वही मिसेस सक्सेना वाले क्वेश्चन आ गए। बिना कुछ सोचे समझे क्या करा, वहां पे शॉर्टकट करना शुरू कर दिए, जर्नल एंट्री डाला नहीं, सीधा लेजर में पोस्टिंग बिना उसका। वहाँ क्या हो गए, कुछ मिस्टेक हो गए, क्योंकि एक गुगली डाला था बीच में, रेट्रोस्पेक्टिव रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से कुछ डेप्रेशन में एडजस्टमेंट डाल दिया था, वो कैलकुलेशन में कहीं ना कहीं मिस्टेक हो जा रहा होगा, मेरा कैश अकाउंट मैच नहीं हुआ, क्योंकि डिजोल्यूशन में तो कैश अकाउंट बनना होता है। हाथ पैर का अपना शुरू, ठीक है। मैंने बोला कोई बात नहीं, अभी तो मोटा मोटा थर्टी मिनट शायद बीते थे, बोला कोई बात नहीं, कट कुट करके फिर से दोबारा शुरू कर दिया, अरे हो जाएगा, अभी तो ढाई घंटे टाइम है ना मेरे पास। और जब सेकेंड टाइम फिर से फ्रेश किया, तब भी कैश अकाउंट मैच नहीं हुआ, तब तक बीत चुका था डेढ़ घंटे, वहीं पे रोना शुरू कर दिया। अब तो क्या हो गए, कहाँ नाइन्टी और कहाँ आ गए अब फेल पे, या अब एक अटेम्प्ट भी गया अब आपका, ठीक है। रोने लग गए, मतलब आवाज़ निकाल के रोने लग गया। और मेरे को नवंबर में बैठे थे, पसीना पसीना, मेरे को पता ही नहीं चल रहा था कि मैं क्या कर रहा हूँ, हाथ चल ही नहीं रहा था, ऐसे ऐसे जैसे होते हैं ना, पूरे कांपने लगे, मेरे को समझ ही नहीं आ रहा था क्या कर रहा हूँ। एग्जामिनर ने मेरे को वहाँ पे हेल्प किया, मेरे को लेके बाहर चले गए, हो सकता है दूसरे डिस्टर्ब हो जाते। तो उसने मुझे समझाया कि देखो अभी कितना ही एज हुआ है, कोई बात नहीं, अगले अटेम्प्ट में हो जाएगा तुम्हारा। अभी मान लीजिए डेढ़ घंटे और भी बचा हुआ है, अगर जितना कड़ा है छोड़ दो, मुझे पता है तुम्हारा खराब हो चुका है, डेढ़ घंटे गया, ये मुझे क्लियर पता चल गया है। एक काम करो, अभी फिफ्टी मार्क्स भी अगर प्रिपेयर कर, मतलब लिख लोगे तो क्या हो जाएगा, <clears throat> एक, मतलब फोर्टी भी इसमें अगर आ गया, मान लीजिए आपने अभी फिफ्टी मार्क्स सॉल्व किया, हो सकता है इस फिफ्टी में से फोर्टी भी आ गया, या नहीं चलो थर्टी आया, अभी जो सॉल्व किया उसमें से चार पांच मार्क्स आ जाएगा, तो फोर्टी भी आ गया अगर, तो आपके ग्रुप तो निकल ही जाएगा, बाकी से कंपनसेशन कर लेना। तो मैंने भी वही कर लिया, अब तो गया ये अटेम्प्ट, अगले अटेम्प्ट देख लेंगे। तो बैठ गया कैजुअली कि अब क्योंकि पास हो ही नहीं सकते, फिफ्टी मार्क्स आया, कुछ भी मिस्टेक हुआ होगा तो मिलेगा ही नहीं। बट कैजुअली बैठ गए और घर पे गया, अगले दिन के लिए पढ़ा ही नहीं, क्योंकि अब तो फेल हो चुके हैं ना, अब क्या पढ़ना है मुझे, है ना। तो अब मैथ्स वैसे आप लोग की भी इस बार जो SFM जो बहुत सारे बच्चों की जो खराब हुई ना नवंबर 2023 में, रीजन ये की था क्योंकि एफ आर की पेपर सब लोगों की हालत खराब करा था इस बार, जितने भी पूछो सबके, उसकी वजह से अभी तो कुछ बच्चे आए थे कहते पढ़ा ही नहीं, SFM पढ़ के ही नहीं गया, अब छोड़ो क्या करना है अब, इस तरीके के डिमोटिवेशन हो गए थे।
ठीक है। फिर जब एग्जाम में गए तो लगा लो थोड़ा सा पढ़ ही लेते, क्योंकि पेपर तो आसान था, था क्या सिर्फ लेंदी था, सारे पढ़े हुए क्वेश्चन थे, कुछ भी नया नहीं था उसमें। इस बार के पेपर में सिर्फ सारे लंबे लंबे क्वेश्चन डाल दिए थे, तो ये सब होते रहते। मैं बिल्कुल नहीं पढ़ा, मैं बताऊं आपको आंसर, मैं इवन एग्जाम देने नहीं जाने वाला था, ठीक है, कि कोई बात नहीं अगले बार देख लेंगे, बट फिर भी बोला कि चलो कोई नहीं पेपर देख लेते हैं, क्योंकि टीचर, हमारे टीचर क्या करते थे, सेंटर पे पहुंच जाते थे और सेंटर पे बाहर बैठे रहते थे और सबको कहते थे कि तुम अटेंडेंस लगा के जाओ, कौन कौन नहीं गया वो अगले दिन खबर करेंगे, अगले बैच में बैठने नहीं देंगे। इस तरीके के हमारे टीचर थे। वहाँ पे बैठ गए सेंटर पे, क्योंकि ज़्यादातर एक ही सेंटर होते थे छोटे शहर में, सारे टीचर तुम अटेंडेंस लगा के जाओ अब कि कितने लोग एग्जाम में अपीयर हुए नहीं हुए, जो अपीयर नहीं हुए अगले बार बैच में बैठने नहीं देंगे तुम्हें अब। इसका मतलब वो रेस्ट्रिक्शंस था, मतलब चलो कोई नहीं बैठ जाते। तो बैठे और तब बताओ बिना रिवीजन का फिफ्टी का फिफ्टी आया। उसका रीजन क्या था पता है? एक ही रीजन, क्योंकि क्लास में पढ़ाया हुआ था। और उधर आया उसमें सिक्सटी, टोटल आए थे मेरे सिक्सटी नाइन, और उधर हो गया कितना मार्क्स पचास, और कितना बच गए वन नाइनटीन। मैं मैथ्स में से सिर्फ नाइनटीन मार्क्स सॉल्व कर पाया, ठीक है। और जितना सॉल्व किया था मैंने सेवेंटी मार्क्स सॉल्व ही किया था और सिक्सटी नाइन आए, क्योंकि मैं तसल्ली से कर रहा था, मुझे कोई जल्दी था ही नहीं, आ रहा है नहीं आ रहा है, रफली पहले सॉल्व कर रहा था, इसका आंसर तक पहुंच रहा हूँ, ठीक लग रहा है, तब सॉल्व कर रहे थे, तो सॉल्व नहीं कर रहे थे। इतना एक्यूरेसी के साथ सॉल्व किया और वहां पे सिक्सटी नाइन आ गए। और जब रिजल्ट आया तो क्या हुआ पता है, लास्ट रैंक होल्डर से मेरा सिर्फ चार मार्क्स कम थे और फोर्टी सिक्स मार्क्स मेरे अकाउंट में, ठीक है, पास हो गए। मैं आपको बता दूं प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन होते थे हमारे टाइम पे, अभी तो शायद मिल जाता है, रिजल्ट आने के बाद भी अगर रजिस्ट्रेशन लोगे तो आपके नेक्स्ट अटेम्प्ट मिल जाता है। हमारे टाइम पे क्या था, रिजल्ट आने के बाद जो वो देते थे ना रजिस्ट्रेशन, उनको जाते थे बारह तीन पंद्रह महीने बाद एग्जाम, और जो रिजल्ट से पहले रजिस्ट्रेशन ले लेते थे उनका प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन कहते थे। अगर आपने रिजल्ट लेने से पहले भी हमारे टाइम पे रजिस्ट्रेशन होता था आईसीआई का, कि इंटर में रजिस्ट्रेशन ले लो पीयू टू में, अगर आप पास हो गए तो फिर ठीक है, नहीं पास हुए तो जो रजिस्ट्रेशन अमाउंट पे किए ना आपने, ढाई हज़ार के आसपास होते थे, वो आपका गया। तो ढाई हज़ार का रिस्क कौन लेना है। मैंने प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन भी नहीं कराया क्योंकि मेरा रिजल्ट होना ही नहीं था। एक हमारे बैच के हुआ करते थे दो, हमसे ज़्यादा प्रखर थे एक और एक वो थे, उन दोनों ने प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन करा लिया तो हमसे छः महीने आगे निकल गए, लेकिन फाइनल तक पहुंचते पहुंचते फिर सब साथ हो गए। तो वही फिर सोचते रह गए काश हम भी प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन करा लिए होते, ये सब चीज़। तो वो चीज़ है। तो फोर्टी सिक्स मार्क्स आए और पास भी हो गए। और जब लास्ट में चेक करने जा रहा हूँ, लो लास्ट की, क्योंकि हमारे टाइम पे क्या होते थे, जिस बिल्डिंग में हमारा ऑफिस थे ना उसी बिल्डिंग में आईसीआई का हमारा फिफ्थ फ्लोर पे हुआ करता था, थर्ड फ्लोर पे आईसीआई के ऑफिस थे। तो लोग क्या करते, सामने रिजल्ट पब्लिश करते थे और वहाँ पे सारे रैंक होल्डर के नाम लिखते थे। जाके नेक्स्ट चेक कर रहा हूँ, काश थोड़ा सा अगर ये गलती नहीं होती तो मैं भी रैंक होल्डर होता। तो वो चीज़ होता है। तो इसीलिए आप लोग जब भी कोई चीज़ होती है ना, तो मैं हमेशा कहता हूँ कि अभी भी अगर कोई दिक्कत हो ना तो आप लोग क्या करो पता है, दोस्तों को बिठाओ सामने, और पढ़ाना शुरू करो, ठीक है। कभी भी जबरदस्ती डिस्कशन करो, आप, आप उनको समझाओ, उनको भी बोलो तू भी मेरे को पढ़ा, मैं भी तुम्हें पढ़ाता हूँ। अब सिर्फ एक बार पढ़ा के चेक करो, ये स्टाइल, स्टाइल को यूज करके देखना, अपने आप का आपको आपका डिफरेंस समझ में आने लग जाएगा। अब नहीं है कोई पढ़ाने वाले तो फिर बात कोई नहीं, <laughs> ठीक है, फिर किसको पढ़ाओगे, है ना। तो वो चीज़ है, इसीलिए मैं जानबूझ के आप लोग को इन सारे चीज़ों के लिए क्या कर रहा होता हूँ, फंसा रहा होता हूँ, ताकि एक बार मिस्टेक करो तब जाके आपको रियलाइज होगा कि मैंने क्या लिखा हुआ है, अदरवाइज पता ही नहीं चल रहा होता है क्या लिखा हुआ है। चलो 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 आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। एक एग्जाम्पल लेते हैं लास्ट, अब इसमें देखते हैं, थोड़ा तसल्ली से करना, दो बार मिस्टेक हुई तो पता चल गया होगा कि थोड़ा सा कुछ तो है, इसीलिए तो मिस्टेक करते हैं ना टू ए कोर्ट में लोग। आइए को आते हैं, एक लास्ट एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब लेते हैं हम लोग किसी, अभी भी हम दूसरे करेंसी को ही लेंगे, अपने करेंसी को अभी भी नहीं लेंगे हम, ठीक है, क्योंकि अभी अपने करेंसी में क्या होता है, माइंडसेट रहता है, इसलिए जानबूझ के अपना करेंसी नहीं ले, रुपी को छोड़ के बाकी सब लेंगे हम लोग। तो चलो हम एक काम करते हैं, अब ले लेते हैं मलेशिया वाले को उठा लेते हैं और एक रख देते हैं किसको, जापान वाले को, ठीक है, मलेशिया और जापान को करते हैं। चलो मिस्टर जापान कुछ भी कर लेते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट उससे अलावा तो कुछ होगा नहीं, चलो डिपॉजिट कर देते हैं। मिस्टर जापान डिपॉजिटेड, ठीक है, मिस्टर जापान ने डिपॉजिट किया कुछ in 1 lakh, mister Japan deposited in 1 lakh in money market. Money market समझते हैं, तो गड़बड़ हो गया,
शॉर्ट
छोड़ो अभी मनी मार्केट फिर समझाने पड़ेंगे मुझे। कोई भी बैंक होगा, इन ए बैंक, कोई भी बैंक हो, हमें इससे क्या करना है। मिस्टर जापान डिपॉजिटेड, गड़बड़ हो जाएगा, एग्जाम्पल ही गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि अगर अपने कंट्री में अगर डिपॉजिट करेंगे ना तो दूसरे करेंसी नहीं मिलता है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, अभी उसी से चलने दो, क्योंकि अगर मैं डिपॉजिट करूँगा तो मुझे फिर कौन सी करेंसी लेना पड़ेगा, फिर अदर लेना पड़ेगा। चलो कोई बात नहीं, इंपोर्ट ही कर लेते हैं। चलिए, mister Japan imported in 1 lakh, sorry imported a product costing in 1 lakh. अब मुझे बताइए, इंपोर्ट किया है तो पेमेंट होगा। हम्म, वैसे मैं गलत लिख रहा हूँ वर्ड, नहीं लिख रहा हूँ। अमाउंट इज, मैंने ये थोड़ा लिखा है किसने पेमेंट किया है, मैंने ये कहाँ लिखा है किसने पेमेंट किया है, समझ में आ गया बात, इसलिए सही होता है। Amount is payable at 6 month time when एक्सचेंज रेट इज, कुछ ले लेते हैं, छः महीने बाद का जो एक्सचेंज रेट है बैंक ने कोट किया होगा कुछ, ठीक है। हमें लेना है मिस्टर जापान मलेशियन रिंगिट, तो यहाँ पे ले लेते हैं M Y R Malaysian ringgit का वन का रेट ले लेते हैं हम लोग एन के टर्म में। चलो कोई बताएंगे रेट किसके आसपास जाएगा, थोड़ा जल्दी बताएंगे रेट किसके आसपास जाएगा। मुझे रेट भी लिखना है, मैं आप लोगों को रेट के लिए भी प्रैक्टिस करवा रहा हूँ, और आप लोग नहीं टाइम लगाओगे तो फिर याद रखना, फिर ये नॉर्मल बैच नहीं बनानी मुझे, इसको एग्जाम ओरिएंटेड ही रखनी है, थोड़ा जल्दी खत्म करनी है इसको मुझे, ठीक है। हाँ फिलहाल अभी की स्पीड नॉर्मल के जैसे ही है, ऐसे एग्जाम्पल लेते हैं, क्योंकि देखो जहाँ पे दिक्कत लगेगा ना वहाँ पे मैं स्पीड ठीक ठाक रखूंगा, फिर जहाँ पे बढ़ाना होगा मैं अपने आप बढ़ा लूंगा। हाँ जी, नहीं नहीं मुझे ये, ये क्वांटिटी, ये रेट चाहिए कितने के आसपास, एक रेट तो पहले बताओ आप लोग, रेट में इतना टाइम लगाने लग गए हो आप लोग। अच्छा चलो ठीक है, मैं हेल्प, हेल्प करता हूँ। मलेशियन रिंगिट कितने के आसपास जल्दी बताओ। चलो कुछ लोग यहाँ पे थर्टी थ्री के, हाँ लाइव वाले सब ज़्यादा अटेंटिव है, थर्टी थ्री, थर्टी थ्री के आसपास सब लोग बोल रहे हैं। ओके, मलेशियन रिंगिट चल रहे हैं ट्वेंटी के अराउंड, एन चल रहा है पॉइंट सिक्स के अराउंड, जो हमने स्टार्टिंग में पहले क्लास में किया था ना। तो देखो दो चीज होगा, या तो twenty divide by point six zero होगा और या point six zero divide by twenty होगा। अब आप मुझे बताइए एन क्या है हमारा, वीकर या स्ट्रॉन्गर? वीकर है, तो वीकर की क्वांटिटी ज्यादा होता है, तो हमने जब मलेशियन रिंगिट के साथ वन लगा दिया तो एन के साथ क्या होना चाहिए, वन से ज्यादा होना चाहिए। तो ज्यादा कौन सी वाले में आएगा, ट्वेंटी डिवाइडेड बाय पॉइंट सिक्स या point six divided by twenty, twenty divided by point six. तो ये देखो ट्वेंटी डिवाइडेड बाय पॉइंट सिक्स, तो ठीक तो बोल रहे हैं सारे लाइव वाले थर्टी थ्री के आसपास बोल रहे थे, आसपास सही है, मुझे एग्जैक्ट नहीं चाहिए। तो मैं यहाँ पे रेट लेने जा रहा हूँ, देखो थर्टी पॉइंट जीरो जीरो और मैं यह लेता हूँ थर्टी टू पॉइंट जीरो जीरो, मुझे थर्टी के आसपास रख दिया, ठीक है। आप लोग इक्विवेलेंट अमाउंट फटाफट बताएंगे, calculate equivalent amount in Malaysian ringgit M Y R में। सूरज मोदी कुछ अमाउंट देने लग गए, three thousand one hundred twenty five. Diagram सोचना नहीं है महापुरुषों, लिखना है, डायग्राम बनाओ। एक डायग्राम कितना, दो दस पाँच सेकंड की तो डायग्राम है, एरो ही तो लगाना है करेंसी में, और कहाँ कुछ करना है आपको। इस बार दो आंसर ना आए तो मेरे को अच्छा लगेगा, फिर चौथा एग्जाम्पल मैं नहीं लूंगा, नहीं तो फिर मुझे चौथा एग्जाम्पल भी लेने पड़ जाएंगे। थोड़ा तसल्ली से।
चलिए अब आंसर दे दीजिए आप लोग। चलिए इधर ज़्यादा आंसर आने लग गए ये लाइव वाले का। मलेशियन रिंगिट MYR 3125 ज़्यादा लोगों का आ रहा है, कुछ लोगों का आ रहा है एम वाई आर आ रहा है triple three point sorry four time three point three three, यानी कि ज़्यादा वोटिंग अभी इसमें चल रहा है उधर की तरफ। एक का आया है बस ये वाले, बाकी सबका 3125 आ रहे हैं। हाँ जी आप लोग भी बताइए अब, 3125 सबका। इतना मैजिक तो कभी हो नहीं सकता, आज तक नहीं हुआ है, क्योंकि चौथे एग्जाम्पल में जाके सबका सही होता है, थर्ड एग्जाम्पल तक तो मिस्टेक ही करता है। हाँ जी क्या आप पीछे कितना रहे, अभी आए नहीं, इतना टाइम क्यों लगेगा बताओ? एक कन्वर्जन तो करने, सामान खरीदने बेचने से भी टाइम लगाओगे, इतना कैसे होगा? हाँ जी इधर सब लोगों का 312 सबका एक ही आ रहा है, 3125 आ रहा है, जल्दी जल्दी
Four time three point.
4 टाइम ये का है ना, इधर से आगे, ये देखो एक का इधर से आगे, बाकी सबके ही आ रहे हैं ना। ओके चलो, तो ज्यादा लोगों का यहाँ भी वोटिंग इसमें है, एक का इसमें आ गए, उधर कितने लोग हैं लाइव में? हाँ जी सबका 3125 3125 3125। अच्छा क्या बात है, बढ़िया है, यानी कि एक का उधर भी आए, एक का इधर आए हैं, यानी कि दो को छोड़ दिया जाए तो बाकी सब। और किसी का रहे ट्रिपल फोर टाइम थ्री पॉइंट थ्री थ्री नहीं, चलो ओके, इसका मतलब इस बार तो यही सही होगा भाई, इतना तो नहीं गलत हो सकता है। ये अगर अब गलत हो गया तो मेरे जो एक घंटे की मेहनत है ना, 50 मिनट्स की मेहनत सारे किसमें बताइए, पानी में। फिर समझ में आ गया बात? तो इस बार तो यही सही होगा, मैं आपको 100% नहीं 99% बोल सकता हूँ, है ना। 100% अभी नहीं बोलूँगा क्योंकि थोड़ा देर के बाद भरोसा होगा आप लोगों पे, अभी मैं भरोसा नहीं कर सकता। चलिए आइए वापस। मिस्टर जापान, मुझे नहीं मतलब है मिस्टर जापान मिस्टर मलेशिया से कोई मतलब नहीं, मुझे बस एक ही चीज़ से मतलब है, इनवॉइस करेंसी से, ठीक है। Invoice currency is foreign currency, clear यहाँ तक? यानी कि कन्वर्जन अगर ये होगा तो ये कन्वर्जन कभी मिस्टर जापान नहीं करेगा, सबसे पहली बात। ओके, यानी कि इसका मतलब यहाँ पे मलेशिया वाले क्या करेगा, कन्वर्ट करेगा। तो mister Malaysia, okay, mister Malaysia ने क्या किया है बताइए? अगर ये इंपोर्ट हुई है तो इसने क्या किया होगा बताइए? एक्सपोर्ट किया होगा, तो इनकी जेब में क्या आने वाला है बताइए? पैसे आने वाले हैं। क्या पैसे आने वाला है बताइए? इनवॉइस करेंसी आता है, इन आने वाला है, ये बैंक में गया होगा, ठीक है, और बैंक में जाके एन देगा और उसके बदले क्या लेगा बताइए? अपने करेंसी लेके आते हैं हमेशा, हर इंसान कन्वर्टर करा के अपने करेंसी लेके आते हैं। क्या लेके आते हैं बताइए? Malaysian ringgit. अब देखो मुझे दो अमाउंट है, दोनों अमाउंट किसकी है बताइए? एन की, तो एन इसकी क्वांटिटी है, है ना। तो आप मुझे बताइए मलेशियन क्या कर रहा है? पेमेंट कर रहा है, इन दोनों में से क्या पेमेंट करेगा, ज़्यादा या कम? ज़्यादा, ये अमाउंट पेमेंट होगी। क्लियर यहाँ तक? इसका मतलब ये रेट अप्लाई होना चाहिए।
सही है? क्यों बताओ, फिर से चेक कर लो। जापान ने इंपोर्ट किया मतलब मलेशिया ने, मिस्टर मलेशिया ने क्या किया बताइए? एक्सपोर्ट किया। तो जब एक्सपोर्ट किया तो उनके जेब में क्या होने वाला है बताइए? पैसे आने वाला है। आप ऐसे बोल सकते हो एन बेचेगा, एन बेचेगा तो आप बोलोगे बेचोगे बिड रेट पे, पहले रेट तो एन का होना चाहिए ना। एन का रेट है क्या? नहीं है ना। किसका रेट है? मलेशियन रिंगिट की रेट है ना। तो मलेशियन रिंगिट के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना पड़ेगा आपको। क्लियर है? आप ऐसे सोचो, दो अमाउंट है एन का, एक थर्टी और एक थर्टी टू। आपको जिसमें कंफर्टेबल हो। अमाउंट सिलेक्शन करना है तो देखो एन पे अमाउंट डालना है, मैं थर्टी अमाउंट डालूँ या थर्टी टू अमाउंट डालूँ, यही करना है बस आपको, यही तो अमाउंट है। देखो इस पे हमें थर्टी डालना है या थर्टी टू डालना है, यही चीज़ है ना। तो मुझे बताइए थर्टी डालूँ थर्टी टू डालूँ, क्योंकि आपको पेमेंट करनी है तो पेमेंट तो थर्टी टू पे होगा, तो यही तो रेट अप्लाई होगा। वेरी सिंपल, ये रेट अप्लाई होगा। आपको बाई सेल से सर्च करना सोचना चाहते हो सोचो, मैं दो चॉइस दे रहा हूँ, आप अपने हिसाब से ना एक ही रेट एक ही मेथड से चलना हमेशा, ठीक है। बोलोगे अपने हिसाब से कैसे चलूँ? देखो आपको एन बेचना है लेकिन एन कमोडिटी नहीं है, तो आपको रिक्वायरमेंट को बदलने पड़ेंगे। आपको क्या बोलना पड़ेगा बताइए? अगर ये एन का अगर रेट होता तो आप बेचते किस पे? बेचते आप बिड पे, बट वो नहीं है तो बिड पे नहीं, बिड अप्लाई नहीं होगा आपका, कौन सी रेट अप्लाई होगा? आस्क वाले। तो उतना से वैसे भी जा सकते हो। तो चलिए देखते हैं। अब हमारा एन जो है ना थर्टी टू का कितना है बताइए? मलेशियन रिंगिट वन, सही है ना। तो अब मुझे बताइए एन अगर मैं वन रखता तो मलेशियन रिंगिट कितना बताइए? वन डिवाइडेड बाई थर्टी टू। और अगर एन मेरे पास वन लाख है तो मुझे बताइए मलेशियन रिंगिट कितना बनने वाला है? तो one divided by thirty two multiply by one lakh. Okay, तो one lakh divided by thirty two, three one two five. मैंने पहले ही क्या बोला है, नाइन्टी नाइन परसेंट चांस है कि ये क्या होगा, सही होगा, बस दो ने मिस्टेक किया। अब आपने दोनों ने क्यों मिस्टेक किया एक बार थोड़ा सा एनालाइज करो, थोड़ा जल्दी कर रहे हो और कुछ नहीं है, ठीक है। बाकी सब three one two five, three one two five, ठीक है, यानी कि ऑलमोस्ट अब सबका क्या हो गया है, पकड़ में आ चुका है। अब एक दो परसेंट रह गए, अभी आप छोड़ो अब इसको, क्योंकि बहुत बार क्या होता है ज़्यादा टाइम स्पेंड करने से भी क्या होता है ना, माइंड इधर उधर इधर उधर कंफ्यूज होने लग जाता है। अब आप इस टॉपिक को यहीं छोड़ेंगे, समझ में आ गया बात। अब फिर से हम लोग अगले बार क्या करेंगे, कल से आप आएंगे तो एक पहले प्रैक्टिस करेंगे एक या दो एग्जाम्पल, और फिर जब क्वेश्चन में जाएंगे तो देखना वहाँ पे आपको कंफर्टेबल लगने लग जाओगे, ठीक है। वहाँ पे स्टार्टिंग के क्वेश्चंस में इतना साइलेंट भी नहीं होता है, स्टार्टिंग के क्वेश्चन में आपको दोनों पार्टी मिलेगा बार बार, तो कोई दिक्कत भी नहीं लगेगा आपको। हाँ, जब क्रॉस रेट में जाते हैं ना, वहाँ पे पार्टी होता ही नहीं है, आपको खुद ही डिसाइड करना होता है कौन सी पार्टी आपको, तब वहां पे जाके ये सब चीज क्या होगा, आपको खुद रियलाइज होगा कि मुझे कौन सी रेट कैसे रखना चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब इस टॉपिक को यहीं पे स्टॉप करते हैं। ऑलमोस्ट सबका आ गया, बस दो की दिक्कत रह गई थी, वो दोनों आप लोग कोई बात नहीं, उसमें टेंशन नहीं लेना है कि हमारा रह गया, ठीक है। तो उसको हम बाद में फिर से जब कल करेंगे तो वहां से आ जाएगा। चलिए, तो ये चारों एग्जाम्पल था, एक बार एग्जाम्पल भी देखिएगा बिना सॉल्यूशन के, एक बार हिंट लेना, चार और एग्जाम्पल हो जाएगा। वैसे ही अलग अलग तरीके से यहाँ पे क्या किया होगा, लिखा होगा। चलिए अब थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं हम लोग। अब अब आते हैं कुछ डायरेक्ट कोट की कहानी। एक्सचेंज रेट कोटेशन का ही बहुत सारी चीज हम लोग पढ़ रहे थे, अब आगे इसमें डायरेक्ट कोट। अगर फॉरेन करेंसी का प्राइस कोट किया जाए फॉरेन करेंसी का, तो उसको बोलते हैं डायरेक्ट कोट। जैसे इंडिया में देखो आप, इंडिया में हमेशा इन इंडिया कभी भी रूपी जो है ना नहीं कोट किया जाता है, हमेशा किसका रेट आएगा देखो, पाउंड वन का रूपी समथिंग, डॉलर वन का रूपी समथिंग, एन हंड्रेड का रूपी समथिंग, इसको बोलते हैं डायरेक्ट कोट इन इंडिया। लेकिन किस करेंसी का डायरेक्ट कोट है ये? इस करेंसी को डायरेक्ट कोट किया गया है। तो हम बोलेंगे देखो प्राइस किसमें होना चाहिए बताइए, हंड्रेड टेन लिखो, एटी लिखो, पॉइंट सिक्स जीरो नहीं सिक्सटी लिखना पड़ेगा या फिफ्टी लिखना पड़ेगा, जो भी है। चलो फिफ्टी फाइव लिख दिया। ये क्या है बताइए, डायरेक्ट कोट किसका, जल्दी बोलो ना, पाउंड करेंसी का। कहाँ पे? इंडिया में। याद रखना रियल लाइफ में, प्रैक्टिकल लाइफ में कभी भी इनडायरेक्ट कोट आपको नहीं मिलेगा, क्वेश्चन में मिल सकता है, ठीक है। अब इनडायरेक्ट कोट कैसे होगा देखना। अगर इंडिया में रेट ऐसे कोट कर दे, रूपी वन का डॉलर, सॉरी डॉलर नहीं पाउंड, रूपी वन का pound something, one divide by one one zero, ये आ गया आपका zero point zero one something अगर आ गया, इस रेट को बोलते हैं इनडायरेक्ट कोट। ये कभी मिलेगा नहीं आपको, इनडायरेक्ट कोट कभी मिलता नहीं है, वो सिर्फ थियोरेटिकल रेट है इनडायरेक्ट कोट। समझ में आ गया बात? तो हमेशा कौन सी करेंसी को कोट किया जाता है? फॉरेन करेंसी को। तो ये जो होम करेंसी में प्राइस होता है, फॉरेन करेंसी वहां पे क्या होता है? बेस करेंसी। इसको क्या बोलते हैं? डायरेक्ट कोट। अब इसको क्या बोलेंगे बताइए? इनडायरेक्ट कोट। लेकिन कहाँ पे हो, कहाँ पे इनडायरेक्ट कोट किया गया है? इंडिया में। किसको इनडायरेक्ट कोट किया गया है? नो, रूपी को नहीं, पाउंड को। इंडिया में पाउंड का कोटेशन होता है, इंडिया में रूपी कोट नहीं होता है कभी भी। समझ में आ गया बात? वैसे रेट रूपी का है, लेकिन रूपी का रेट बोलोगे ना तो रूपी को फिर डायरेक्ट कोट किया गया है, डायरेक्ट कोट हो जाएगा ये, जिसके साथ बेस करेंसी उसका डायरेक्ट कोट है, लेकिन रूपी को डायरेक्टली कभी रूपी में इंडिया में नहीं कोट होता है। यही रेट आपका है, डायरेक्ट कोट है। कहाँ पे? दिस इज डायरेक्ट कोट, कहाँ पे? इन यूके में। क्योंकि देखो यूके में रूपी को ही कोट करेगा वो। तो देखो ये है रूपी का डायरेक्ट कोट, लेकिन कहाँ पे है? यूके में। रूपी का डायरेक्ट कोट इन यूके। इसका मतलब इतना तो क्लियर हो गया, जिस करेंसी के साथ वन है उसका डायरेक्ट कोट है, जिसमें अदर देन वन है वो इनडायरेक्ट कोट है। इस सब पे क्वेश्चन नहीं आता है, अगर आएगा भी ना तो एमसीक्यू में एक दो मार्क्स में आएगा। समझ में आ गया बात कि ये किस करेंसी का डायरेक्ट कोट है, कहाँ का डायरेक्ट कोट है, नहीं है, वो सारा चीज़ होगा। या हो सकता है कहानी बना के देगा, वो कह रहा है इसको डायरेक्टली कोट किया गया है, वो कहता है नहीं ये तो डायरेक्ट कोट नहीं है, क्योंकि दो तीन तरह का अलग अलग कोट भी होते हैं। इंटरनेशनल कोट भी मिलेगा आपको जिसमें दोनों करेंसी क्या होता है, मान लीजिए फॉरेन करेंसी होता है, तो वो सारा चीज़ है। तो ये सब चीज़ों का इतना अहमियत नहीं क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, लेकिन वर्ड वगैरह आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है कि देखिए डायरेक्ट कोट क्या होगा, ये है डॉलर का डायरेक्ट कोट, कहाँ पे, इंडिया में। ये क्या है बताइए, इन का डायरेक्ट कोट कहाँ पे, इंडिया में। वेरी सिंपल। इनडायरेक्ट कोट पे आइए, ये देखिए ये डॉलर का इनडायरेक्ट कोट है, लेकिन कहाँ पे बताइए, इंडिया में। वेरी सिंपल। ये देखो ये किसका इनडायरेक्ट कोट है बताओ, पाउंड का, कहाँ पे, जापान में, क्योंकि जापान में की प्राइस है यहाँ पे। समझ में आ गया बात। तो देखो ये है आपका पाउंड जो है ना, वो indirect quote of pound in Japan, खत्म। In other word, in other way we can say an exchange rate is direct quote of that currency which is expressed in one unit या हंड्रेड यूनिट। ये देखो जिसका हंड्रेड यूनिट है ना उसका डायरेक्ट कोट है, या जिसका वन यूनिट है ना उसका डायरेक्ट कोट है। रूपी का हमेशा डायरेक्ट कोट ही होगा, कंट्री बदलता रहेगा। तो जिसके साथ वन है या जिसके साथ हंड्रेड यूनिट है उसका डायरेक्ट कोट है, और जिसके साथ अदर करेंसी है express in other than one unit उसका क्या है बताइए, इनडायरेक्ट कोट है। पाउंड का इनडायरेक्ट कोट है इन जापान, डॉलर का इनडायरेक्ट कोट है इन इंडिया, मलेशियन रिंगिट का डायरेक्ट कोट है इन जापान। होता क्या है देखो, प्राइस होते हैं फॉरेन करेंसी, सॉरी प्राइस जो होते हैं ना होम करेंसी में, ये देखो ये प्राइस है, ये होम करेंसी होना चाहिए। होम करेंसी कहाँ की है बताइए, जापान की। सिंपल। होम करेंसी में प्राइस होना चाहिए और वन यूनिट या हंड्रेड यूनिट किसका होना चाहिए, फॉरेन करेंसी का होना चाहिए। तो ये वन यूनिट और फॉरेन करेंसी, वन यूनिट या हंड्रेड यूनिट किसका है हमेशा, ये फॉरेन करेंसी का। तो फॉरेन करेंसी कहाँ के लिए होगा, जापान के लिए ही होगा ना, क्योंकि ये आपका क्या है बताइए, होम करेंसी है। ये क्या है बता सकते कोई मुझे, नेपाल का direct quote for pound currency, pound का डायरेक्ट कोट नेपाल में। समझ में आ गई बात? ओके, बहुत आसान चीज है, कुछ नहीं है। एक आता है इंटरनेशनल कोट, ऐसी को बोलते हैं क्रॉस करेंसी कोट। इसमें दोनों करेंसी क्या होता है, फॉरेन करेंसी, दोनों फॉरेन करेंसी होती है इसमें। ये देखो, an exchange rate where both currencies are foreign currency is known as international quote.
इंडिया में इसको क्रॉस करेंसी भी बोलते, क्रॉस करेंसी कोट भी बोलते, cross currency quote. Cross rate नहीं है, क्रॉस रेट नहीं है, क्रॉस करेंसी का कोटेशन है। मतलब दोनों इसमें क्या चल रहा है हमारा, फॉरेन करेंसी। क्योंकि जो हम क्रॉस रेट निकालते हैं ना, आने वाले टाइम पे मैं बताऊंगा कि जैसे क्या होता है, आपको एप्पल खरीदना है और एप्पल वाले बंदे क्या कर रहा है पता है, वो एप्पल बेच तो रहा है, खरीद तो रहा है एप्पल, लेकिन रुपया लेके देके नहीं, वो एक्सचेंज कर रहा है ऑरेंज के साथ। आप एप्पल खरीदने जाओ तो सामने वाले क्या कहते हैं, ऑरेंज लेके आओ तभी एप्पल दूंगा, मेरे पास रुपया लेके मत आना। तो आपको क्या करना पड़ेगा पता है, पहले ऑरेंज खरीदो किसी और के पास जाके, और फिर ऑरेंज लेके बदलो, और फिर क्या लेके आओ आप, एप्पल। इसका मतलब आपने जो काम किया, काम एक ही किया है, जेब से निकला है रुपी, पॉकेट में आया है एप्पल, लेकिन आपको दो दुकानदार को यूज करना पड़ा। एक बार आपको ऑरेंज खरीदने बेचने पड़े और तब जाके उसको एक्सचेंज किया किसके साथ, एप्पल के साथ, फिर आपके जेब में एप्पल आए, एप्पल आपने दिया, जो भी है। तो इस तरीके से जब हम लोग आगे करेंगे, क्या करेंगे, दो एक्सचेंज रेट दिया रहेगा, उस दो एक्सचेंज रेट को यूज करके अपने मतलब से एक एक्सचेंज रेट निकालेंगे, उसको बोलते हैं क्रॉस रेट। उस क्रॉस रेट के अंदर हमना, हमारा अपना होम करेंसी भी होता है। समझ में आ गया बात? जब हम क्रॉस रेट निकालते हैं तो उसके अंदर हमारे करेंसी भी होता है, होम करेंसी भी होता है। जैसे यहाँ पे देखो, ऐसे सोचो आप, आप गए, आपको चाहिए था डॉलर, ठीक है, ये दे दिया डॉलर रुपी के साथ रेट दे दिया 80 का, ध्यान से सुनिए। और फिर एक बार आता है डॉलर वन का एनपीआर, मान लीजिए 80 मल्टीप्लाई बाई 1.6, या आगे 130 क्या 128 रख देता हूँ, ठीक है। तो अब देखिए क्या हुआ, डॉलर का रुपी के साथ रेट है, डॉलर का नेपालीज रुपी के साथ रेट है। आपको क्या करना था, एक मिस्टर नेपाल को ना इंडियन रुपी खरीदना था, हमारे पास वो एक्सचेंज रेट नहीं है। तो अब आप मुझे बताइए, चलो मिस्टर इंडिया ही ले लेते, फील कर लेना थोड़ा सा। मिस्टर इंडिया को एनपीआर खरीदना है, क्या करेगा वो बताइए। मान लीजिए उसने, आगे क्वेश्चन मिलेंगे आपको जिसमें वुड इंपोर्ट करते हैं, लकड़ी इंपोर्ट करते हैं, कहाँ से, इंडिया से, सर इंडिया से नहीं, एक मिस्टर इंडिया लकड़ी इंपोर्ट करते हैं नेपाल से, ठीक है, और वहां पे कहते हैं इनवॉइस जो बनी है ना नेपालीज रुपीज में, तो इंपोर्ट किया आपने और नेपालीज रुपीज में आपका इनवॉइस है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के क्वेश्चन है, बट हाँ यहाँ नहीं मिलेगा, वो मिलेगा आपको इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर वो क्वेश्चन मिलेगा, जिसमें इंपोर्ट किया है लकड़ी और फर्नीचर बना के नेपाल में भी बेचते हैं और इंडिया में भी बेचते हैं, और इनवॉइस किसमें बनी है, नेपालीज रुपीज में। तो फिर उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, नेपालीज रुपीज बाई खरीदने पड़ेंगे। अब आप मुझे बताइए, नेपालीज रुपीज आपको बाई करना है क्योंकि इंपोर्ट किया है मिस्टर इंडिया ने। आप मुझे बताइए रेट कहाँ है आपका बताओ, आपको किसका रेट चाहिए? नेपालीज रुपीज का अपने रुपी के साथ चाहिए। जल्दी, क्या आपको यहाँ पे रेट मिल रहा है? नहीं मिल रहा है ना? तो आप क्या करोगे देखना ध्यान से, इन दोनों में को क्रॉस करेंगे, क्रॉस करके एक नया रेट निकालेंगे, ठीक है। क्रॉस क्या होगा, इसको क्रॉस रेट क्यों बोलता है देखो, क्योंकि एक बार ये जो मिस्टर इंडिया होगा ना, पहले जाएगा इस बैंक में और इसमें रुपी देके पहले डॉलर बाई करेगा और फिर क्या करेगा, डॉलर यहाँ पे जाके बेचेगा और फिर जेब में क्या आएगा बताइए, एनपीआर। इस प्रोसेस में डॉलर जो एलिमिनेट हो रही है, एक बार डॉलर खरीदा है, एक बार डॉलर बेचा है, dollar is a intermediate currencies, इसको जो एलिमिनेट करना है इसको कहते हैं क्रॉस करना होता है और आपका एक रिजल्टेंट रेट आया, इस रेट को नाम क्या देंगे हम लोग, क्रॉस रेट। अब ये जो क्रॉस रेट निकाला है वो क्रॉस रेट किस करेंसी के टर्म्स में बताइए, क्रॉस रेट जो आपने निकाला है वो किस करेंसी का होगा, रूपी एंड एनपीआर पे। आप मुझे बताइए इसमें होम करेंसी है या नहीं है मिस्टर इंडिया का, है? है? बट अभी तो मैं यहाँ पे क्या लिख के दे रहा हूं बताइए, क्रॉस करेंसी के अंदर दोनों फॉरेन करेंसी है। मैंने क्रॉस रेट वो एक नाम दिया गया है कि एक क्रॉस कर दिया किसको, डॉलर को। तो क्रॉस रेट कैलकुलेट करना और क्रॉस करेंसी का कोटेशन अलग अलग चीज है। क्वेश्चन में मिलेगा mister USA cross currency deal किया है एक्सचेंज में, एक क्वेश्चन है आपके, एक पार्टी ने क्रॉस करेंसी डील करता है किसी मार्केट में जाके, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए क्रॉस करेंसी की जो डील होता है वो हमेशा दोनों फॉरेन करेंसी में होता है। समझ में आ गया बात? तो जो क्रॉस रेट है ना, कैलकुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बोला गया है। क्रॉस करेंसी बोले, क्रॉस रेट और क्रॉस करेंसी अलग अलग चीज है। पहले बातों को समझ जाना आप। क्रॉस करेंसी का कोटेशन मतलब दोनों रेट किसमें, फॉरेन करेंसी में। जैसे इंडिया में भी पहले ट्रेड हो रहा था, अभी तो आपको मिलता नहीं यहाँ पे, एनएससी पे जाओगे तो एनएससी में अभी भी शायद होगा, लेकिन वो सबको अलाउ नहीं करता है ट्रेड करने के लिए। इंडिया में मिलेगा आपको क्या बताए, जीबीपी एंड यूएसडी का रेट मिलेगा आपको इंडियन मार्केट में। एनएससी पे जाओगे सर्च करने तो शायद नहीं मिलेगा, पहले मिलता था, अभी उसने हटा दिया क्योंकि मिस्टर इंडिया ट्रेड नहीं कर सकता उसमें, इसीलिए शायद। आप यहाँ पे देखना, जैसे आप डालोगे ना यहाँ पे जीबीपी का डॉलर के साथ भी ट्रेड होता था। हाँ यार देखो है जीबीपी यूएसडी दिख रहा है आपको, ये है क्रॉस करेंसी डील, ये देखो, ये देखो, ये है क्रॉस करेंसी डील। देखो क्या लिखा है रेट में बताइए, जीबीपी यूएसडी लिखा है। आप मुझे बताइए यहाँ पे रेट किसका लिख, क्या कितने के आसपास रेट चल रहा होगा मार्केट में?
बहुत कम कंसंट्रेशन से पढ़ो, फटाक से कैलकुलेटर हाथ में होना चाहिए और दो सेकंड में आपको रेट बताना है। यहाँ पे इतना पढ़ा रखा है उसके बावजूद भी नहीं आएगा। आप मुझे बताइए जीबीपी यूएसडी अगर लिख के दिया है तो यहाँ पे जो रेट दे रहा है एक पाउंड का एक डॉलर का, एक पाउंड का, एक पाउंड चल रहा है कितने के आसपास, 110, डॉलर कितने के आसपास, 80 के आसपास। तो 110 डिवाइडेड बाई 80 ज्यादा अमाउंट होना चाहिए, 1.3 के आसपास रेट चल रहा होगा। यहाँ जो ट्रेड कर रहा होगा, देखो लास्ट ट्रेड की ट्रेडर प्राइस क्या बता रही है, देखो लास्ट ट्रेडर प्राइस कितना दिखा रहा है, 1.27। ये कौन सी डील है बताइए? This deal is cross currency deal. और आपको मैं बता दूं यहाँ पे मिस्टर इंडिया अलाउड नहीं है ट्रेड करने के लिए, बताइए कैसे? इसमें जो पेमेंट रिसीट होगी ना, दोनों फॉरेन करेंसी है, दोनों फॉरेन करेंसी है। आपके जेब में है क्या बताओ? रुपी कहां से कर पाओगे ट्रेड आप इसमें? समझ में आ गया? और इसमें अगर आप ट्रेड करोगे ना तो आपका लॉस गेन दोनों कौन सी करेंसी में आएगा? Foreign currency. सेटलमेंट करने पड़ेंगे फॉरेन करेंसी, इसमें डील करने के लिए आपके पास फॉरेन करेंसी अकाउंट होना चाहिए, तभी जाके कर सकते हो इसमें डील। समझ में आ गया बात? तो क्रॉस करेंसी की डील अलग चीज है और क्रॉस रेट निकालना दो रेट को क्रॉस करके वो अलग चीज है, मिक्सअप मत करना आगे जाके आप। समझ में आ गया बात? कि जैसे बोले कि क्रॉस करेंसी हमारा, तो समझ जाना दोनों कौन सी करेंसी हमारे लिए, फॉरेन करेंसी। अभी आप जाके सर्च करना, अगर आपके पास वो कोई अकाउंट है, आ, क्या कहते हैं फॉरेन करेंसी, सॉरी हाँ डीमैट अकाउंट अगर आपके पास है, इसको जाके ट्रेड करने की कोशिश करना, आपको ऑर्डर ही प्लेस नहीं होगा इसमें। समझ में आ गया? इसको ऑर्डर प्लेस करने के लिए आपकी जेब में क्या होना चाहिए, फॉरेन करेंसी। ये सारे फॉरेनर फॉरेनर इसमें अलाउड है क्योंकि उसके अकाउंट होते हैं उसी को। अब उसमें मैंने ज़्यादा रिसर्च नहीं किया, ठीक है। वैसे तो वो कहना चाह रहा है कि हम सब कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पे कराने की कोशिश कर रहे हैं, वो तो बहुत सारे चीज़ इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। वो तो इवन ये कह रहे हैं कि हम अपने प्लेटफॉर्म पे बाहर वाले के भी मार्केट से ट्रेड करा देंगे आपको, उसी प्लेटफॉर्म पे यूएस मार्केट में भी ट्रेड करा देंगे, लेकिन अभी तक हुआ नहीं है ना। अभी कहाँ है अभी तक, मतलब वो प्रोसेस में है, वो अपना लगा हुआ है, ठीक है। जब हो जाएगा तो देख लेंगे, या हो सकता है मैं थोड़ा सा आउट ऑफ द मार्केट भी हूँ बहुत दिनों से, मतलब बिल्कुल आउट ऑफ द मार्केट हूँ, ठीक है। नज़र भी मुझे ये भी नहीं पता हो रहा होता है कि निफ्टी कितने पे है, बट हाँ आप लोग के जब आएंगे तो उस टाइम देखेंगे, तो चलते रहते तो थोड़ा बहुत हम लोग अपडेट हो जाते हैं, क्योंकि ट्रेड बिल्कुल ही छोड़ रखा है, क्योंकि दोनों काम एक साथ मैनेज नहीं हो सकते। यहाँ या तो यहाँ अच्छा करो या मार्केट में अच्छा करो, मार्केट करो तो फिर इधर क्या करना हो जाता है, टाइम कम होता है, इधर टाइम कम हो गया तो आपके साथ जस्टिस नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए कहते हैं कोई नहीं, एक ही के साथ जस्टिस करते हैं, सबके साथ जस्टिस नहीं कर सकते, ठीक है। तो जो मार्केट की फॉलोवर है वो कोई बात नहीं, अपना मार्केट में अपना ट्रेड करेगा, कोई जरूरत नहीं कि हमारे हेल्प से ही करेंगे। हाँ जी, ये देखो, तो यह है इंटर, इसको इंटरनेशनल कोर्ट भी बोलते हैं, इसको इंटरनेशनल कोर्ट या इसको क्या बोलते हैं, क्रॉस करेंसी डील, जिसमें क्या होता है बताइए, दोनों फॉरेन करेंसी होगा। ओके, जैसे यहाँ पे देखिए डॉलर और सीएचएफ, ये इंटरनेशनल कोर्ट है, अदर देन यूएसए एंड स्विट्जरलैंड के लिए। यानी कि ये करेंसी जो है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बन जाएगा दो पार्टी के लिए। कौन सी? एक यूएस के पार्टी और एक स्विट्जरलैंड के पार्टी। यानी कि एक्सेप्ट यूएस एंड स्विट्जरलैंड, इन दोनों को छोड़ दिया जाए तो हर एक कंट्री के लिए ये कौन सी कोट है? इंटरनेशनल कोट या cross currency quote. Cross currency quote in India और नेपाल और जापान ईटीसी किया होगा मैंने, एक्सेप्ट दो को छोड़ के, हर के लिए इंटरनेशनल कोट है ये। ओके, अमेरिकन टर्म और यूरोपियन टर्म भी आता है कुछ, ठीक है। अगेन रिपीट करो, ये जितने भी टर्म्स है ना ये आपके एमसीक्यू के लिए बेनिफिशियल हो सकता है, क्योंकि वो बाकी इसमें कोई क्वेश्चन बनता नहीं। क्या पूछेगा पांच मार्क्स में बताओ, कुछ बनता है एक पांच मार्क्स में? इसमें कुछ भी नहीं बनता है, एक से दो मार्क्स में बनेगा, टर्म्स नहीं आते तो गए आप। समझ में आ गई बात? अमेरिकन टर्म या यूरोपियन टर्म, यानी कि क्या होता है यहाँ पे जितने भी आपके एक्सचेंज रेट लिख के दिया गया है ना वो आपका दो टर्म में होता है। अमेरिकन टर्म में क्या बोलता है देखो, rates quoted in amount of US dollar. ध्यान से सोचना, अमेरिका में हमेशा प्राइस किस करेंसी में होगा? अमेरिका में प्राइस किस करेंसी में होगा? डॉलर में। तो यही कह रहा है कि rate quoted in amount of dollar per unit of कोई भी करेंसी ले लो आप, जैसे रूपी वन डॉलर में प्राइस होना चाहिए, तो इसको अमेरिकन टर्म में कोटेशन बोला जाता है। इसका मतलब आपने जो वो पढ़ा था ऊपर, direct quote of America is American term quotation. एक लाइन में देखिए, देखो आप अमेरिकन टर्म में कोटेशन, तो भाई अमेरिका में कोट हो रही है, है ना। तो आप मुझे बताइए रूपी वन इक्वल टू इतना, ये अभी भी तो डायरेक्ट कोट ही तो था, किसका डायरेक्ट कोट था बताओ? अमेरिका का, यूएस का। तो यूएस की जो आपका रेट डायरेक्ट कोट होते उसी को अगला नाम भी बोल देते, क्या बोल देते हैं? अमेरिकन टर्म में कोट किया गया है, तो अमेरिका में अमेरिकन टर्म में ही कोट होगा। और एक होता है यूरोपियन टर्म, जैसे आप डेरिवेटिव में भी जाओगे ना तो डेरिवेटिव में होता है यूरोपियन कॉल ऑप्शन, सी बोलते हैं इसको, कॉल यूरोपियन पुट यूरोपियन। आज जो भी मार्केट में ट्रेड करते हैं उसको सीईपी ट्रेड करता है, वो यूरोपियन टर्म में ट्रेड हो रहा है। यहाँ पे इंडिया में जो ट्रेड होते हैं ना यूरोपियन कोटेशन चलता है, अमेरिकन कोटेशन यहाँ ट्रेड नहीं होता है। अमेरिकन कोटेशन होता है कॉल अमेरिकन पुट अमेरिकन। तो है क्या ये अमेरिकन और यूरोपियन वर्ड ना बहुत पॉपुलर हो चुका है हर एक चीजों के लिए, क्योंकि सारा ट्रेड शुरुआत कहाँ से हुई थी? कॉल पुट वगैरह सब उधर से। तो कहते हैं हमारा एक स्टाइल है, यूरोप वाले कहते हैं हमारा एक स्टाइल है, दोनों में क्या डिफरेंस है डेरिवेटिव में बताऊंगा आपको। तो यूरोपियन स्टाइल हो गई, अमेरिकन स्टाइल हो गई, इसलिए एक्सचेंज रेट में भी दो स्टाइल चलता है, अमेरिकन टर्म में, यूरोपियन टर्म में। तो भाई अमेरिका वाले ने जो कोट कर दिया वो कौन सी वाले हो गए? अमेरिकन टर्म। और अदर ने जो कोट किया हो गया सारे क्या हो गया बताइए? अदर, अदर के लिए मतलब डॉलर के लिए कोट होना चाहिए, अदर कर दो, यूरोपीय के अमेरिका के अलावा चले आओ अब आप, देखो कैसे होता है। Rate quoted in amount of foreign currency per unit अब कौन जाएगा बताइए? यूएस डॉलर। ये ध्यान रखना आप।
यहाँ पे डॉलर क्या जा रहा था बताइए? प्राइस में। यहाँ डॉलर किसमें जा रहा है बताइए? बेस में। तो इसको बोलते हैं क्या? यूरोपियन टर्म में कोट करना। अब बोलोगे लो यूरोपियन क्यों है, तो कुछ भी हो सकता है इसको, लेकिन लोगों ने नाम क्या दे रखा है इसको? यूरोपियन। हाँ तो ठीक है, चल रहा है। यानी कि इसका मतलब क्या हो गया, एक अमेरिकन टर्म है, एक यूरोपियन टर्म है। अभी भी वही सब कुछ है, सिर्फ एक नाम रख दिया गया ताकि वो टर्म पता हो आपको कि इसको कैसे बोलते हैं। जैसे European call option, American call option. Trade हो रहा है इंडिया में और नाम किसका है? यूरोपियन, क्योंकि वो स्टाइल है उन लोगों के तरीके का। तो कहते हैं कि डॉलर अगर प्राइस में है, डॉलर दोनों, दोनों टर्म के अंदर डॉलर को ही बेस, बेस बनाना आप। डॉलर अगर प्राइस में है तो अमेरिका में होगा वो, तो अमेरिकन टर्म। डॉलर अगर बेस करेंसी है तो यूरोपियन टर्म। खत्म हो गई बात। यानी कि इवन इंडिया में जो कोट किया गया है ना ये रेट, इंडिया का ये डायरेक्ट कोट है, उसको भी कौन सी स्टाइल बोला जाता है? यूरोपियन स्टाइल बोलते हैं उसको, कि यूरोपियन स्टाइल में रेट कोट किया गया है। तो हो गया खत्म, हो बस नाम जानना है और कुछ नहीं है कि यूरोपियन स्टाइल का रेट है, अमेरिकन स्टाइल का रेट है, बस खत्म। Most foreign currencies world are quoted in European term. मतलब वो कहना चाह रहे कि भाई हमारे इकोनॉमी इतना स्ट्रांग है ना, कौन? यूएस वाले, यूएस वाले वो ये कहना चाह रहे कि हमारे करेंसी इतना स्ट्रांग है कि दुनिया में हमारे कोई कोट करते, दुनिया में हमें ही कोट करता है। देख रहे हो आप? तो हर एक नाम को क्या रख दिया उसने, यूरोपियन स्टाइल, यूरोपियन टर्म, बस सिंपल नाम याद होना चाहिए कि अगर एग्जाम में आ जाए कि which term में ये कोट किया गया है, बस इतना ही बोलना और कुछ नहीं है। यानी कि अदर देन यूएसए में जितने भी रेट कोट किया जाता है वो कौन सी टर्म में होता है? वो अमेरिकन टर्म में होता है। नहीं नहीं अमेरिकन नहीं, यूरोपियन टर्म में। अमेरिका में होता है American term, rest of the world में यूरोपियन टर्म। ये तो बोला है most foreign currency in world, rest of the world are quoted in European term. Direct को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करना बहुत आसान सी चीज़ है, इसमें टाइम वेस्ट ना करें, ठीक है। जो जैसा आसान है उसको आसान ही रहने दें हम लोग। अब मान लीजिए डायरेक्ट कोट है किसी करेंसी का, उसको किसमें कन्वर्ट करना है? इनडायरेक्ट कोट के अंदर। तो देखो सोचो आप क्या होता है। हमने लिखा euro one equal to C H F, ज़्यादा या कम? वन से ज़्यादा या वन से कम? फटाक से आना चाहिए, ज़्यादा से या कम? कम, हाँ जी। ये क्या है बताइए? स्ट्रॉन्गर। तो अमाउंट क्या होना चाहिए हमारा? कम। अभी से प्रैक्टिस करो ना, देखो ना आगे जाए कितना कंफर्टेबल हो जाओगे आप। मैं जानबूझ के प्रैक्टिस करा रहा हूँ। तो एक हो गया 95 और एक है कितना 90, तो 90 और 95 वही पॉइंट नाइन फाइव के आसपास। तो ठीक है, हमने लिखा पॉइंट नाइन फाइव। ये कौन सी कोट है? डायरेक्ट। किसका? यूरो का। मुझे इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करना है, तो मैं क्या लिखूंगा बताइए? C H F one equal to euro खत्म हो गए, डायरेक्ट इनडायरेक्ट में कन्वर्ट हो गए। अब वो रीड करते रहना, मैं रीड नहीं करने जा रहा उधर, इतना नोट रीड करूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, उतना टाइम नहीं, टाइम थोड़ा सेव भी करना है हमारा। अब चलते हैं, क्या बताइए, टू ए कोट में, इसको वाइस वर्सा भी बोल सकते हो। एक के लिए इनडायरेक्ट था, देखो इसका इनडायरेक्ट कोट था, हमने इसको डायरेक्ट में कन्वर्ट कर दिए, इसका डायरेक्ट कोट था उसके इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कर दिया, मतलब वाइस वर्सा हो चुका है। एक का डायरेक्ट कोट दूसरे करेंसी का इनडायरेक्ट होता है, तो इनडायरेक्ट को डायरेक्ट, डायरेक्ट को इनडायरेक्ट करना है तो वन डिवाइड बाय रेसिप्रोकल कर दो, खत्म हो गई बात। ये देखो रेसिप्रोकल कर दो, one divide by direct quote is indirect quote, ये क्या हो गया, गड़बड़ हो गया, नहीं, डायरेक्ट कोट इज को one divide by indirect quote, खत्म हो गई बात। वापस आते हैं टू ए कोट में, ध्यान से सुनना आप, यहाँ पे अब कहानी आती है। Euro one equal to M Y R लिख रहा हूँ मैं, मलेशियन रिंगिट कितने के आसपास जाएगा, ज़्यादा या कम? ज़्यादा, इसकी क्वांटिटी ज़्यादा होगी क्योंकि मलेशियन रिंगिट क्या है आपका, वीकर है। तो एक का चल रहा है नाइन्टी और एक का चल रहा है ट्वेंटी, तो नाइन्टी डिवाइडेड बाई ट्वेंटी मोटा मोटा आपका फोर पॉइंट फाइव के आसपास। चलो मैं यहाँ पे रेट लिख रहा हूँ फोर पॉइंट फाइव जीरो और इधर लिखता हूँ फाइव पॉइंट जीरो जीरो, क्योंकि स्प्रेड डाल दिया। ये स्प्रेड किसके फायदेमंद होगा, बैंक वालों का, जिस जो दुकान दुकानदार है, बिजनेसमैन के लिए फायदेमंद है। ओके, तो अब आप मुझे बताइए, इसमें मुझे इनडायरेक्ट करना है किसका, यूरो का, तो यूरो जाएगा प्राइस में। कहानी शुरू होती है अब, एम वाई आर वन रखना है, इधर क्या लिखना पड़ेगा, यूरो। अब ध्यान से सुनना आप लोग, यहाँ पे दो क्वांटिटी मुझे पुट करना है, मुझे नहीं पता कितना आएगा, लॉजिकली थोड़ा सोचना। अभी बैंक वाले इन दोनों में से सिलेक्शन कर रहा था कि मैं ज्यादा रिसीव करता हूं, कम पेमेंट करता हूं, बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से, यही है ना। अब आप मुझे बताइए, जब इस रेट को कन्वर्ट करेगा तो इक्विवेलेंट अमाउंट तो उसी रेट का आएगा ना, या कुछ और आएगा, उसी रेट का आएगा। तो जिस टाइम वो मलेशियन रिंगिट पे कर रहा था कम, यानी कि बाई कर रहा था बैंक, बैंक वाले बाई करते हैं ना इतने में, तो आप मुझे बताइए उस टाइम पे, जिस टाइम पे बैंक यूरो करेंसी बाई कर रहा होता है, same time bank Malaysian ringgit बेच रहा होता है। आप क्या कर रहे हो देखो, एक के रेट को दूसरे में कन्वर्ट कर रहे हो, इक्विवेलेंट अमाउंट नहीं बदल सकता, इक्विवेलेंट अमाउंट नहीं बदल सकता। इसका मतलब क्या हो गया देखिए, मलेशियन रिंगिट का जब रेट आएगा तो देखना यूरो ये अमाउंट क्या होगा बताइए, ये अमाउंट लो होगा और ये अमाउंट हाई है।
सही कह रहा हूं मैं? सोच के देखो आप। तो ये अमाउंट लो कब होगा बताइए? ये 1.4 को यूज करके या 5 को यूज करके? 5 को यूज करके, यानी कि ये जो है ना 1 डिवाइडेड बाई 5, और ये क्या होगा बताइए? 1 डिवाइडेड बाई 4.50, सही है। तो आप लोग ऐसे एक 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 वो बना लेते हो, ये इधर जाता है, ये इधर जाता है। सोचा कभी क्यों होता है ऐसा? सिंपल सी बात है। आप मुझे बताइए ये अमाउंट हमारे लिए एक टाइम पे क्या था? लो, है ना, और अगले केस में जाके यही अमाउंट आपका ज़्यादा बनेगा, तो ज़्यादा तब बनेगा ना जब वन डिवाइडेड बाई करेंगे। और चलो अब एक दूसरे तरीके से सोचना, जिस टाइम पे यूरो बेच रहे होते हो उस टाइम पे मलेशियन रिंगिट खरीद रहे होते हो। सोच के देखो ना आप। मैं जाता हूँ सब्जी खरीदने, मैं कहता हूँ नहीं मैं दो काम कर रहा हूँ, सब्जी खरीद रहा हूँ, रुपी बेच रहा हूँ, दो काम कर रहे हैं एक साथ। आप देखो ऊपर के डायग्राम में, चलिए अब हम लोग चलते हैं उस एग्जाम्पल के अंदर, ध्यान से सोचना आप। यहाँ पे देखो ये डायग्राम है एक, मैं इसमें दो तरीके से लैंग्वेज यूज कर सकता हूँ। बैंक इन खरीद रहा है या बैंक मलेशिया रिंगिट बेच रहा है, दोनों लैंग्वेज यूज कर सकते हो, ठीक है। तो अब मुझे बताइए अगर सेम रेट हो तो जो रेट, जो रेट बैंक के बाइंग में आएगा वही रेट मतलब एन का बाइंग के लिए होगा, वही रेट मलेशियन रिंगिट के सेलिंग में जाएगा। सही बोल रहा हूं मैं? जिस टाइम पे मलेशियन रिंगिट बैंक बेच रहा है उसी टाइम पे तो एन खरीद रहा है ना। अगर मैं इसके साथ वन लगा दूं, ध्यान से सुनना मैं कुछ बोल रहा हूं, फिर लॉजिकली सोचना, अगर मैं यहाँ पे वन लगाऊं, अगर मैं यहाँ पे वन डालूं तो ये जो रेट होगा ना, ये कौन सी होगा पता है आपको? बिड। क्योंकि जब एन खरीदता है बैंक तो खरीदते हैं बिड पे, मतलब देखो बिड पे होगा तभी तो कम पे करेगा ना, लो अमाउंट। देखो लो बिड क्या होता है बताइए? लो। ये देखो बैंक वाले क्या करेगा, लो पे कर रहा है, देखो आप, क्योंकि जो चीज खरीदते बेचते हैं उसकी क्वांटिटी ज्यादा कम नहीं होता है, उसकी प्राइस कम ज्यादा होता है। ये खरीदते बेचते हैं, इसकी प्राइस कम ज्यादा होता है। क्लियर यहां तक? और देखना बस सिर्फ मैं कलर बदल रहा हूं, ध्यान से रखिएगा। मैं क्या कर रहा हूं, सिर्फ कलर बदल रहा हूं, मैं पिंकी पिंकी कर दे रहा हूं। अब पिंकी को ध्यान रखना। अब ये देखो यहाँ पे अगर मैं इसके साथ वन लगाऊं तो याद रखना अब आपका ये खरीदने बेचने वाले हो गए। अब।
नहीं। कमोडिटी कौन होता है? पर केजी वाले। हमेशा पर केजी तो खरीदा बेचा जाता है। जब एक्सचेंज रेट के साथ वन एम आई आर आएगा ना, तो समझ जाना वो बैंक कहाँ का होगा, जापान का। जापान के बैंक में ये वन के साथ कोट किया गया होगा, क्योंकि जापान में ये प्राइस होता है। समझ में आ गया बात? चलो एक काम करते हैं, मैं चाहूँ तो इसको मैं इरेज भी कर सकता था जो अभी लिखा था। किसको? मैं इरेज नहीं करना चाह रहा, मैं कट करना चाह रहा हूँ, इधर ध्यान मत दो आप बस, ठीक है। इरेज कर दूंगा तो ये हट जाएगा, तो फिर माइंडसेट अलग हो जाएगा। अभी तो आप रहने दो, पहले थोड़ा देर पहले कुछ और सोचे थे आप, अब आप क्या कर रहे हो देखो कुछ और सोच रहे हो। थोड़ा देर पहले हमारे पास कौन सी बैंक था? थोड़ा देर पहले, चलो एक काम करता हूँ, अभी जो क्रॉस किया था इसको हटाते हैं, थोड़ा जल्दी नहीं है, कोई जल्दी नहीं इस पॉइंट पे आके, वैसे समझ में आ चुका है, क्रॉस कर दिया काम खत्म, लेकिन फिर भी थोड़ा सा सोचते हैं ना ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि किस रास्ते बदलने से देखो ना मंजिल नहीं बदलता है, वही तो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जब ये वन है ना, तो ये बैंक कहाँ से है सोच के देख लेना, मलेशिया का, क्योंकि मलेशियन में प्राइस होती है ये रिंगेट। देखो ये था मलेशिया वाले, लाल लाल जो थे ना मलेशिया थे, रेड रेड कौन था? मलेशियन बैंक था। अब मैं कहता हूँ बैंक बदल रहा हूँ, बैंक बदल रहा हूँ मतलब क्या हुआ पता है? रेट बदल चुका होगा। जैसे बैंक बदलूंगा रेट बदल जाएगा। तो अब क्या हो रहा है देखो, मैं रेट बदल रहा हूँ, तू भी हट जा भाई, तू भी हट जा, तू भी हट जा। अब मैं क्या कर रहा हूँ बताइए, अब ध्यान इस पे नहीं जाना चाहिए जो कट कर दिया मैंने। अब आप क्या कर रहा हूँ, मैं बैंक बदल रहा हूँ, ठीक है, पिंकी पिंकी लिख रहा हूँ। अब मैं जा रहा हूँ कौन सी बैंक में बताइए, जापान के बैंक में। अब देखना जापान के बैंक में प्राइस किस करेंसी में होगा, एन में, मतलब इसकी क्वांटिटी ना अदर देन वन होगा, ठीक है। और ये किस में होगा बताइए, वन के साथ चल रहा होगा। तो अब मुझे बताइए बैंक को अब यहाँ पे मलेशियन रिंगिट क्या करना पड़ेगा, बाई कर रहे सेल कर रहे? सेल कर रहे, मतलब ज़्यादा और कम क्वांटिटी किसके साथ अटैच होगा, इसके साथ ज़्यादा और कम क्वांटिटी अटैच होगा। अब इधर सिलेक्शन करने पड़ेंगे कम ज़्यादा में से। तो मुझे बताइए बैंक बेच रहा है, बेचता किस पे? आस्क पे, मतलब ज़्यादा लेता है। तो आप मुझे बताइए यहाँ पे ज़्यादा अमाउंट आएगा कम अमाउंट आएगा? हाई अमाउंट आएगा। ये कौन सी वाले है बताइए, आस्क आएगा। थोड़ा ध्यान से सोचना, देखना एक करेंसी का बिड रेट जब अप्लाई कर रहे थे, जब आपने रेट बदल दिया किसमें पहुंच गया बताइए, आस्क में। इसीलिए जब भी कभी कन्वर्जन होते हैं तो एक करेंसी का बिड रेट दूसरे करेंसी का किसमें जाता है बताइए, आस्क रेट में। इसीलिए जब आप सिलेक्शन कर रहे होते हो ना कन्वर्जन के टाइम पे, जो अभी किया था हमने तीन चार एग्जाम्पल में, वहां पे ये रेट सिलेक्शन हो गया, ये रेट सिलेक्शन हो गया, depends upon the base currency. यही चीज आपको ध्यान रखना था हमेशा। आप लोग क्या करते हो, हर बार एक ही रास्ते से गुजर जाते हो, ये चीज ध्यान रखना। देखो मैंने यहाँ पे जितने भी एग्जाम्पल लिए होंगे ना पहले का, उसमें दो दो रेट नहीं दिया क्या, एक रेट।
यहाँ पे भी एक ही रेट है, यहाँ पे भी एक ही रेट है, यहाँ पे भी एक, हाँ यहाँ पे दो रेट दे रखा है। अच्छा पहले एग्जांपल में दो रेट दे दिया, हाँ तो कोई बात नहीं। अब आप मुझे बताना, चलो इस एग्जांपल को आप ट्राई करके देखना। अरे चलो करते हैं, इसमें दोनों रेट मैंने दे रखा है, एक बार यूएस बैंक का और एक यूके बैंक का। मैं बता दूं, ये बैंक का रेट यूज करोगे तो अगर ये रेट अप्लाई होगा ना, तो इस बैंक का रेट यूज करते टाइम ये रेट अप्लाई होगा। इसीलिए ये मत बोलना कि हमेशा बिड ही रेट अप्लाई होगा, सेम ट्रांजेक्शन में बिड आस्क कुछ भी हो सकता है, डिपेंड्स अपॉन दी रेट। ठीक है यहाँ तक तो क्या कन्वर्जन भी आपको समझ में आ गया? ठीक है, करते रहना, छोड़ो वो अब टाइम लग जाएगा, फिर कुछ है ही नहीं ऐसा, आप लोग ऑलरेडी समझ में आ चुका है। यही चीज़ मैंने यहाँ पे बताने की कोशिश किया है। यहाँ पे जो मैंने बताने की कोशिश यही किया हुआ है कि देखो आप ध्यान से जी, जब रूपी के साथ अगर आप वन लगा रखे हो ना, तो ध्यान से देखना, जब रूपी के साथ वन लगा रखे हो तो बैंक वाले रूपी क्या कर रहे हैं बताइए, यहाँ पे बेच रहा है, तो ये आस्क रेट होगा। ये देखो, ये जो होगा ना आस्क रेट होगा। लेकिन जब आप, हाँ यहाँ पे रूपी बेच रहे हैं और यहाँ पे देखो रूपी क्या कर रहा है, खरीद रहा है, तो ये कौन सी रेट होगा, बिड रेट। तो आप देखो रूपी का बिड रेट बन गया, जबकि यही चीज डॉलर का क्या था बताओ, ask rate. Same eighty rupees, same eighty rupees dollar का आस्क रेट था। देखो आप, ये बिड है ये आस्क है, तो डॉलर का आस्क रेट जब रूपी में वन गया ना, तो वही क्वांटिटी क्या बन गया बताइए, बिड रेट। जिस तरीके से सोचो कोई दिक्कत नहीं है, बस आप एक चीज याद रखना, रेट बदलने से बिड और आस्क बदल जाता है, इसीलिए हमारे को बिड अप्लाई होगा, आस्क अप्लाई होगा, depends upon the base currency. ठीक है, equivalent amount calculated using direct quote और indirect quote remain same if we use single bank rate. Bank बदलने से रेट बदल जाता है। अगर एक ही बैंक का रेट बस कन्वर्ट करके कैलकुलेट करोगे तो इक्विवेलेंट अमाउंट नहीं बदलना चाहिए। क्लियर यहाँ तक? ओके। अब बात बनती है एक्सचेंज की और ओटीसी की। एक नाम है बस, एक्सचेंज में कैसे ट्रेड होता है, ओटीसी में कैसे ट्रेड होता है। ओटीसी मतलब over the counter, one to one जो डील होता है ना सारे ओटीसी होता है। आप सब्जी खरीदने जाते हो, ओटीसी है। ओएलएक्स पे कोई सामान खरीदते बेचते हो, ओटीसी है। यानी कि बैंक में कोई कन्वर्जन कराने जाते हो करेंसी का, ओटीसी है। एक्सचेंज में जाते, एनएससी में जाते हो, वो एक्सचेंज का ट्रांजैक्शन है। एक्सचेंज के ट्रांजैक्शन में और ओटीसी के ट्रांजैक्शन में मेजर क्या डिफरेंस है पता है आपको? प्राइस निगोशिएशन का। एक में बोली लगता है, एक में वन टू वन डील होता है। अगर आप बैंक में जा रहे हो, वन टू वन डील कर रहे हो, अगर एक्सचेंज में जा रहे हो हमेशा बोली लगता है। अभी आप एनएससी पे देख रहे थे, यहाँ पे बोली लगता है, ये प्राइस जो डिसाइड हो रखा है ना, ये ये लास्ट, लास्ट का मतलब होता है लास्ट जो ट्रेडेड था, लास्ट ट्रेडेड प्राइस को लास्ट बोलते हैं, इस पे ट्रेड हुई थी कितने पे, 1.27 पे। और ये ट्रेड कैसे हुआ था देखो, यहाँ पे इस तरीके से बोली लगा था, देखो बायर और सेलर की भीड़ दिख रहा है आपको। अभी नहीं ट्रेड, अभी ओपन नहीं हुआ होगा, 9 बजे जब ओपन होता है तब ट्रेडिंग शुरू होती है। आज तो वैसे भी सैटरडे है तो आज तो वैसे भी बंद रहता है, है ना। सैटरडे संडे मार्केट क्लोज होती है, तो ये अब आपको सीधा मंडे को फ्लक्चुएट होते हुए दिखेगा आपको। तो बायर और सेलर का बोली लगता है, तो इस तरीके के बोली लगा के अगर कोई प्राइस डिसाइड हो तो दैट इज द एक्सचेंज. और एक्सचेंज की जो रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं उसकी अपनी होती है। हाँ जी,
टू सिक्स वन सिक्स के साथ
25 पिप का डिफरेंस जो चलते हैं ना हमारे इंडियन रूपी के टर्म में चलता है। यहाँ पे अगर 25 पिप ले लिया ना इतने स्ट्रॉन्गर करेंसी में तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। स्ट्रॉन्गर करेंसी की पिप बहुत ज्यादा हो जाएगा ना, सोच के देखो आप। तो ये स्ट्रॉन्गर करेंसी के स्ट्रॉन्गर करेंसी में रेट है, किसका किसमें रेट है ये बताइए, जीबीपी का यूएसडी के साथ। तो यहाँ 25 पिप नहीं चलता है। जैसे आप अभी जाइए इधर हमारे शेयर ट्रेड करने जाओ तो उसमें आपको 5-5 पैसे का टिक चलता है, 11 पैसे का बोली को नहीं डाल सकता है, 10 पैसे का बोली डालेगा या फिर 15 पैसे का बोली डालेगा, 5 पैसे के गैप में। जब वही जाओगे कमोडिटी को ट्रेड करने तो वहाँ 1 रुपये का टिक चलता है। कमोडिटी में ट्रेड, क्रूड ऑयल ट्रेड करने जाओ आप, वहाँ पे क्या मिलेगा हमेशा टिक साइज एक एक रुपये का मिलेगा। गोल्ड ट्रेड करने जाओ वो आधा 50 पैसे 60 पैसे का ट्रेड नहीं डलता है वहाँ पे। तो ये हर एक अंडरलाइन के लिए मार्केट में क्या है आपको वो चीज़ अलग अलग है, ठीक है। तो वो चीज़ रूपी में था 25 पैसे का टिप, तो इसीलिए हर क्वेश्चन के लिए थोड़ा ना राउंडिंग अप करने को रूल देता है आपको, इसीलिए नहीं देता ना। हाँ जी, यहाँ पे 5 पिप का चल रहा होगा, नहीं 5 पिप का भी नहीं चल रहा है यहाँ पे, वो अलाउड है, एक एक पिप में अलाउड होगा आपका, एक एक पिप में अलाउड है। देख रहे हो 33 पैसे भी, 33 भी है और 38 भी है, 35 भी है, 80 भी है, सब कुछ चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 1 पिप का शायद टिक साइज होगा। मैंने ट्रेड नहीं किया तो मुझे उसमें ज़्यादा आइडिया भी नहीं है, लेकिन जिस तरीके से प्राइस दिख रहा है इसमें एक एक पिप के गैप में कहीं भी साइज डाल सकते हैं, हम्म, कुछ भी डाल सकते हो, क्योंकि देखो उधर 16 पैसे भी है ना, 16 पिप भी तो है ना उधर, 16, तो 16 से तो आ जा सकता है। ओके चलिए, तो ओटीसी 1 टू 1 डील होता है। बैंक का ट्रांजैक्शन कौन सी ट्रांजैक्शन है? ओटीसी। एनएससी बीएसई का ट्रांजैक्शन एक्सचेंज।
लिक्विडिटी नहीं होती मेन मेन दोनों में डिफरेंस
किसमें?
दोनों ही केस में एक्सचेंज और ओटीसी में।
कोई जरूरी नहीं है।
सर क्योंकि एक्सचेंज तो पीछे बैक्ड होता है ना वो तो।
मार्जिन जाता है उसमें। हाँ तो ठीक है, तो बैंक में अगर ट्रेड करने जाओ, बैंक में अगर कोई कन्वर्जन कराने जाओगे तो अपने हिसाब से वो सेव करके चलेगा। आप अगर मार्केट में जाते हो डॉलर खरीदने बेचने तो आपसे सिक्योरिटी मनी लेके ट्रेड करवाएगा। बैंक में जाते हो तो आपकी हैसियत देख के करेगा। सिंपल सी बात है ना, तो उसमें क्या करना है। सब्जी खरीदने गए हैं, एक केजी सब्जी बचा हुआ था, चार बायर पहुँच गए, अब लड़ने लगे लोग, भाई सब्जी मुझे ही देना, मुझे ही देना, क्योंकि एक ही केजी गोभी पड़ा हुआ था उनके पास और सबको जरूरी था। अब पूरे मार्केट में खत्म हो चुके दस बजे रात, अब चारों मिलकर लड़ने लग गए, क्या बन गया वो बताओ? एक्सचेंज। यानी कि सिर्फ नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन समझने की कोशिश करना। अगर पब्लिकली लड़ रहे हो एक्सचेंज की ट्रांजैक्शन तो रूल भी मार्केट की आएगी, और वन टू वन डील कर रहे हो ओटीसी। चलो यही सब कुछ लिखा हुआ है। एनएससी, बीएसई, एमसीएक्स, एनसीडीएक्स, नेफ्से, ये सारे जो है ना एक्सचेंज है एक, जहाँ पे करेंसी जो अगर एक्सचेंज में भी ट्रेड होता है। ओटीसी हो गया। ओवर दी काउंटर में मैंने तीन एग्जांपल दे रखा है। बैंक में कन्वर्जन करना आपका ओटीसी, इंडिया की एक over over the counter exchange है ओटीसीआई, और एक नैस्डैक सुना होगा आप लोगों ने। नैस्डैक जो है ना आपका दो चीज है, वो इंडेक्स भी है, जैसे निफ्टी फिफ्टी है ना, निफ्टी सेंसेक्स जानते होंगे आज के रेट पे तो रिक्शे वाले भी जानता है और स्वीपर भी जानता है निफ्टी सेंसेक्स क्या है, और इलेक्ट्रीशियन भी जानता है निफ्टी सेंसेक्स क्या है लॉकडाउन के बाद से। उससे पहले वो लोग नहीं जानते थे। समझ में आ गया बात? तो लॉकडाउन के बाद तो कॉल पुट आज के डेट पे हमारे स्वीपर भी ट्रेड करता है, कहते महीने का हज़ार रुपये लगा लेते हैं, टाइम फ्री बैठे रहते तो। तो ये सिचुएशन आ चुकी है अभी मार्केट की, समझ में आ गया? तो वो जो निफ्टी सेंसेक्स है, और ट्रेड किस में करेगा पता है? बैंक निफ्टी में। वाह, आज तक मैंने हाथ में हाथ लगाता हूँ ना बैंक निफ्टी, तो दस बार सोचता हूँ बैंक निफ्टी में हाथ लगाने से पहले। हाँ, निफ्टी में मेरे को नहीं सोचना पड़ता है, ठीक है। और आप सोचो तो मजे भी तो वही है ना, उन लोग को ज्यादा मजा कहाँ आता है बताइए? बैंक निफ्टी में। अब भी लगाओ पांच रुपये, देखो दस मिनट के अंदर सौ पे पहुँच गए। अभी तो एक हफ्ते पहले क्या हुई थी, पांच रुपए के सामान ग्यारह सौ पे पहुँच गई। वाह क्या बात है, पांच रुपए के सामान ग्यारह सौ पे पहुँच गई। अब सोचो क्या हुई। फिर अनदर साइड भी सोचना, बाईस सौ की सामान सीधा जीरो पे पहुँच गई। पांच पांच हजार की सामान कहाँ पहुँच गई? नहीं पांच हजार की तो नहीं, हाँ ढाई हजार के आसपास की सामान कहाँ पहुँच गई, सीधा जीरो पे एक दिन के अंदर। तो ये होता है, तो मजा भी तो आता है ना। अब वो सोचते हैं कोई बात नहीं, हमारा बाईस सौ के सामान जीरो होगा तो पांच रुपए के सामान ग्यारह सौ भी तो होगा ना। सोचते हैं अगर किसी दिन हमने, अब मान लीजिए स्वीपर कहते हैं हम एक हजार लगाए तो ठीक है, एक हजार डिवाइड बाय पांच रुपए का सामान था, कितने क्वांटिटी आगे बताए दो सौ, और मल्टीप्लाई में पहुँच गया कितने पे वो ग्यारह सौ पे, ग्यारह सौ ढाई लाख, हजार रुपये लगाए ढाई लाख कमा लिया। वो क्यों कमाए, उसको स्वीपर अपना बैठ के आ, दो तीन <laughs> महीने तक क्या करेगा अपना, और गम भुलाते रहेंगे, है ना जी। बहुत सारे लोग गम भुलाने के लिए शाम को अपना कुछ महफिल जमाते रहते हैं ना जी। हाँ जी, तो लोग अपना महफिल जमाते रहेंगे। तो कहते हैं ठीक है कोई बात नहीं है, हम तो हज़ार रुपये का ऐसे मजे ले रहे हैं। वो ऐसे एक ही चीज़ सोचता है, उनको इस बात से गम नहीं है कि पैसे डूब जाए, कोई बात नहीं, वो तो उतना तो हम पी के उड़ा देते हैं, वो ये सोचते हैं। हाँ, ऐसे एक बार बात कर रहे थे, कॉल पुट कहाँ सीख लिए थे, खाली बैठे रहते थे उस टाइम, क्या करें अब, तो किसी को देखा, किसी को ट्रेड करे तो उसने बता दिया कैसे होता है, मार्केट ऊपर जाएगी कॉल होता है, मार्केट नीचे जाएगी पुट होता है, देख लो सुबह सुबह क्या हो रहा है वैसे कर लेना। किसी ने मुझे थोड़ा सा गाइड कर दिया, सुबह सुबह अगर माइनस में दिख रहा है तो पुट ले लो, सुबह सुबह अगर प्लस दिख रहा है तो क्या कर लो, कॉल ले लो। तो हम भी ले लेते, कभी मिल जाता है कभी नहीं मिलता है, तो फिर वही है, हमने पहले से पता फिक्स कर रखा है कि एक दिन में 500 से ज़्यादा लगाना नहीं, दो दिन में अगर पाँच पाँच सौ डूब गए तब हो गया, अब एक हफ्ते ट्रेड नहीं करेंगे, और नहीं डूबा तो कर लेंगे। बोला चलो ये भी बढ़िया है। तो कह रहे इतना तो हम पी के गवा देते तो कौन सी बड़ी बात है, तो टाइम पास तो हो जाता है ना। तो इस तरीके से क्या करते हैं, माइंड सेट लेके चलते हैं, तो कम से कम टाइम पास करता है, तो वही चीज़ है। <laughs> तो वो जो निफ्टी सेंसेक्स है ना, वैसे ही नैस्डैक भी है, लेकिन नैस्डैक मार्केट भी है। जैसे नेपसे नेपाल स्टॉक एक्सचेंज का शॉर्ट फॉर्म है, वैसे ही नेपाल स्टॉक एक्सचेंज को जो इंडेक्स है ना, उसका भी नाम नेपसे ही है। यानी कि नैस्डैक दो चीज हो सकता है, इंडेक्स भी हो सकता है। वो इंडेक्स क्या है मैं आगे बताऊंगा स्टॉक एक्सचेंज में, तो स्टॉक एक्सचेंज तो मैं पढ़ाऊंगा नहीं आप लोगों को, क्योंकि एग्जाम ओरिएंटेड है तो एग्जाम में स्टॉक एक्सचेंज आता नहीं है, लेकिन टर्म्स मुझे बताना पड़ेगा जिसका डेरिवेटिव में लिंक होगा, टर्म्स वगैरह मुझे बताने पड़ेंगे, क्योंकि मैं सिर्फ हमेशा ऐसा नहीं है कि मैं बिल्कुल छोड़ दूंगा, मैं उन सारे चीज़ों को बताते हुए चलूंगा जिसका कहीं ना कहीं लिंकेज है। क्योंकि कुछ बच्चे पहले से ही मान के चलते सर हम एग्जाम पे फोकस करें तो हम स्टॉक मार्केट क्यों जाने, ठीक है। तो मुझे भी स्टॉक मार्केट में कोई इंटरेस्ट नहीं है आपको बताने में, समझ में आ गया। जिनको इंटरेस्ट हो जाके हमारे यूट्यूब चैनल पुराने वाले, अभी वाले नए वाले, नए वाले में तो सिर्फ SFM डालता हूँ मैं, पहले वाले जिसमें 3.4 लाख के आसपास का सब्सक्राइबर होगा उसमें, जिसको मैंने छोड़ रखा है बिल्कुल बिल्कुल वो डेड हो चुका है, मतलब बिल्कुल वीडियो वीडियो डालते ही नहीं, क्योंकि इधर अभी टाइम चला जाता है सारा। तो उस पर जाओगे तो बहुत सारे ऐसे वीडियो डाला हुआ है जो एक एक लाख की कोर्स में लोग सीख सकते या नहीं सीखते, उतना का ऑलरेडी डाला हुआ है, तो जिसको सीखना है वहाँ सीख लेंगे। अभी आपका फोकस क्या होना चाहिए, एग्जाम। लेकिन डेरिवेटिव एक ऐसी चीज़ है कि मार्केट की अगर जीरो नॉलेज है ना, तो डेरिवेटिव में कभी कॉन्फिडेंस नहीं आ सकता है। समझ में आ गया बात? तो उसको कॉन्फिडेंस लाना है तो मार्केट के टर्म्स वगैरह आपको पता होना चाहिए। तो जितना जरूरत है उतना हम एक क्लास या दो क्लास जितना जरूरत पड़ेंगे उतना मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो वापस आते हैं, तो जो वहाँ पे निफ्टी सेंसेक्स देखेंगे तो नैस्डैक दो चीज़ होता है, एक इंडेक्स भी होता है जो कि 100 कंपनी की ग्रुप है नैस्डैक, और नैस्डैक मार्केट भी है। ये जस्ट लाइक OLX है, ओएलएक्स में कभी ट्रेड किया, मतलब कोई सामान खरीदा बेचा नहीं किया? एक दो बार ट्रेड करना चाहिए। जैसे कुछ लोग होते हैं कहते कभी ओला बुक नहीं किया, अरे वो एक्सपीरियंस लेना चाहिए। मजबूरी में कब आपको बुक करना पड़ जाएगा जानते नहीं होते। एक दो बार जब तक ट्रेड करके देखोगे नहीं, बुक करके देखोगे नहीं, पता नहीं चलेगा। कैलकुलेटर खरीद लो कुछ, एक जो कुछ चीज आप सेल करके देखो ना आप, तो आइडिया लग जाएगा कि कैसे काम करता है ओएलएक्स। एक टाइम था जो सब कुछ फ्री देता था, और आज है ओएलएक्स हर चीज पेड है। एक ऐड डालो उसके बाद छह महीने तक अलाउ नहीं करता है कार सेल करने के लिए। आज अगर किसी कार को आपने सेल करने के लिए लिस्ट कर दिया, ठीक है, तो छह महीने तक आप दूसरा कार की उसमें ऐड नहीं कर सकते, ठीक है। और अगर गलती से सेम कार को फिर से पोस्ट कर दो आप, ब्लॉक कर देगा। और ब्लॉक ऐसे करते कि दोबारा अनब्लॉक ही नहीं होते। मेरे को स्टार्टिंग में आई टेन बेचना था, मुझे आइडिया नहीं था कुछ, मैंने एक बार क्या करा, सेल पोस्ट डाल दिए और फिर एक हफ्ते बाद फिर दोबारा उसी का पोस्ट कर दिए। आज मेरे ओएलएक्स पे मेरा नंबर नहीं चलता है। कितने बार मैंने कस्टमर केयर को बोल दिया भाई पैसे ले ले तो, ठीक है, नहीं, नया नंबर तो होता नहीं कि आप तो नंबर तो वही चलता है। वैसे मैंने करा हुआ है मेरा अकाउंट फिर दूसरे नंबर से ओएलएक्स पे, लेकिन उन लोगों ने नहीं किया। कहते कि हमारे सिस्टम में स्टार्टिंग वो इस तरीके की वेबसाइट बनी थी कि जो ब्लॉक हो गई वो अनब्लॉक नहीं हो सकता। हाँ आज के रेट पे हो जाता है, जो अभी अनब्लॉक होती है ना उसको करोगे तो अनब्लॉक कर देते, कहते कि आपके वाले अनब्लॉक नहीं हो सकता क्योंकि हमारे सिस्टम में उस तरीके के जा चुका है, अब वो कोडिंग आप बदल नहीं सकता। तो मेरा नंबर आज भी ओएलएक्स पे नहीं चलता है, दो बार पोस्ट डाल दिया था। और अब क्या होता है, पोस्ट डालने ही नहीं देता है। पहले क्या होता था, डालने देता था, रिव्यू करके ब्लॉक कर देते थे, अब डालने ही नहीं देता है, कहते पहले पैसे दो, ठीक है, और फिर कहते टॉप में लाने तो फिर और पैसे दो, ठीक है, आपको छह महीने के अंदर डालने, दो हजार रुपये दो, इतने पैसे पैसे डालते हैं ना तो आपको आइडिया लग जाए। जस्ट लाइक ये ओएलएक्स है, वहां पे वन टू वन डील होता है। नैस्डैक पे भी क्या होता है बताइए, वन टू वन डील होता है। इसीलिए वर्ल्ड के सबसे बड़े ओटीसी प्लेटफॉर्म है नैस्डैक, इसका फुल फॉर्म है national association of dealers automated quotation system, W W W Nasdaq dot com. इसमें आप जाके देखोगे तो वहाँ पे आप अकाउंट ओपन कर सकते हो, आप डॉलर अकाउंट पैसे डाल सकते हो, और आपको कोई भी सामान खरीदना है तो एक सेलर मिलेंगे, आप वहाँ पे क्या कर सकते हो, बाई कर सकते हो। इवन आज के रेट पे अनलिस्टेड कंपनी का शेयर खरीद सकते हो आप। किसी को लगता है ओयो का शेयर खरीदना है, ओयो तो लिस्टेड नहीं है अभी, लेकिन कम लिमिटेड कंपनी है, प्राइवेट नहीं है। ओयो लिमिटेड है लेकिन लिस्टेड नहीं है। तो लिमिटेड है मतलब पब्लिक इसका शेयर होल्डर बन सकता है, लेकिन एनएससी पे ट्रेड नहीं होता। तो आपको किससे खरीदना पड़ेगा, वो उस, उस लोगों से जो ओयो की शेयर होल्ड करके बैठा हुआ है, तो उसके लिए ओटीसी में जाना पड़ेगा आपको। तो अनलिस्टेड शेयर कराने के लिए, ट्रेड कराने के लिए बहुत सारे ओटीसी प्लेटफॉर्म अवेलेबल है। हमारे जैसे कुछ सीए लोगों ने भी ऐसा प्लेटफॉर्म बना रखा है जो दो लोगों को मिलवाता है, जिससे ओएलएक्स क्या करता है, आपको पुराने सामान खरीदने बेचने के लिए मिलवाता है। वैसे ही अनलिस्टेड शेयर खरीदना बेचना है जो एनएससी पे लिस्टेड नहीं है तब भी आप खरीद बेच सकते हो, लेकिन वो लिमिटेड कंपनी होना चाहिए।
प्राइवेट नहीं, प्राइवेट में तो खरीद ही नहीं सकते ना, प्राइवेट में तो फैमिली मेंबर और फ्रेंड सर्कल ही होता है, तो आप कैसे जाओगे उसमें? तो प्राइवेट लिमिटेड नहीं। लेकिन जो लिमिटेड है, पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, जो अभी एनएससी बीएसई पे ट्रेड नहीं होता है, उसका शेयर आपको खरीदना है, तो क्या करोगे बताओ? हम ऐसे लोगों को ढूँढने जाएँगे जिसके पास वो शेयर होगा और उनको भी जरूरत है क्या करने को, बेचने के लिए। तो अनलिस्टेड शेयर खरीदने बेचने का ओटीसी प्लेटफॉर्म बहुत सारे मिलेंगे आपको, अभी सर्च करोगे अभी आ जाएगा, ठीक है। तो वो सारे कौन सी प्लेटफॉर्म होता है? ओटीसी। आगे बढ़े आप क्या, चलो दो तरह का ट्रांजैक्शन होता है, एक ट्रांजैक्शन ओटीसी में होता है, कुछ ट्रांजैक्शन एनएससी में होता है। ब्रेक भी चाहिए क्या? हाँ चाहिए, थोड़ा सा चाहिए होता है, थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं। आ, ब्रेक ले लो आप लोग, seven to eight minute maximum दस, उससे ऊपर नहीं, उससे पहले स्टार्ट हो जाएँगे। तो फाइव दस मिनट का एग्जैक्ट दस मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, फिर ब्रेक के बाद मिलते हैं, फिर कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। अब देखिए, एक ट्रांजैक्शन होता है स्पॉट ट्रांजैक्शन, एक ट्रांजैक्शन होता है आपका फॉरवर्ड। स्पॉट जो अभी कन्वर्जन होगा, अभी यानी कि बैंक में चाहिए और अभी आप एक हाथ से डॉलर दो, दूसरे हाथ से रुपी लेके आ जाओ, स्पॉट ट्रांजैक्शन। एक्सचेंज में जाते हैं और फिर अभी के लिए डॉलर खरीदते हैं, लेकिन एक्सचेंज में अभी के अभी डिलीवरी नहीं होता है। वैसे एनएससी बीएसई में स्पॉट ट्रेड नहीं होता है, एनएससी बीएसई में स्पॉट के लिए ट्रेडिंग नहीं होता है। जो भी स्पॉट में ट्रेडिंग करता है फॉरेन इन्वेस्ट सॉरी ये बड़े प्लेयर, उनकी विंडो अलग होती है, उसके विंडो अलग होती है। जैसे आप मनी मार्केट का विंडो अलग है, अगर आप ट्रेजरी बिल में पैसे लगाना चाहते हो उसकी विंडो अलग होती है, ये एनएससी बीएसई वाले प्लेटफॉर्म पे नहीं होते, ये ब्रोकर आपको अलाउ भी नहीं करता है। आरबीआई पे जाके डायरेक्टली हमें अकाउंट ओपन करना पड़ता है, आरबीआई रिटेल डायरेक्ट करके कुछ जो होते हैं, जैसे डीमैट अकाउंट ओपन करते हो वैसे कि आरबीआई के <laughs> साइट पे जाके एक अकाउंट ओपन करोगे, तब वहाँ पे जाके आपको क्या मिलेगा, वहाँ पे मनी ये ट्रेजरी बिल में पार्टिसिपेट करने का आपको ऑप्शन मिलेगा, आप वो जो होते हैं ना उसमें अप्लाई कर सकते हो। तो वैसे ही अगर मान लीजिए इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन को आज डॉलर खरीदने हैं बोली लगा के एक्सचेंज के जैसे पब्लिकली निगोशिएट करना है, तो एनएससी बीएसई के प्लेटफॉर्म पे नहीं आएगा, उनके अलग प्लेटफॉर्म है। समझ में आ गया? उनके अपना अलग अकाउंट है जिसमें बड़े प्लेयर सब मिलके और लड़ते रहते हैं डॉलर खरीदने बेचने का, इवन उसमें आरबीआई भी पार्टिसिपेंट है। समझ में आ गया बात? तो आरबीआई भी उसमें पार्टिसिपेंट होते हैं, बैंक वगैरह हो सकते हैं, इन्फोसिस, विप्रो, फार्मा, जितने भी बड़े बड़े प्लेयर्स हैं जिनको अलाउ कर रखा है, वो पहले आपको परमिशन लेना पड़ेगा किनसे, आरबीआई से, फेडई से परमिशन लेके देन उस प्लेटफॉर्म पे आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। हर एक इंसान उस प्लेटफॉर्म पे नहीं जा सकते। किस ट्रांजेक्शन के लिए? स्पॉट के लिए। तो एक्सचेंज की जो स्पॉट है, स्पॉट ट्रांजेक्शन एक्सचेंज वाले जो है वो रिटेलर के लिए अलाउड नहीं है।
सबसे पहले दिमाग में सेट कर लो आप। तो अगर रिटेलर को स्पॉट में कभी खरीदना बेचना है डॉलर तो कहाँ जाना पड़ेगा? ओटीसी में। बैंक में जाने पड़ेंगे, फॉरेक्स डीलर के पास जाने पड़ेंगे। क्लियर यहाँ तक? ओके। लेकिन एक चीज और है, एक्सचेंज में जो हमारा ट्रांजेक्शन होता है, एक्सचेंज में जो हमारा ट्रांजेक्शन होता है स्पॉट के लिए, उसमें डिलीवरी कभी भी सेम डे पे नहीं होता है। ये भी आपको ध्यान से रख के चलना है। वैसे इंडियन स्टॉक एक्सचेंज में जो स्टॉक की डिलीवरी होता था पहले टी प्लस टू, और अब जो होगा वो टी प्लस वन हो चुका है। यानी कि आज जो शेयर खरीदते हैं उनको शेयर कल मिलता है। आज आप शेयर खरीदोगे, डिलीवरी कब होगी? कल मिलेगा आपको। ऑप्शनल है, अभी डाला है। सेम डे सेटल मतलब आज खरीदिए, आज ही आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अभी हुई नहीं है, अभी मतलब कंपलसरी नहीं है, शायद कंपलसरी हो भी नहीं सकता है कभी। ऑप्शन के केसेस में अब वो कैसे ऑप्शन प्लेटफॉर्म पे प्रोवाइड करेगा वो सब ब्रोकर के कुछ ऑप्शन देंगे, उस हिसाब से। अभी आए कि नहीं आए? अभी नहीं, वो ऑप्शन आपको अभी नहीं मिलेंगे। ऑप्शनल रखा है कि आज शेयर खरीदो, आज शाम को सेटलमेंट हो जाएंगे। फिर भी जो मुझे लगता है इंट्राडे उसमें भी हो जाएगा, क्योंकि सेटलमेंट जो होगी ड्यूरिंग the our नहीं होगा मेरे हिसाब से, आवर के बाद तीन बजे के बाद, क्योंकि इसमें नॉर्मली क्या हो जाता है कि सेटलमेंट टी प्लस वन में होने की वजह से ना पैसे भी आपको टी प्लस वन में ही रिलीज होता है, ठीक है। तो उसी चीज़ों को थोड़ा सा परेशानी को कम करने के लिए इस तरीके से मिलेगा। लेकिन पहले क्या सेटलमेंट होता था? टी प्लस टू। अभी सिर्फ इंडिया में टी प्लस वन चल रहा है शेयर मार्केट के अंदर, बाकी हर जगह पे क्या चलता है? T plus two. क्वेश्चन के अंदर भी आपको क्या मिलेगा? टी प्लस टू। टी का मतलब ट्रांजेक्शन डेट, प्लस टू का मतलब दो दिन के बाद डिलीवरी। अगर मंडे में ट्रेड हुई तो, मंडे ट्रेड हुई तो टू डेज ऐड कर दो, ठीक है। तो क्या होगा बताइए? वेंसडे को आपको मिलेगा, लेकिन आपको ऐसा भी हो सकता है एम प्लस वन डे, तो क्या बन जाएगा बताइए? ट्यूसडे को। तो जो एक्सचेंज की जो डिलीवरी होती है ना, वो हमेशा कुछ टाइम के बाद होती है, क्योंकि वहां पे पूरे दिन की ट्रांजैक्शन को नेट ऑफ करके फिर ये देखते हैं कि कितने को लेना बनता है, कितने को देना बनता है। एक्सचेंज स्पॉट में कौन अलाउड है? Big player. रिटेलर अलाउड है कि नहीं है? नहीं है। रिटेलर कहाँ जाएगा? ओटीसी में। ओटीसी की डिलीवरी कैसा होता है? इमीडिएट। उसमें कोई पूरा दिन की ट्रांजैक्शन को नेट ऑफ नहीं किया जाता है। अभी डॉलर खरीदने जाओ, अभी डॉलर ले लो, अभी डॉलर बेचने जाओ, अभी बेच दो, इमीडिएट। समझ में आ गए? तो यही चीज कुछ यहाँ पे लिख के दिया है कि अगर ओटीसी में कोई स्पॉट ट्रांजैक्शन हो रहा है तो इमीडिएट डिलीवरी होगी, ठीक है। अगर एक्सचेंज में हो रही है तो टी प्लस वन या टी प्लस टू, जो आपको क्वेश्चन लिख के देंगे, कुछ कहना चाह रहे हो, जो आपको लिख के देंगे उसके बेसिस पे जाओगे।
सिर्फ बिग प्लेयर्स क्या है इसमें अलाउड है, जैसे Indian Oil Corporation, Infosys, central bank, even central bank भी पार्टिसिपेट करता है उसमें, आरबीआई भी पार्टिसिपेट करेगा, वो खुद अपना करेंसी बेचेगा, खुद अपना करेंसी खरीदेगा। इसीलिए आरबीआई को डर्टी रेगुलेटर भी बोलते हैं, डर्टी रेगुलेटर। रेगुलेट भी करता है और पार्टिसिपेट भी करता है, खुद खरीदता बेचता भी है और दूसरे को खरीदने बेचने के लिए रेगुलेट भी करता है, इसलिए कहते हैं गंदे प्लेयर है, रेगुलेट भी करेगा और खुद भी पार्टिसिपेट करेगा। हाँ, कुछ कहना चाह रहे हो?
बड़े इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं।
हम्म, करेगा नहीं, क्यों नहीं करेगा? वो हमेशा कोई, वो कैसे, आप मुझे बताइए, इन्फोसिस को अगर लगता है कि हमें डॉलर खरीदना बेचना है, आप मुझे बताइए, एक मैंने एग्जांपल दिया था जब 2013 में, 2013 में, जब इस सेम डे जब एकदम से मार्केट में क्या हुई थी, डॉलर की प्राइस बढ़ी थी, तो रात को अनाउंस किया था आके, न्यूज वगैरह नहीं दिखाया क्योंकि थोड़ा टाइम है हमारे पास का, मैंने तो पुराने न्यूज वगैरह सारा रखा, हमने प्ले करके दिखाते हैं, तो उसमें आपको देखना एक ही, एक ही अनाउंसमेंट आई बस, आईओसी भाई साहब, मतलब जितने भी अ, क्या कहते हैं ऑयल मार्केटिंग कंपनी है, सबको गायब कर दिया सीन से। कहते हैं कि तुम्हें मार्केट में लड़ने की जरूरत नहीं है, तुम्हें डॉलर चाहिए ना, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें दे रहा हूँ। अगर लड़ोगे मार्केट में तो क्या हो जाएगा बताइए, डिमांड बढ़ेगी, तो डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस बढ़ेगी बढ़ेगी, और उनको प्राइस क्या करना था, कंट्रोल करना था, एक प्लेयर को बाहर निकाल दिया, तो निकल जा भाई। ओएमसी के लिए वो अनाउंसमेंट था क्योंकि ज़्यादा इंपोर्टर यही था, इन लोगों को जरूरत भी नहीं था उतना खरीदने के लिए, वो तो खुश हो रहे थे। समझ में आ गई बात? तो इसको प्लेयर को निकाल दिया। तो अब आप मुझे बताइए, ये प्लेयर निकालने का क्या मतलब, वो भी तो पार्टिसिपेट करता है
इंडिविजुअल मतलब
इंडिविजुअल हमारे जैसे। आप बोलो कि हम भी करना है तो हाँ कर लो, आप अगर उस क्राइटेरिया को मीट करोगे जो आरबीआई की गाइडलाइंस के मुताबिक है, आपको भी लगता है कि हम भी एक बिजनेस चला रहे हैं, हमें भी उसमें पार्टिसिपेट करना है, बड़ा अमाउंट है, कर सकते हो इवन आज के डेट पे। अब मैं देखो इतना डिटेल में जाना नहीं चाह रहा ना, क्योंकि टाइम भी हमारे पास लिमिटेशन है ना, क्योंकि ज़्यादा जाएंगे फिर ज़्यादा टाइम लगेगा, वो फिर जस्टिफिएबल नहीं है ना, क्योंकि जो ऑब्जेक्टिव से हमने क्लास शुरू किया उसी ऑब्जेक्टिव में स्ट्रिक्ट रहना है। जैसे आज चले जाइए कनॉट प्लेस में, आप देखना जनपथ में, जनपथ में पहुंचो, बहुत सारे आपको वो थोड़ा छोटे छोटे से शॉप लगा के बैठे हैं सारे, और सारे आइटम्स वगैरह जो दिखेंगे ना, थोड़ा सा यूनिक यूनिक टाइप का दिखेगा। और देखना हर एक शॉप पे आपको वो लगा रहेगा बोर्ड पे कि वो भी करेंसी एक्सेप्ट करता है। आप मुझे बताइए वो करेंसी डायरेक्टली कैसे एक्सेप्ट कर रहा है, सोच के देखो। ओटीसी है वो, लेकिन उन सबको परमिशन मिला हुआ है एक्सेप्ट करने के लिए, सबने फेडई से परमिशन ले रखा है। आज के रेट पे जो भी दुकानदार फॉरेन करेंसी एक्सेप्ट करता है ना, उनको वीकली या फोर्टनाइटली रिपोर्ट सबमिट करना होता है फेडई को कि कौन-कौन सी करेंसी एक्सेप्ट किया है, किस-किस डिनोमिनेशन में किया है, वो करेंसी कब बैंक में जमा कर दिया, क्योंकि उनके पास फॉरेन करेंसी अकाउंट होते हैं और वो आप ज़्यादा दिन होल्ड नहीं कर सकते हो, सफिशिएंट टाइम फ्रेम के अंदर आपको डिपॉजिट करना पड़ जाता है। कहाँ पे? बैंक में। आपने अगर कस्टमर से कोई फॉरेन करेंसी एक्सेप्ट किया, मान लीजिए आप एक शॉपकीपर हो, फॉरेन करेंसी एक्सेप्ट करने के लिए आपको अलाउ करना है ना, तो पहले जाके परमिशन लीजिए किससे? फेडई से, वहाँ के उसके लिए फेडई रिस्पॉन्सिबल है। फिर उसके बाद आप उस पैसे को बैंक में डिपॉजिट करिए और वो रिपोर्ट सबमिट कीजिए किसको?
फेडाई को। तो इसका मतलब बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन है। आप भी करना चाहते हो पार्टिसिपेट हो जाएगा, बस आपको करना क्या है बताइए, उसकी गाइडलाइंस को फॉलो करके उसके प्लेटफॉर्म पे जाना है। जैसे अभी आज अगर आप ट्रेजरी बिल पे अगर आप अकाउंट ट्रेड करना चाह रहे हो, हो जाएगा। आरबीआई रिटेल डायरेक्ट एक अकाउंट ओपन करिए, जैसे डीमैट अकाउंट ओपन करते हो वैसे ही करते, मेरा है मेरे पास, ठीक है। तो वो चीज़ है। <clears throat> ये मंडे बाई करेंगे डॉलर ऑन एक्सचेंज, तो डिलीवरी जो होगा ना डॉलर का take place on T plus one होगा तो ट्यूसडे और टी प्लस टू होगा तो वेंसडे। फॉरवर्ड और फ्यूचर ट्रांजेक्शन होता है, इसमें देखो ध्यान से सुनना आप। चलिए फॉरवर्ड ट्रांजेक्शन में क्या होते होंगे पीछे से बताएंगे। फॉरवर्ड या फ्यूचर क्या होता है बताइए, क्या नाम दिया मैंने? फॉरवर्ड, यानी कि रेट आज तय करेंगे, ठीक है, रेट आज हमने तय किया, डिलीवरी कब होगा? फ्यूचर में। तो बोलोगे टी प्लस वन में भी तो यही हो रहा था ना, हाँ, बस टी प्लस वन या टी प्लस टू को बढ़ा दो। अगर आप टी प्लस टू बढ़ाना चाहते हो, आप कहते हो टी प्लस वन मंथ होना चाहिए, वाओ कितना मजा आ जाता है। बोलोगे वाओ क्यों हो गया इसमें, है ना, रेट आज तय हो जाएगी, डील अभी कंफर्म हो गया, रेट आज तय हो गई, बस डिलीवरी कब होगा? एक महीने बाद, यानी यहाँ पे वन मंथ बाद है। अगर मैं टी प्लस टू मंथ ले लूं तो दो महीने बाद डिलीवरी होगी। रेट कब तय हो चुका है? आज। तो पैसे भी आज दे देना है क्या? नहीं, जब डिलीवरी होगा तब पैसे देंगे ना, मतलब आपको डॉलर जब आएगा तब रुपीज दोगे आप। क्लियर यहाँ तक? तो मुझे बताइए अच्छी बात है या नहीं है? अच्छा बात है। तो इसके लिए अलग विंडो होता है। विंडो मतलब बोली जो लगने वाले जो एक प्लेटफॉर्म होते हैं ना, वो अलग अलग मिलेगा आपको। इसको बोलते हैं फॉरवर्ड। लेकिन ये बैंक में करोगे तो फॉरवर्ड, और अगर एनएससी में करोगे तो एक्सचेंज। एनएससी में करेंगे तो एक्सचेंज। एनएससी में होता है ये, हाँ। करेंसी के लिए टी प्लस वन ईयर तक अलाउड है आपका। करेंसी के लिए इंडिया में, इंडिया में, नेपाल में अलाउड है टी प्लस सिक्स मंथ। नेपाल में T plus six month allowed है, इंडिया में टी प्लस वन ईयर अलाउड है, क्योंकि वहां पे उनके फॉरेन करेंसी के जो एक्ट है उसके अंदर सिक्स मंथ के अंदर कहते हैं सारे के सारे अमाउंट रिपैट्रिएट हो जाना चाहिए, ठीक है। रिपैट्रिएट जैसे आप मान लीजिए एक्सपोर्ट किए हो तो यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन है फेमा के अंदर कि एक साल से ज़्यादा का क्रेडिट नहीं दे सकते किसी को आप। एक साल के अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, पैसे लाना ही पड़ेगा, तो ठीक है, इसीलिए one T plus one year चलता है। तो ये ट्रांजेक्शन दोनों जगह होता है, एक्सचेंज में भी ओटीसी में भी। तो बैंक में जाओगे तो डिलीवरी होगी और एक्सचेंज में जाओगे तो डिलीवरी नहीं होगी। तो ये रूल है, अब ये रूल तो पढ़ना पड़ेगा ना। एनएससी में डॉलर की डिलीवरी नहीं होता है, कोई भी करेंसी की डिलीवरी नहीं होती, चार करेंसी ट्रेड होता है, ये देखो। और जो चीज अगर आपको यहां पर ट्रेड होगी तो उसको फ्यूचर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ्यूचर। और अगर ये ओटीसी में होगी तो फॉरवर्ड। फॉरवर्ड में और फ्यूचर, फॉरवर्ड मतलब आगे का, फ्यूचर मतलब आगे का।
अगर टी प्लस वन ईयर हो जाए, टी प्लस सिक्स मंथ हो जाए, टी प्लस थ्री डेज भी अगर हो गया ना, तो फॉरवर्ड और फ्यूचर हो जाएगा। क्लियर है यहां तक? Even T plus one day भी हो गया अगर इसमें, तो भी वो फ्यूचर ही है, क्योंकि हमने विंडो अलग सेलेक्ट किया है ना। ध्यान से देखो, कल डिलीवरी होने वाले भी यहाँ फ्यूचर हो सकता है, कल डिलीवरी होने वाले फ्यूचर भी हो सकता है। क्लियर यहाँ तक? फ्यूचर कहाँ ट्रेड होता है? एनएससी में, एक्सचेंज में। फॉरवर्ड कहाँ ट्रेड होता है? ओटीसी में। चार मार्क्स का डिफरेंस भी आता है। हम बोलते हैं सारे फ्यूचर, सारे फ्यूचर के ट्रांजैक्शन जो वन टू वन डील हो बैंक में, वो क्या हो गया? फॉरवर्ड। सारे फ्यूचर जो ओटीसी में ट्रेड होता है वो हो गया फॉरवर्ड, और सारे फॉरवर्ड ट्रांजैक्शन जो एक्सचेंज में होता है उसको बोला जाता है फ्यूचर। यानी कि फ्यूचर में और फॉरवर्ड में एक मेजर डिफरेंस है सिर्फ मार्केट की। ट्रांजैक्शन वही है, कॉन्सेप्ट वही है, बस सिर्फ मार्केट बदल जाता है। एक वन टू वन डील होता है, एक एक्सचेंज में डील होता है। एक्सचेंज में बोली लगता है, वन टू वन जो बैंक में जाते हैं तो वन टू वन डील होता है। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ, मान लीजिए मैंने यूएसडी आईएनआर लिखा, ध्यान से सुनते रहिएगा, यूएसडी आईएनआर। यहाँ पे मैंने लिखा, मैंने कर दिया फ्यूचर, करेंसी का फ्यूचर, ठीक है। तो बहुत सारे करेंसी फ्यूचर मिलेंगे, जिसमें से मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे करेंसी सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए कितने करेंसी आपको स्क्रीन पे दिख रही है, चार करेंसी, यूएसडी, जीबीपी, ईयूआर, जेपीवाई। चार करेंसी जो बहुत ज्यादा पॉपुलर है वही चार करेंसी यहाँ पे ट्रेड होता है। ये देखो ना, आईएनआर पे क्लिक किया तो चार करेंसी दिख रही है ना आपको, ठीक है। आप किसको ट्रेड करना चाह रहे हो? चलो एक मिनट के लिए हमने यूएसडी ही रहने दिया। अब कहते बताओ कब की सेटलमेंट चाहते हो आप? हम कहते ये रहा, देखो ध्यान से कितने सारे हैं, बहुत सारे हैं। आप लास्ट ट्रेड देख लो, आप कब की एक्सपायरी दिख रहा है आपको लास्ट में, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ दिसंबर, मतलब दिसंबर एंड। अब बोलोगे ट्वेंटी सेवन ही क्यों है, हर जगह ट्वेंटी सेवन क्यों नहीं है, अक्टूबर में तो ट्वेंटी नाइन दिख रही है, विजिबल है ना। अक्टूबर में ट्वेंटी सेवन क्यों नहीं है, सितंबर में ट्वेंटी सेवन क्यों नहीं है, वो छोड़ो आप, नहीं सैटरडे संडे की भी नहीं है, इसमें होता है लास्ट, नहीं लास्ट थर्सडे पहले की कहानी थी, सब बदल चुकी है अब। वो भी करेंसी में लास्ट थर्सडे कभी नहीं होता था। अब लास्ट थर्सडे जो बच गई है ना सिर्फ, अब वो सिर्फ बच गई है निफ्टी के लिए और स्टॉक के फ्यूचर के लिए।
इसमें चलता है third last working day, third last working day of each month. समझ में आ गया बात? तो आप देख लेना, उसमें से काउंट करना थर्ड लास्ट वर्किंग डे कहाँ जाता है, वो जाकर आपका मैच हो जाएगा। जैसे आपका दिसंबर की बात करें, ये रहा, यानी कि ये आपका कितने दिन हो गया, देखो अभी हम कहाँ स्टैंड करते हैं, जनवरी 2024 में, और ये देखो दिसंबर 2024, कितने दिन आगे की है ये, वन ईयर आगे का है। रेट कब तय होगा? आज। कितने में तय होगा? लड़ो जाके यहाँ पे, ये लो एक्सचेंज है ना, लड़ना पड़ेगा यहाँ पे आपको, ये लड़ो। बट एक चीज ध्यान रखना, स्पॉट से आपको फ्यूचर की रेट अलग दिखेगा। देखो आरबीआई की रेफरेंस रेट नीचे लिखा होगा आपका कहीं पे, कहाँ पे जी, यहीं कहीं पे लिखा होगा, नहीं लिखा है कोई बात नहीं, नहीं लिखा है तो देख लेंगे। ये रहा, ये आरबीआई का रेफरेंस रेट, ये जो दिख रहा है ना आपको यूएसडी आईएनआर वन दिख रहा है ना आपको, ये ये आरबीआई का रेफरेंस रेट है। वो लोग कैसे पता चला, मैं आपको दोबारा ओपन करके दिखा देता हूँ दूसरे विंडो पे। ये लो एनएससी पे गया मैं, और यहाँ पे क्या करना है बताइए, रेफरेंस रेट पे क्लिक करना है मुझे। रेफरेंस रेट पे देखो कितने का रेट दिख रहा है, 83.1155 दिख रहा है। अभी कि उस पर कितना दिख रहा था, 83.1155 दिख रहा था, देखना ये आरबीआई का रेफरेंस रेट था। तो आरबीआई का रेफरेंस रेट 83 है, लेकिन वन ईयर आगे का रेट कितना चल रहा है, इतने पे लोग बोली लगा रहे हैं। क्यों इतना पे बोली लगा रहे हैं बताना? टाइम वैल्यू, बिल्कुल सही, क्योंकि आज मैं रेट फिक्स कर रहा हूं, डिलीवरी लूंगा एक साल के बाद, तो एक साल जो मेरे को टाइम मिला है उसकी टाइम वैल्यू नहीं आना चाहिए। मान लीजिए कोई सामान ये आज फाइव हंड्रेड रुपीज का है, वन ईयर बाद का सामान है फाइव हंड्रेड का नहीं होगा, यहाँ इन्फ्लेशन भी आता है। अगर फाइव परसेंट का इन्फ्लेशन हो तो इसकी प्राइस एक साल बाद कितनी होनी चाहिए, five hundred plus five percent, four twenty, sorry five hundred plus five percent, five, ये क्या चल रहा है भाई, थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ क्या, फाइव ट्वेंटी फाइव है ना। तो ये जो फाइव ट्वेंटी फाइव है वो वन ईयर बाद के रेट बन जाएगा। तो रेट होता है वन ईयर बाद के लिए, लेकिन रेट फिक्स कब होता है, आज। तो एक चीज हमेशा क्या याद रखेंगे फॉरेक्स के लिए, फॉरवर्ड के अंदर। तो अब देखिए इसमें ये जो 48 का रेट है, तो अब ये कैसे कैलकुलेट करेंगे वो मैं बताऊंगा अभी, जस्ट इसके बाद में बताऊंगा कि कैलकुलेशन कैसे करना है। टाइम वैल्यू बस एडजस्टमेंट होती है, लेकिन करेंसी के अंदर टाइम वैल्यू के एडजस्टमेंट में थोड़ा बदल जाता है। बदल क्यों जाता है, इसमें टाइम वैल्यू एडजस्ट करना बहुत आसान है, ठीक है, इसमें टाइम वैल्यू एडजस्ट करना आसान है, लेकिन करेंसी के अंदर टाइम वैल्यू एडजस्ट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। वो मैं बताऊंगा इंटरेस्ट रेट पैरिटी थ्योरी के नाम से। क्या बोलेंगे उसको, इंटरेस्ट रेट पैरिटी, आईआरपीटी। क्योंकि दो कंट्री के इंटरेस्ट रेट को मैच करा के हम लोग क्या करते हैं, वहां पे पैरिटी पे लाके तब हम एक्सचेंज रेट निकालते हैं। कैलकुलेशन में भी बताता हूँ जस्ट थोड़ा देर बाद। बस पहले ये समझ जाओ कि इस रेट का मतलब क्या है। रेट कब फिक्स करना पड़ेगा, आज, डिलीवरी कब होगी, फ्यूचर में। लेकिन एक्सचेंज में डिलीवरी होता कि नहीं होता, यहाँ पे अगर यहाँ पे ट्रेड करोगे तो एक्सचेंज में डिलीवरी होता ही नहीं है, पहली बात। लेकिन यही काम कहाँ करने जाओगे, बैंक में, तो आपको डिलीवरी होगा। कितने रेट पे, जो आज तय करोगे। कब डिलीवरी होगी, वन ईयर के बाद। क्या बोलेंगे उस ट्रांजेक्शन को, फॉरवर्ड। इस ट्रांजेक्शन को क्या बोलेंगे? फ्यूचर। दोनों में डिफरेंस क्या है? लॉजिकली कोई डिफरेंस नहीं है, रूल की डिफरेंस है। यहाँ के रूल अलग चलता है, बैंक के रूल अलग चलता है। बैंक आपको वन टू वन डील करता है, इसीलिए आपके हैसियत को वो अपने आप से हिसाब से जब जज करेगा। क्या पता एक साल बाद आप भाग जाओगे। यहाँ पे किसी को हैसियत को जज नहीं करना है, पहले सिक्योरिटी मनी देना है तब काम करना है। बैंक में जाओगे कोई सिक्योरिटी मनी की जरूरत नहीं है। समझ में आई कुछ बात? आप मुझे बताइए, बैंक में जाते हो लोन लेने, पार्शलिटी करेगा वो बैंक वाले, आपके बहुत सारे डॉक्यूमेंट ढूंढेंगे, अंबानी चले जाएंगे उसको डॉक्यूमेंट ही नहीं ढूंढेगा। उसकी मार्केट में क्या है, मतलब ढूंढेंगे उसके अपने हिसाब से ढूंढेंगे, हमारे को अपने हिसाब से ढूंढेंगे। मतलब क्या अलग अलग पर्सन वाइज क्या होता है, वहां पे रूल अलग चलता है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, अंबानी भी जाए तब भी उसके लिए वही रूल है, और हम भी जाए तब भी हमारे लिए वही रूल है। रूल क्या है भाई, अभी सिक्योरिटी मनी दो। आप बोलोगे किस बात का सिक्योरिटी मनी दो? भागना नहीं है आपको, शर्त लगाए हो तो डिलीवरी तो लोगे ना, बीच में भाग गए तो, तो अच्छा ये बात है, तो कहते हैं हाँ, जो बायर है उसको भी सिक्योरिटी मनी लूंगा और सेलर को भी सिक्योरिटी मनी लूंगा। वो सिक्योरिटी मनी, एडवांस मनी को मार्केट के लैंग्वेज में मार्जिन बोला जाता है। क्या बोलते हैं? मार्जिन। जब भी बोले कि मार्जिन तो समझ आना एक्सचेंज की लैंग्वेज है। आप मुझे बताओ, स्टार्टिंग में भी तो वन टू थ्री पढ़ा ना आपने, इसको बोलते हैं वन, इसको बोलते हैं फाइव, ये सब तो पढ़ा ना बचपन में। तो वैसे ही आपको अब ये पढ़ना पड़ेगा कि मार्केट में सिक्योरिटी मनी, एडवांस मनी जो आज देते हैं, डिलीवरी हम फ्यूचर में लेंगे, तो यहाँ तो डिलीवरी नहीं होगा, तो यहाँ पे सेटलमेंट कैसे होगा फिर? डिफरेंशियल। बोलोगे डिफरेंशियल कैसे? आपने तय किया कि मान लीजिए 85 मान लेते हैं इसको, 85 में बाई करना है, लेकिन मार्केट में रेट हो गया 90 का, तो आपको मिलेगा कितने में? 85 में। लेकिन रेट कितना चल रहा है? 90। तो बोलता है कोई बात नहीं, 5 रुपये ले लो, हम मान लेंगे कि आपको दे दिया 85 में। 90 का सामान कितने में देना है? आपने बाई किया, रेट तय किया 85, मान लो 85 ही रहा ना, उधर दिख रहा है ना, इसे थोड़ा ऊपर कर दिया मैंने, 85 पे रेट तय कर लिया। तो मैं मान लीजिए सेलर हूँ, तो मुझे तो डॉलर देने पड़ेंगे ना आपको। अब यहाँ तो डिलीवरी होता नहीं है, तो क्या करेंगे बताओ? थोड़ा जल्दी डिफरेंशियल सेटलमेंट करेंगे। इसकी ज़्यादा रूल्स एंड रेगुलेशन हम आपको पढ़ाएंगे कहाँ पे? डेरिवेटिव चैप्टर में। इसका मतलब फॉरेक्स के अंदर फ्यूचर की जो ट्रांजैक्शन है वो हम यहाँ पे स्किप कर रहे हैं। अब समझ में आ गई बात? फॉरेक्स की जो फ्यूचर वाले ट्रांजैक्शन है, आप बुक में जाओगे तो फ्यूचर भी आपको बुक के अंदर फॉरेक्स में ही मिलेगा। हम आपको फॉरेक्स में नहीं करा रहे, हम कहाँ कराएंगे? डेरिवेटिव, क्योंकि पहले रूल्स एंड रेगुलेशन पता होना चाहिए। अब या तो फिर मुझे डेरिवेटिव यहाँ पढ़ाने पड़ जाएंगे, समझ में आ गया? तो हम क्या करते हैं, सीक्वेंस में पढ़ पढ़ते हैं, हर चीजों को एक सही तरीके से अरेंज करते हैं। जब हम डेरिवेटिव पढ़ ले तो हम फ्यूचर की ट्रांजेक्शन करेंगे, तो फ्यूचर की ट्रांजेक्शन सिर्फ करेंसी के लिए क्यों करेंगे? फिर हम फिर स्टॉक के लिए भी तो करेंगे ना, फिर कमोडिटी की भी फ्यूचर करेंगे, सब एक साथ करेंगे फ्यूचर सारे हम। नहीं तो यहाँ पे क्या करना होगा, डेरिवेटिव भी बीच में घुसाने पड़ेंगे, वो गलत काम हम नहीं करते, हम डेरिवेटिव वाले क्वेश्चन ही आगे करते हैं। समझ में आ गया? तो जब आप डेरिवेटिव में जाओगे ना यहाँ पे, तो ये देखिए मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे मैंने एक अलग सीरीज रखा है डेरिवेटिव में। ये आ गया म्यूचुअल फंड, ये आ गया डेरिवेटिव। डेरिवेटिव में देखिए यूनिट वन, यूनिट टू, ये रहा यूनिट थ्री। ये देखिए करेंसी का ऑप्शन और करेंसी का फ्यूचर, ये क्वेश्चन आपके बुक में स्टडी मैट में CA वाले हो, सीएमए वाले हो, कैप थ्री वाले हो, सबको ये मिलेगा फॉरेक्स के अंदर। हमने फॉरेक्स का उन सारे क्वेश्चन को हटा दिया, ये फॉरेक्स की क्वेश्चन है। देख रहे हो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, करेंसी फ्यूचर, देखो फॉरवर्ड भी कर रहे हैं, करेंसी फ्यूचर भी कर रहे हैं, देखो दोनों में डिफरेंस है कुछ कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन की, और एक ऑप्शन भी कर, नो हेजिंग भी करेंगे। तो इस तरीके के जो भी ट्रांजेक्शन वगैरह ये बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं, ये हालत खराब करते हैं बच्चों को। इस बार भी आए थे इस क्वेश्चन एग्जाम में, ठीक है। तो ये क्वेश्चन से सॉल्व नहीं होता है। ये किन बच्चों से सॉल्व नहीं होता है? जिनको फॉरेक्स में प्रॉब्लम होगा उनसे भी सॉल्व नहीं होगा, और जिनको डेरिवेटिव में प्रॉब्लम होगा उनसे भी सॉल्व नहीं होगा, क्योंकि ये दोनों की मिक्सचर है। कुछ बच्चे फॉरेक्स छोड़ देते, डेरिवेटिव पढ़ लेते, तब भी नहीं बनेगा। कुछ बच्चे डेरिवेटिव छोड़ देते, फॉरेक्स पढ़ लेते, तब भी नहीं बनेगा। इसमें क्या चाहिए आपको? दोनों चाहिए। जो दोनों में एक्सपर्ट हो यही बनेगा। तो ये थोड़ा सा, थोड़ा सा ज्यादा डिफिकल्ट बन जाता है ये। तो इस सीरीज को हम बाद में पढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए तो एक काम करते हैं, इसको हम थोड़ा सा स्किप करते हैं। अब लॉजिकली दोनों सेम है, इतना बस समझ आओ। फ्यूचर एंड फॉरवर्ड दोनों क्या है बताइए? लॉजिकली सेम है। फॉरवर्ड कहाँ करना पड़ेगा? बैंक में। फ्यूचर कहाँ होगा? एक्सचेंज में। एक्सचेंज में डिलीवरी होता नहीं होता? नहीं होता। ओटीसी में होता कि नहीं होता? होता। लेकिन वो किसके लिए अलाउड है? Big player. हमारे जैसे लोग लड़ के डॉलर खरीद बेच नहीं सकते। खरीदना बेचना है कहाँ जाना पड़ेगा? बैंक में। इमीडिएट एक हाथ दो एक हाथ लो। एक्सचेंज की रूल बहुत अलग चलता है, तो एक्सचेंज के रूल्स एंड रेगुलेशन हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ओके, आ, कहाँ थे हम लोग, कहाँ थे हम लोग, कहाँ तो हम लोग ये चीज। अब ये प्राइस जो है ये कैसे निकालें अब, ठीक है अभी बताते हैं। चलो रीड करना शुरू करते हैं। इधर हम लोग कहाँ थे, कहाँ थे, कहाँ थे, यहाँ थे। फॉरवर्ड हो या फ्यूचर हो, आज रेट तय करते हैं। मिस्टर ए ने अग्री किया बाई करने के लिए, बैंक ने अग्री करना सेल करने के लिए। मान लीजिए रेट तय कर लिया, कितने का बताइए, 85 का। अब क्या होता है देखो, थ्री मंथ का मान लीजिए ट्रांजेक्शन था, अगर थ्री मंथ बाद का ट्रांजेक्शन था तो रेट आज तय होगी, ये कॉन्ट्रैक्ट है, आज शर्त ही तो लगा ना। आप देखिए इसको फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट भी बोल सकते हैं, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट भी बोल सकते हैं। बैंक में हुआ फॉरवर्ड, एक्सचेंज में हुआ फ्यूचर। मिस्टर ए कौन था बताइए? बायर। ये इसको बाई करना पड़ेगा डॉलर, और देगा क्या बताइए? 85। चाहे रेट कुछ भी हो जाए, यहाँ पे रेट 90 हो जाए या कुछ भी हो जाए, डजेंट मैटर। तो देखो कहाँ पे लिखा होगा कहीं पे, इट डजेंट मैटर।
अच्छा चलो, कुछ भी रेट हो जाए आपको इतने पर डिलीवरी होगा, बस सिंपल एक लाइन। अब आइए आ गया, today's contract for future settlement on OTC. अच्छा रीड नहीं करना, आप लोग रीड करते रहिएगा, बस ये मैं रीड करा देता हूँ। इन इंडिया वन ईयर तक के लिए मिलता है, इन नेपाल कितने दिन के लिए मिलता है? सिक्स मंथ के लिए। इससे ज़्यादा मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं, मैं नोट पढ़वा देता हूँ। We will calculate fair forward rate, fair future rate later on using IRPT या PPPT। इन्फ्लेशन को यूज करके भी फॉरवर्ड फॉरकास्ट करते हैं, जिसको बोलते हैं purchasing power parity. Future contract, future transaction is derivative instrument and we will discuss it in details. कब बताइए? डेरिवेटिव चैप्टर में। किसकी बात हो रही है? फ्यूचर की। फॉरवर्ड हम यहाँ पढ़ लेंगे। ओके, अब आती है परसेंटेज प्रीमियम डिस्काउंट की कहानी। चलिए एक काम करते हैं, अभी तक परसेंटेज में हमने डिस्कशन नहीं किया था, अब क्या हो रहा है देखिए यहाँ पे।
सर कल क्लास है ना?
कल आ, हाँ कल कर लेंगे, है ना। वैसे कुछ लोग कह रहे कि सर थोड़ा सा दिक्कत है संडे संडे, क्योंकि फैमिली में मतलब जो भी है अब वो सब क्या यहाँ बताना है ना, तो संडे को थोड़ा सा ऑफ कर दीजिए, तो मुझे लगा थोड़ा लेट हो जाएगा, तो एक काम कर लेंगे, बैलेंस कर लेंगे, ठीक है, दोनों की बात रख लेते हैं, ऑल्टरनेट संडे संडे छुट्टी कर देंगे, उनकी भी कुछ बात हो गई, इधर भी हो जाएगा, ठीक है। तो हर संडे छुट्टी नहीं करेंगे,
मतलब मार्च तक कंप्लीट
मार्च तक तो हो ही जाएगा, उससे पहले कैसे जाए, उसके आगे जाने का तो मतलब ही नहीं बनता है ना, उससे पहले ही करना है। बिल्कुल सही बोल रहे हो आप। वैसे तो हम अगर संडे संडे करें तो प्रोबेबिलिटी पॉसिबिलिटी है कि शायद फरवरी मिड तक ही हो जाए, है ना। चल अभी क्या चल रहा
सर
है, सॉरी सॉरी फरवरी नहीं, आ, मतलब मार्च मिड तक, है ना, मार्च मिड तक, हाँ मार्च मिड मिड तक होता है, ठीक है, देख लेंगे, अभी तो देख लेंगे कैसे करना है ना। तो मैंने प्लान किया कि ठीक है एक ऑल्टरनेट संडे को हो सकता है तो कर लेंगे, थोड़ा सा उनकी बात रख दो, है ना। मान लीजिए कोई इतना मेहनत कर रहे, बहुत दिनों के बाद गैप शुरू कर रहे, कह रहे बच्चे वगैरह है घर पे, मैरिड है, तो थोड़ा सा उस चीज़ों के लिए तो है ना, तो चलो ठीक है, मतलब कुछ गैप के बाद कुछ लोग जो है ना स्टार्ट करें, अभी मैरिड है, बच्चे वगैरह है, तो थोड़ा सा संडे अगर मिल जाए तो थोड़ा सा बच्चों के साथ टाइम स्पेंड हो जाता है, स्कूल होती है बाकी टाइम पे, तो मतलब चलो ठीक है आपकी बात भी सुन लेते हैं, तो अल्टरनेट संडे में कर लेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसलिए मैंने ग्रुप पे पोल भी कराया था, वैसे तो मैक्सिमम आप लोगों ने बोला कि नहीं करे छुट्टी, है ना, चलो ठीक है, उन लोगों को भी थोड़ा सा बात रख देंगे, मतलब मार्च से पहले ही ख़त्म करने का हमारा टारगेट रहेगा, नहीं होगा तो डेली के बेसिस पे क्या कर लेंगे, थोड़ा सा बढ़ा लेंगे टाइम। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग, कहाँ थे अभी बात कर रहे थे कुछ परसेंटेज प्रीमियम डिस्काउंट, इसको समझ लीजिए। देखिए डॉलर वन जो है ना, suppose rupees rupee eighty five, dollar one equal to rupee मान लीजिए नाइन्टी है, ये आज का रेट है, आज का, और ये है सपोज कीजिए सिक्स मंथ का फॉरवर्ड रेट है।
ठीक है, मैंने ऐसे ले लिया, थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा करके ले लिया। अब मैं अगर यहाँ पे बोलूँ परसेंटेज प्रीमियम की बात करूँ, है ना, तो आप मुझे बताइए परसेंटेज प्रीमियम कितना होगा, सोच के बताओ। 90 माइनस 85, क्योंकि 5 रुपये महंगा हो रहा है ना, तो कहाँ से महंगा हो रहा है, 85 से हो रहा है, 85 पे जाएगा, मल्टीप्लाई बाय 100, कितना आ गया 5.88%। क्या एक फार्मूला का शेप दे दे, दे देते, क्या बताइए, forward rate minus spot rate divided by spot rate multiply by 100। लेकिन ध्यान रखना ये 6 मंथ का है। हम नॉर्मली कभी भी प्रीमियम डिस्काउंट किसी को कोट करते हैं तो एनुअल कोट करते हैं। तो एनुअल कैसे होगा बताइए, 12 डिवाइडेड बाई 6, है ना, तो इससे आपका वैल्यू आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाई 12 डिवाइडेड बाई 6 करोगे तो 2 टाइम्स हो जाएगा, तो 5.88 मल्टीप्लाई बाई 2, ये आपका आ गया कितना, 11.76%। इतने परसेंट का प्रीमियम जा रहा है। आप यहाँ पे देखोगे ना तो रुपी आपका डिस्काउंट पे है, है ना, कितने डिस्काउंट पे कोई बता सकते हैं? रुपी का डिस्काउंट बताओ थोड़ा जल्दी से, रुपी का डिस्काउंट कितना है, याद रखना। रुपी के डिस्काउंट अगर बोलना है <clears throat> तो रुपी का रेट होना चाहिए, तभी जाके आपको लॉजिकली समझ आएगा, है ना। तो एक काम करते हैं, रुपीज वन का आज का रेट लिखते हैं, तो क्या आएगा देखो, वन डिवाइडेड बाई एटी फाइव, मेरे हिसाब से zero point zero one one seven six four seven, मैंने जानबूझ के ज़्यादा डिजिट रखा है ताकि उसमें डेसिमल में डिफरेंसेस ना आए निकालने का। ये कौन सी रेट है, स्पॉट रेट। अब मुझे बताइए रूपी वन का कितना रेट होगा डॉलर टर्म में, डॉलर वन डिवाइडेड बाई नाइन्टी, ये आ जाएगा आपका zero point zero one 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 one, ठीक है। ये कौन सी रेट है, 6 मंथ का फॉरवर्ड रेट। एक काम करो ना, क्यों अभी 6 मंथ के चक्कर में फंसे हैं हम लोग, ठीक है, चलने दो। कितना दिन का बताओ, जाने दो 1 ईयर का सीधा। हमारे को जो चीज़ों पे फोकस करना है उस पर फोकस कर रहे ना, पहले 1 ईयर का रखते हैं अभी फिलहाल, बार बार इसको 6 मंथ से एक साल में कन्वर्ट करते रहो। हाँ जी, ध्यान से सुनना। आप यहाँ पे 1.0117 से 1.0111 पे जा रही है, मतलब ये सस्ता हो रहा है, है ना। और ये पढ़ा भी था, जब एक करेंसी हमारा अप्रिसिएट कर रहा होता है तो दूसरा करेंसी डिप्रिसिएट कर रहा होता है। ओके, कितना परसेंट का अगर डिप्रिसिएशन है, अगर ये चेक करोगे तो अभी भी रेट वही लग रहा है, फार्मूला वही लग रहा है। देखो आप कैसे, ये हो गया फॉरवर्ड रेट, है ना, forward rate minus spot rate, तो बोलोगे तो निगेटिव आ जाएगा। हाँ, तो निगेटिव आ गया मतलब डिप्रिसिएशन, निगेटिव है मतलब सस्ता हो रही है, पॉजिटिव है मतलब महंगा हो रही है। ओके, डिवाइडेड बाय क्या करो बताइए, नहीं स्पॉट जाता है यहाँ पे, स्पॉट ही जाएगा, क्योंकि देखो किसका निकाल रहे हो आप, इसका, ये सस्ता हो रहा है, यहाँ से सस्ता हो रहा है ना, रुपी सस्ता हो रहा है, कहाँ से, कहाँ से, कहाँ से सस्ता हो रहा है? यहाँ से सस्ता होके यहाँ जा रहा है ना, तो स्पॉट ही तो होगा, नहीं बदलेगा, स्पॉट ही रहेगा, क्योंकि हम किसका निकाल रहे हैं, इसका, इसका। अच्छा, यानी कि मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो देखो कितना आ गया, माइनस, दोनों को डिफरेंस लेना जल्दी से, जीरो पॉइंट जीरो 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 कितना जा रहा है, ट्रिपल जीरो के बाद आएगा ना, अच्छा फाइव आ गया, हाँ कितना आ रहा है बताओ, डबल जीरो फाइव ट्रिप, वही तो मैं लिख रहा था, आप लोगों ने तो मुझे ट्रिपल जीरो रखने नहीं दिया मुझे। चलो एक काम करते हैं, आप लोग थक गए हो लगता है, पॉइंट जीरो, अगर मेरे से कैलकुलेशन करवा रहे हो ना तो समझ जाओ कि आप थक गए हो, मेरे को कैलकुलेशन करने ही नहीं देना चाहिए। Point zero one one seven six four seven, energy दिखनी चाहिए, एनर्जी दिख नहीं रही है। सिक्स फाइव थ्री सिक्स, यार है क्या, सही है, ओके। इतना डिवाइडेड बाई कहाँ से लूंगा बताइए, point zero one one seven six four seven multiply by hundred है ना, divided by point zero one one seven six six four seven multiply by hundred, कितना रहे बताइए, फाइव पॉइंट फाइव फाइव परसेंट। अब ये तो कोई नहीं बोल सकते ना कि राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस है, क्योंकि इसीलिए मैंने कितना डिजिट लिया है बताइए। अब इतने डिजिट में कौन सी राउंडिंग ऑफ का डिफरेंस आएगा सोच के बताओ। ये माइनस फाइव पॉइंट फाइव फाइव जा रहा है और ये कितना आया था फाइव पॉइंट एट एट। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि याद रखना कोई भी चीज़ जब महंगा होता है, बहुत आसान सा लॉजिक है इसका। देखो अस्सी रुपये का सामान सौ रुपये पे गया, ध्यान से सुनिएगा, यहां से महंगा होता है, सुन रहे कुछ, यहां से महंगा हो रही है, कितना परसेंट महंगा हो रहा है, और सस्ता यहां से होता है बीस परसेंट। देखो ध्यान से आप, सेम प्राइस है, परसेंटेज अप्रिसिएशन और परसेंटेज डेप्रिसिएशन बदलता है, क्योंकि डाउन जब भी कभी होते हैं ना, बड़े से नीचे आता है और महंगा हमेशा नीचे से ऊपर होता है। आज अगर कोई शेयर नाइन्टी परसेंट टूट जाए और फिर नाइन्टी परसेंट बढ़ जाए, दूर दूर तक लिंक नहीं होता है, नहीं लगता है। आज अगर मान लीजिए एस बैंक चार सौ से टूट के, वैसे आप लोग को स्क्रीन पे चार सौ शायद दिखेगा नहीं, एस बैंक के स्क्रीन पे चार सौ दिखता है शायद, वैसे नहीं चार सौ तो दिखेगा, अठारह उन्नीस सौ नहीं दिखेगा आपको, क्योंकि इसके प्राइस कभी दो हज़ार भी पहुंचा हुआ है। वो क्या हुआ है, फिर स्प्लिट किया हुआ था, तो फिर वो आपको चार्ट पे जो होती है ना कभी दिखता नहीं है, कोई भी जो स्टॉक होगा ना वो चार्ट पे कभी नहीं दिखता है, वो महंगे वाले, क्योंकि वो एडजस्ट कर देते सारे प्राइस को इस तरीके से। तो चार सौ शायद दिखेगा आपको स्क्रीन पे, क्योंकि फोर हंड्रेड शायद उसका स्प्लिट होने के बाद का शेयर प्राइस था एस बैंक का। तो चार सौ से पाँच रुपये पे आ गए, नहीं तो five minus four hundred divided by four hundred multiply by hundred, ninety eight point seven percent गिर गया। पाँच रुपये तक आ चुके थे यस बैंक कभी, चार सौ से कहाँ तक गिर गए? पाँच रुपये। लास्ट शायद प्राइस फाइव रुपये समथिंग पैसे था, छः रुपये तक आए थे वो, ठीक है। उसके बाद से फिर वो बढ़ गए, अभी बीस रुपये के आसपास कुछ चल रहा होगा शायद, चौबीस रुपये चल रहा है। अच्छा, तो ये देखिए, अब एक काम करते हैं, कितने परसेंट टूटा? Ninety eight point seven five percent. बढ़ा देते इसको ninety eight point seven five percent, कितने पे चला जाएगा? दस पे। इसका मतलब सौ परसेंट गिर, नाइन्टी एट परसेंट गिर, नाइन्टी नाइन परसेंट गिरना और नाइन्टी नाइन परसेंट बढ़ना, मतलब मोटा मोटा बोल रहा हूँ मैं, एग्जैक्ट कैलकुलेशन क्या करना है, पाँच से दो गुना कर दिया, खत्म हो गई बात। तो ये परसेंटेज के डिफरेंस होता है, बढ़ने की परसेंटेज हमेशा बड़ा होता है, गिरने की परसेंटेज हमेशा छोटा होता है। नहीं समझे? बढ़ने का परसेंटेज बड़ा होता है, मतलब क्या हो गया देखो, बढ़ने का बढ़ता है छोटे वैल्यू से, इसका परसेंटेज हमेशा क्या होता है ज्यादा। अब एक काम करो, अगर ये पांच रुपये से बढ़ के चार सौ रुपये आ जाए, देखो कितना परसेंट की चेंज आएगी, चेक करो आप। Three ninety five divided by five, हाँ डिनोमिनेटर की फर्क पड़ रहा है, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। देखो अगर यहाँ तक जाना है ना इसको दोबारा seven thousand nine hundred percent इसको ऊपर जाना पड़ेगा, चेक करके देख लो आप, गिरा सिर्फ नाइन्टी एट परसेंट, और अगर उस लेवल पे उसको ऊपर जाना है ना तो सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, मैंने गलत तो नहीं बोला ना कुछ, three ninety five divided by five multiply by hundred, seven thousand nine hundred percent बढ़ने के बाद वो पैरेलल बनेगा। समझ में आ गया बात? तो बढ़ने का परसेंटेज हमेशा ज्यादा होता है क्योंकि डिनोमिनेटर में हम फाइव यूज करते हैं। इसका मतलब एक चीज याद कर लो, दिमाग में सेट कर लो, परसेंटेज प्रीमियम का परसेंटेज हमेशा ज्यादा होगा और परसेंटेज डिप्रिसिएशन का रेट हमेशा छोटा होगा। देखो आप परसेंटेज डिस्काउंट देखिए छोटा है, परसेंटेज प्रीमियम क्या है बताइए, बड़ा है। अभी देखो यहाँ पे ये डिस्काउंट था, देखिए इसका अमाउंट को अमाउंट देखना फाइव पॉइंट फाइव फाइव, इसका अमाउंट देखना फाइव पॉइंट एट एट हमेशा। और एक और भी चीज है, एक करेंसी जितना प्रीमियम पे जाएगा दूसरा करेंसी एग्जैक्टली उतना ही डिस्काउंट नहीं होता है, सेम रेट क्यों ना हो, रेट सेम होता है। देखो आप रेट ये सेम ही यूज किया क्या आपने, फॉर्मूला भी सेम ही यूज किया, लेकिन परसेंटेज क्या हो गया बताइए, बदल गए क्योंकि बेस बदल चुका है। इतना किसके पास टाइम है रुपी का डिस्काउंट निकालने के लिए कन्वर्ट करता रहेगा, टाइम नहीं लगेगा इसमें। देखो अभी आप लोग उसे पूछ रहे थे, कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहे थे बार बार।
ठीक है। अब आप मुझे बताइए, ये जो रेट है इसी रेट को यूज करके क्यों ना मैं निकाल देता, उसी कॉन्सेप्ट को यूज करके जैसे भी मैंने किया था यहाँ पे, बड़ा छोटा का बेस ही तो बदलना है बस, और कुछ नहीं करना है। एक काम करो ना, इसी रेट को पिक करके कर लो आप। बोलोगे कैसे? यहां से आपको, इसी में से आपको पता है कि डॉलर महंगा हो रही है ना, इसका मतलब रुपी क्या हो रहा है बताइए, सस्ता। एक काम करते, इसी रेट को यूज करके मैं रूपी का डिस्काउंट निकाल रहा हूं, तो क्या करो बताइए, सब कुछ सेम रखना आप, जो पहले एफ आर माइनस स्पॉटेड किया था ना, अब एस माइनस एफ कर दो, उल्टा कर दो आप, माइनस आ जाएगा देखो आप, और डिवाइडेड बाय आपको क्या निकालना है बताइए, डिस्काउंट। डिस्काउंट के लिए कौन सी बेस होना चाहिए बताओ, बड़ा बड़ा बेस कर दो, डिवाइडेड बाय कर दो फॉरवर्ड, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, देखो कितना आ गया, minus five divided by ninety multiply by hundred, ये देखो five divided by ninety multiply by hundred, देखना वही आ रहा है क्या? तो मुझे बताइए, कैलकुलेशन ही तो करना है मुझे, ये कौन जाएगा इतना फालतू का टाइम किसके पास है? कन्वर्ट करो पहले रेट को डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट, फिर इनडायरेक्ट को लो, फिर डेसिमल का भी डिफरेंस आएगा। अभी तो हमने छः सात डिजिट रखा है इसीलिए आपको एग्जैक्टली आ रहा है। अगर यहाँ पे राउंडिंग ऑफ करोगे इसका भी आंसर में डिफरेंस आएगा, तो क्यों करें ऐसे बताओ, इससे ज़्यादा बेटर है इसी रेट को यूज करेंगे और निकाल देंगे। तो अब हम लोग क्या करते हैं, ध्यान से देखो, अगर इसका प्रीमियम डिस्काउंट निकालना है तो फॉरवर्ड को बेस में डालना है, और इसका प्रीमियम डिस्काउंट निकालना है स्पॉट को बेस में डालना। एक करेंसी का प्रीमियम दूसरे के डिस्काउंट की इक्वल नहीं होता है, लेकिन इंस्टीट्यूट यूज करता है, पहले नहीं करता था, अब करने लगा है। अब वो टैक्स वाले टीचर से हम पूछे, वो तो क्या कहते हैं, जो इंस्टीट्यूट कहता है वो करो। भाई आपने तो सेवन एट नाइन में पास किए हमारे साथ, है ना, अब आज आज क्या हो रहा है आपको पता ही नहीं है, तो आप तो अपने हिसाब से ओपिनियन दोगे। अब आज मैं बताता हूँ क्या करता है। हमारे टाइम पे एक भी ऐसा पॉइंट नहीं होता था जिसमें डॉलर के प्रीमियम को रुपी के डिस्काउंट के लिए यूज करे, लेकिन अभी पिछले दो साल के अंदर हर क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट एक ही काम कर रहा है। क्या बताइए, एक के प्रीमियम को दूसरे के डिस्काउंट के लिए यूज कर रहा है, मतलब वो एक्यूरेट कैलकुलेशन कर रहा है या अप्रोक्सीमेट कर रहा है, अप्रॉक्स कर रहा है। अब इंस्टीट्यूट अप्रॉक्स कैलकुलेशन करता है, हम भी कर ले, बहुत अच्छा, लेकिन आपको बता दूं इंस्टीट्यूट अगर एक्यूरेट कैलकुलेशन करे और आप अप्रॉक्स करके आना, मार्क्स कट कर सकता है। आज के शायद ना करे, आज शायद ना करे, क्योंकि आज तो अब उसका दो ओपिनियन बन चुके हैं कि आप एक्यूरेट कर लो, अप्रॉक्सीमेट कर लो, हम दोनों में मार्क्स दे देंगे। इवन नवंबर तेईस में तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन की सॉल्यूशन दिए उन्होंने जो दिल खुश कर देगा आपको।
बिल्कुल मतलब अप्रोक्सीमेट टू अप्रोक्सीमेट सॉल्यूशन दे दिए सॉल्यूशन के अंदर, चार चार मेथड से डाल दिए, मतलब किधर से भी जाओ आपको क्या होने वाला है, मार्क्स मिलने वाला है। ऐसे अगर इंस्टीट्यूट मेहनत करके चार चार सॉल्यूशन बच्चे के सामने रख देना कि जितने भी लोग जो होते हैं ना, ये सारे जो निगेटिविटी फैला के जो दिमाग में आप लोगों को क्या करे डरा के बैठा हुआ है, ठीक है, वो सब ठीक हो जाएगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है अभी के जो रिसेंट इंस्टीट्यूट की जो है ना, बहुत इंप्रूव कर रहा है अपने आप को इंस्टीट्यूट। एक एक सॉल्यूशन के अंदर जहां जहां भी डाउट वगैरह हुआ करता था, ये करे वो करे, हर के तीन तीन चार चार सॉल्यूशन दे रहे, ताकि आपको क्या लगे अरे किसी भी रास्ते से जाओ क्या होगा, सही होगा, ठीक है। तो वो सब चीज़ आपको कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए, बूस्टअप करने के लिए अच्छा है। यानी कि इंस्टीट्यूट कह रहा है आप अप्रोक्सीमेट कर लो ना, चलेगा, कोई इशू नहीं है, समझ में आ गया। लेकिन पहले अगर यही अप्रोक्सीमेट करते तो शायद मार्क्स नहीं देता, तो इसलिए हम हमेशा कहते थे कि नहीं, एक के प्रीमियम दूसरे के डिस्काउंट की इक्वल अज्यूम नहीं करेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे यह है डिस्काउंट, यह है प्रीमियम, लेकिन आज हम लोग क्या करेंगे, कहते छोटा माइनर डिफरेंस है ना, चलेगा, देख लेंगे हम लोग आगे। चलिए तो हो गया, खत्म हो गया यहाँ पे, कोई इशू नहीं किसी को। याद रखना, अगर आप प्रीमियम डिस्काउंट निकाल रहे हो इस करेंसी का, क्या लोगे बेस में, स्पॉट। देखो आप यहां भी देखो, रूपी का ही प्रीमियम डिस्काउंट था, स्पॉट लिया था, रूपी का ही प्रीमियम डिस्काउंट था, फॉरवर्ड लिया था, आंसर दोनों का क्या है बताइए, सेम आए। नहीं नहीं, यहाँ पे 5.55 5.55, ऐसे कैसे हो गया? एक बार मैंने फॉरवर्ड रखा है बेस में, एक बार मैंने स्पॉट रखा है बेस में, तब भी आंसर सेम है, डिफरेंट है ना। एक बार रूपी का रेट निकाल के तब हमने बेस में स्पॉट रखा था। आप देखना इन दोनों को कंपेयर करो, अभी भी ये बड़ा है, अभी भी ये बड़ा है। परसेंटेज डिस्काउंट ना हमेशा बड़े वैल्यू से ही आता है। इन दोनों में कंपेयर करो ना आप, ये बड़ा है कि नहीं है, है ना। तो देखो परसेंटेज डिस्काउंट निकाला था, स्पॉट रखने के बाद बढ़ा गया था बेस, और जब इसी रेट को यूज किया ना हमने, तो जब फॉरवर्ड रखा तब गया बेस में बढ़ा, देखो तब गया बढ़ा। इसीलिए दोनों का आंसर क्या हो रहा है बताइए, मैच हो रहा है। अरे एक सिंपल से इसको याद रखना, कभी मिस्टेक नहीं होगा। परसेंटेज प्रीमियम हमेशा बड़ा, परसेंटेज डिस्काउंट हमेशा छोटा, एक लाइन में। इन दोनों के डिफरेंस में अगर आप छोटा वैल्यू डाल दो प्रीमियम आ जाएगा, इन दोनों के डिफरेंस में बड़ा वैल्यू डाल दो डिस्काउंट आ जाएगा। डिस्काउंट किसका होगा, जिसकी क्वांटिटी बढ़ रही है। प्रीमियम किसका होगा, जिसकी प्राइस बढ़ रही है। वेरी सिंपल, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। समझ में आ गया? तो अब हम लोग क्या करते हैं, इतना सारे रास्ते से सोच नहीं सकते ना, फिर क्वेश्चन में तो कंफ्यूजन हो जाएगी, ये सोचे वो सोचे, नहीं, रास्ता हम एक बनेंगे, दस रास्ते देख के जरूर रखेंगे, समझ के रखेंगे, लेकिन चलेंगे एक रास्ते से। चलेंगे कैसे, देखो इसका प्रीमियम डिस्काउंट निकालना हो, forward minus spot divided by spot, ठीक है। इसका प्रीमियम डिस्काउंट निकालना हो, spot minus forward divided by forward, very simple, कुछ नहीं करना है, बस खत्म हो गई बात। ये देखो प्रीमियम डिस्काउंट निकाल रहे बेस करेंसी का, क्या करेंगे बताओ, forward minus divided by spot, आइए इसका निकाल रहे जो प्राइस करेंसी है, हमारे केस में भी कौन सी करेंसी था बताओ, प्राइस करेंसी। क्या करना है बताइए, spot minus forward divide by forward. ये क्या है, एनुअल निकालने के लिए, क्योंकि नॉर्मली हम लोग क्या निकाल के देते हैं, एनुअल। ये कुछ वेरिफिकेशन वगैरह करके दिया हुआ है, ऑलरेडी हमने पढ़ लिया इसको, एक बार आप रीड करते रहिएगा। ये कुछ नोट लिखा हुआ है, नोट रीड कर लेते हैं बस, इसके बाद छुट्टी करते हैं। Percentage premium of one currency is not exactly equal to percentage discount, exactly नहीं होता है, of another currency, also verified in above example. इसमें अलग एग्जाम्पल होगा, उसको देख लेना। But institute sometimes uses percentage premium of one currency as percentage discount of another currency और वाइस वर्सा। मेरे नोट्स में ये कभी लिखा हुआ नहीं होता था, आज से दो साल पहले वाले नोट्स में चले जाओ, इसमें ये लाइन नहीं कभी लिखे होते थे कि ये वाले लाइन कौन सी वाले। But institute uses percentage premium of one currency as percentage discount. जब इंस्टीट्यूट अब बार बार करने लगाए तो हमें भी ओपिनियन बदलने पड़ेंगे, जो कि ऑडिट वाले, टैक्स वाले, लॉ वाले, उन लोगों को नहीं पता चलेगा। समझ में आ गया बात? इसीलिए आप लोग को SFM या AFM की गाइडेंस AFM के टीचर से ही लेना है, और ऑडिट की गाइडेंस मेरे से मत लेना। मैं मिसगाइड कर सकता हूँ, मुझे पता ही नहीं, इसलिए मैं कमेंट करता ही नहीं कभी दूसरे पेपर पे। मैं कैसे करूँगा? दिन रात सुबह सोता हूँ किससे? SFM AFM से, जागता हूँ AFM SFM से, और मैं कमेंट करूंगा टैक्स में, कैसे करूंगा बताओ? मेरे को ओवर स्मार्ट थोड़ा ना बननी यहाँ पे आके। तो ये याद रखना, ये यूज करता है इंस्टीट्यूट। टाइम हो गई, अगर इसको कर ही लेते ना, calculation of forward premium discount, time value of money, फिर क्वेश्चन सॉल्व करने के लायक बन जाएंगे। ठीक है, हम लोग बस पाँच से सात मिनट और एक्स्ट्रा लगाएंगे ना, तो क्वेश्चन सॉल्व करने के काबिल हम लोग अब बन चुके हैं। इसका मतलब ये हो गया कि हम लोगों ने कितना टाइम सेव किया नॉर्मल के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर मैं देखूं तो नॉर्मल बैच में शायद पाँचवें लेक्चर में या छठे लेक्चर में क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। हम लोग किस पे पहुंच जाएंगे अब? आज तीसरा था ना, चौथे में पहुंचेंगे, मतलब दो तीन फिफ्टी परसेंट टाइम सेव करना है हमें। फिफ्टी परसेंट टाइम सेव नहीं हुई इसमें, कोई बात नहीं, आगे कर लेंगे। क्वेश्चन में भी तो बहुत टाइम सेव होगा, क्योंकि वहाँ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, यहाँ पे सारे पढ़ेंगे, रफली सारे को सॉल्व करेंगे, रफली आप लोग भी सॉल्व करेंगे। ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन सॉल्व करने के पॉइंट ऑफ व्यू से।